Bharti and welcome to my channel Dream Maths. और आज हम करने वाले हैं set theory. ये BBA में भी आता है कंसेप्ट और BCA में भी, और बिल्कुल सेम और बिल्कुल इजी है। करें स्टार्ट फिर आज की क्लास। बहुत ईजी है सेट को पढ़ना। आज इसकी फर्स्ट क्लास है, that is introduction to set theory, और बहुत ईजी होने वाला है, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। चलो करते हैं फिर स्टार्ट। सबसे पहले आपके पास है सेट। सेट होता क्या है, देखो ये क्या पड़ा आपके पास, कलेक्शन ऑफ बुक्स, है ना। ये क्या है, कलेक्शन ऑफ बुक्स। तो सेट कुछ भी नहीं है, कलेक्शन है बस, कुछ भी नहीं। ठीक है, तो करते हैं स्टार्ट फटाफट से। अच्छा मुझे एक बात बताओ, आपके घर में एक बॉक्स है ना ऐसा जिसमें बहुत सारी पेंसिल्स भी हैं, इसमें पेन भी हैं, इरेजर्स भी हैं, मीन्स हमने मिक्स सा बॉक्स बना रखा है, इसमें सारी स्टेशनरी डाल रखी है हमने, इसमें पेंसिल्स भी डाल रखे हैं, पेन भी डाल रखे हैं, इरेजर्स भी डाल रखे हैं, है ना ऐसा कलेक्शन, है ना ऐसा बॉक्स होगा, ज़रूर होगा। तो अगर हम इस बॉक्स की अब दिवाली सफाई करने वाले हैं, पेन्स को एक और बॉक्स में डालें, इरेजर्स को अलग बॉक्स में डालें और फिर पेंसिल्स को अलग बॉक्स में डालें। ठीक है, मीन्स जो टोटल कलेक्शन थी ना उसको मैंने अलग अलग बॉक्सेस में डाल दिया। मीन्स अब इस बॉक्स वन में सिर्फ पेन्स हैं, इसमें सिर्फ इरेजर्स हैं और इसमें सिर्फ पेंसिल्स हैं। तो यही तो होता है sets, एक ऐसा बॉक्स जिसकी वेल डिफाइंड बॉक्स हो, मतलब या तो उसमें पेन हो या पेंसिल्स हो या इरेजर हो। तो ऐसी कलेक्शन जो वेल डिफाइंड हो, मतलब ये नहीं मिक्सअप ना हो, कुछ अलग अलग पता लग रहा हो, जैसे ये बॉक्सेस हैं कि इसमें पेन है, ये इरेजर है और ये पेंसिल है। तो ऐसा ही सेट, ऐसा ही कलेक्शन जिसमें आपके पास वेल डिफाइंड कलेक्शन है, मीन्स आपको पता है इस बॉक्स में पर्टिकुलर क्या है, कुछ मिक्स नहीं है। और डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स होने चाहिए। डिस्टिंक्ट का मतलब क्या हुआ कि इस बॉक्स के अंदर अगर पेन है तो सारे पेन डिफरेंट है। फॉर एग्जांपल एक डॉम्स का पेन हो गया, एक आपने वी सेवन पेन हो गया, कोई भी डिफरेंट डिफरेंट पेन ले रखे हैं आपने। अब इसमें एक जैसा पेन, मतलब रिपीट नहीं होना चाहिए, एक टाइप का एक ही पेन होना चाहिए। तो ऐसी कलेक्शन जो वेल डिफाइंड है, हाँ भाई सारे के सारे पेन है और डिस्टिंक्ट है, सारे के सारे पेन एक दूसरे से अलग है, ऐसी वेल डिफाइंड और डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स की कलेक्शन को हम सेट कहते हैं। क्लियर है ये चीज़? A set is a well defined collection of distinct objects. वही बॉक्स जिसमें सिर्फ पेन है और सारे डिफरेंट पेन हैं, उन्हें क्या कहते हैं, सेट कहते हैं। जो पहले हमारे पास बॉक्स था जिसमें पेन भी था, पेंसिल भी थी, इरेजर भी थी, उसे सेट नहीं कहते, उस कलेक्शन को सेट नहीं बोलेंगे हम। डिस्टिंक्ट और वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट्स की कलेक्शन को सेट बोलेंगे। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक सेट लिया, इसको हमेशा कर्ल ब्रैकेट में लेते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, बिल्कुल ये सेट है, इसमें सारे नेचुरल नंबर्स हैं और इसमें सारे नंबर डिफरेंट हैं। यस, ये एक सेट है। लेकिन अगर बी सेट में दे दूं ए ई आई ओ यू और 1 2 3 4 5। पहली बात तो ये सेट है ही नहीं क्योंकि ये वेल डिफाइंड नहीं है, इसमें नंबर्स भी आ रहे हैं, अल्फ़ाबेट्स भी आ रहे हैं, ये कैसे हो गया? हमें तो वेल डिफाइंड और डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स की कलेक्शन निकालनी है कि हमारे पास क्या हो जाए, सेट बन जाए। क्लियर है ये चीज़? वो सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स हो सकता है, बिल्कुल नेचुरल नंबर्स रिपीट नहीं करने, 1 2 3 4 5 आपकी मर्जी, जितना मर्जी लेते जाओ, ये वेल डिफाइंड कलेक्शन है डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स की। अगर मैं सिर्फ ये सेट लूँ ए ई आई ओ यू, है ना, तो यस ये सेट है क्योंकि इसमें से कोई रिपीट भी नहीं हो रहा और ये वेल डिफाइंड सेट है। क्लियर है ये चीज़? चले आगे, बहुत ईजी है ना, सेट कुछ भी नहीं है, कलेक्शन को अगर हम एक कर्ल ब्रैकेट में लिख दें वो क्या है हमारे पास, सेट है। और जो कलेक्शन है वो क्या होनी चाहिए, वेल डिफाइंड होनी चाहिए और डिस्टिंक्ट होनी चाहिए। ठीक है, डिस्टिंक्ट जैसे कि सारे नेम्स ऑफ रिवर्स हो गए, है ना, सारे स्टेट्स होगी, तो वो भी आप सेट में डाल सकते हो क्योंकि स्टेट है वो वेल डिफाइंड है और कलेक्शन डिस्टिंक्ट है वो भी आ जाएगी आपके पास। क्लियर है ये चीज़? चलते हैं आगे। Next is representation of sets. Sets को लिखते कैसे हैं, एक तो मैंने आपको बता दिया कि कर्ल ब्रैकेट में लिखते हैं और कॉमा से उसको अलग करते हैं, जैसे 1 2 3 4 5, ये सारे नंबर्स हैं, नेचुरल नंबर्स हैं। कहाँ से कहाँ तक, 1 से 5 तक है। इसको मैं कर्ल ब्रैकेट में लिखने वाली हूँ और सारे नंबर्स को कॉमा से मैं सेपरेट करने वाली हूँ। क्लियर है ये चीज़? आप सेट ऐसा लिख रहे हो जिसमें नंबर्स लिख रहे हो और उनको कॉमा से सेपरेट कर रहे हो, that is a tabular form या फिर रोस्टर फॉर्म। बट अगर कुछ ऐसा सा सेट लिख रहे हो, जैसे देखो ऐसा एक्स जो 2 और 10 में लाई करता है और नेचुरल नंबर है, मीन्स उन्होंने कॉमा से सेपरेट करके आपको डायरेक्ट नंबर्स नहीं दिए, बट कैसे नंबर्स दिए वो बता रहे हैं कि ये एक ऐसा नंबर है जो 2 और 10 के बीच में लाई करता है। कौन से नंबर्स आएंगे, 3 4 5 6 7 8 9। मीन्स सीधी बात नहीं की, घुमाकर बात करना कि x ऐसा जो 2 और 10 के बीच में लाई कर रहा है और नेचुरल नंबर है दैट इज 3 से 10। तो ये आपकी सेट बिल्डर फॉर्म होती है। कौन सी फॉर्म होती है, सेट बिल्डर। मीन्स आप खुद इससे अपना सेट बनाओ और ये अगर आपको सेट मिल रहा है बना बनाया, दैट इज टेबुलर फॉर्म। ये क्या है आपके पास, टेबुलर। कोई आपको ऐसी नोटेशंस में लिख के दे रहा है कि ऐसा x की x 2 और 10 के बीच में लाई कर रहा है, इसको बोलते हैं सेट बिल्डर फॉर्म। और जो कॉमा से सेपरेट्स होके आ रही हैं that is a tabular form. ये दोनों फॉर्म्स क्लियर होने चाहिए क्योंकि इनके क्वेश्चंस आते हैं कि रोस्टर फॉर्म को किस में फॉर्म चेंज करो, सेट बिल्डर में, और सेट बिल्डर को किस में करो, रोस्टर फॉर्म में। दोनों मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। सेट बिल्डर फॉर्म को रूल मेथड भी कहते हैं कि आपको रूल दिया गया है जिससे आप अपना सेट बना सको, और टेबुलर फॉर्म को रोस्टर फॉर्म भी है कि आप इसको कॉमा से सेपरेट करके अलग-अलग लिख पाओ।
क्लियर है ये चीज़? तो टेबुलर हो या रोस्टर फॉर्म एक ही बात है, सेट बिल्डर फॉर्म है रूल मेथड ये एक ही बात है। रूल मेथड का मतलब ये रूल दे रहा है और आप अपना सेट कॉमा सेपरेट करके एलिमेंट्स लिख के बना सकते हो। क्लियर है ये चीज़? तो सेट क्या है? Well defined collection of distinct objects. Book में डिस्टिंक्ट वर्ड नहीं लिखा होता, आपने लिखना है, आपको पता होना चाहिए। ठीक है, चलते हैं फिर आगे। Write the following sets in roster form. Roster form का मतलब क्या है? टेबुलर। तो आपके एग्जाम में टेबुलर भी लिख सकते हैं वो, और आपके एग्जाम में वो रोस्टर भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो कहते हैं इसको टेबुलर फॉर्म में लिखो, मीन्स बात की हम क्या करेंगे, सीधी बात, मीन्स सेट के एलिमेंट्स को नॉर्मली लिखेंगे और कॉमा से सेपरेट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल एक्स ऐसा इंटीजर है जो माइनस थ्री से तो बड़ा है बट सेवन से छोटा है। माइनस थ्री से बड़ा है means minus two, minus one, zero, one, two, three, four, five, six. सिर्फ सिक्स तक लिखना है, सेवन नहीं, क्योंकि यहाँ पे ये लाइन नहीं है, है ना। ऐसा x जो माइनस थ्री से बड़ा है पर सेवन से छोटा और इंटीजर है, मीन्स पॉइंट्स वाले नहीं लेने, तो वो एलिमेंट्स क्या है? Minus two, minus one, zero, one, two, three, four, five, six. क्या टफ है ये? बहुत ईजी है। तो आपने इनकी लैंग्वेज को समझना है। ये डॉट्स का मतलब क्या है? X सच that means ऐसा x जो है इंटीजर माइनस थ्री से बड़ा है और सेवन से छोटा। क्लियर है ये चीज? नेक्स्ट देखो, अब b क्या है? ऐसा x such that x is a multiple of minus five, means ऐसा x लेने हैं जो माइनस फाइव के टेबल पे आए और मॉड x क्या है? Less than equals to twenty. और मॉड x क्या दे रखी है condition? Less than equal to twenty होना चाहिए। अब ध्यान से देखो, जब भी आपके पास mod x less than equal to a हो ना, इसका मतलब होता है x बड़ा है माइनस ए से और छोटा है ए से, मतलब x माइनस ए और ए के बीच में आता है अगर कभी भी mod x less than equals to a दे रखा हो। यहाँ पे ए की जगह पे क्या है? Twenty. It means x is greater than equals to minus twenty but less than equals to twenty. Clear है ये चीज? तो यहाँ पे इसका मतलब है कि x माइनस ट्वेंटी और ट्वेंटी के बीच में लाई करेगा। क्लियर है ये चीज? तो x ऐसे चाहिए जो मल्टीपल हो माइनस फाइव के और ये कंडीशन भी लाते हो, मल्टीपल हो माइनस फाइव का मतलब माइनस फाइव के टेबल पे आता हो और माइनस ट्वेंटी और ट्वेंटी के बीच में हो। अच्छा एक बात बताओ, जो नंबर माइनस फाइव के टेबल पे आता है, मीन्स आप देख लो टेन, टेन फाइव के टेबल पे जाता है, माइनस फाइव के टेबल पे भी जाएगा। क्यों? आप टेन बाई माइनस फाइव करो, आपको एक इंटीजर आंसर मिलता है ना माइनस टू। तो हमने ऐसे नंबर ढूँढने हैं जो माइनस फाइव के टेबल पे जाए, मीन्स फाइव के टेबल पे भी जाए। ठीक है, तो x माइनस ट्वेंटी और ट्वेंटी के बीच में ढूंढना है। तो आपके पास देखो यहाँ पे क्या है, इक्वल का साइन, मीन्स माइनस ट्वेंटी भी ले सकते हैं। तो माइनस ट्वेंटी फाइव के टेबल पे जाएगा माइनस फाइव के, क्लियर है ये चीज। फिर माइनस फिफ्टीन भी जाएगा, माइनस टेन भी जाएगा, minus five, zero, five, ten, fifteen, twenty, ये सारे नंबर जो है माइनस ट्वेंटी से ट्वेंटी के बीच में है, जो माइनस फाइव के टेबल पे भी जाएंगे। ये नहीं सोचना ये माइनस फाइव के टेबल पे फाइव कैसे जा रहा है, बिल्कुल जा रहा है। आप माइनस फाइव और ये देखो फाइव को अगर माइनस फाइव से डिवाइड कर तो माइनस वन आएगा ना। ये नहीं सोचना कि माइनस का है तो प्लस वाले क्यों लिख रहे हैं, बिल्कुल लिखेंगे, प्लस वाले भी उस माइनस वाले से डिवाइड होकर एक इंटीजर देते हैं। तो ये इसका सेट बनेगा। ये सिंपल सा सेट, हमने बिल्कुल सीधी बात की, हमने एक्स वगैरह में नहीं घूमना, इसी को कहते हैं रोस्टर फॉर्म। जो आपको दिया है ना उसको रोस्ट करके एक अच्छा सा फॉर्म निकालो, that is tabular form. Clear है चीज? इसमें पॉजिटिव भी आएंगे, ये कंफ्यूजन मत रखना कि माइनस का मल्टीपल है, माइनस के मल्टीपल में पॉजिटिव भी आता है। चलें आगे, नेक्स्ट देखो, ऐसा एक्स, एक्स सच that का मतलब ऐसा एक्स कि four x minus three less than six है और x belongs to natural number है। चलते हैं, four x minus three is less than six, जैसे हम करते हैं ना ऐसे four x minus three equal to six, ये माइनस उधर जाके प्लस हो गया, लिखते हैं ना four x is equal to nine, करते हैं ना ऐसे, ऐसे ही लेस में करते हैं, four x is less than nine, but इसको उधर ले जाना नहीं कहते, इधर कहते हैं प्लस थ्री दोनों साइड हुआ है। होता वही काम है, लेकिन हम उसमें तो कहते हैं ये उधर चला गया, बट लेस या ग्रेटर का साइन हो तो हम कहते हैं दोनों साइड प्लस थ्री कर दिया, ये जीरो बन गया और उधर नाइन हो गया, काम एक सा ही है, ये भी माइनस थ्री उधर ही जा रहा है एक तरह से, ठीक है। तो x less than nine by four, ये फोर इधर मल्टीप्लाई हो रहा था, उधर डिवाइड हो रहा है। मैं फिर से कह रही हूँ, होता क्या है, दोनों तरफ हम डिवाइड करते हैं, ये फोर से फोर कैंसिल होता है, काम वही करता है, लेकिन हम लिखते हैं ऐसे कि इधर फोर है, उधर जाके क्या हो गया, डिवाइड हो गया, इधर मल्टीप्लाई तो उधर जाके क्या हो गया, divide. X less than nine by four means x less than क्या आएगा, नाइन आएगा, देख लेते हैं, nine by four, four to the eight, one, two point two आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है टू पॉइंट टू। तो हमारे पास क्या है, x is less than two point two, nine by two होता तो हम फोर पॉइंट फाइव लिखते, नाइन बाई फोर है तो आंसर क्या आ रहा है, टू पॉइंट टू। ऐसा नेचुरल नंबर चाहिए जो टू पॉइंट टू से छोटा हो, बिल्कुल टू पॉइंट टू से छोटे दो नेचुरल नंबर है, that is one and two. तो इस सेट की रोस्टर फॉर्म है one and two. Write the following sets in the set builder form. किसमें लिखो इसको, सेट बिल्डर फॉर्म में लिखो, और ये बहुत इजी है। सेट बिल्डर फॉर्म का मतलब आप सीधी बात नहीं, उन्होंने सीधी बात कर रखी है, हमने उसे एक्स की फॉर्म में लिखना है, ठीक है। अच्छा फर्स्ट देखो, पहले ऑब्जर्व करो, फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी, ये सारा क्या है, फाइव का टेबल है ना, फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी। मैं इसे लिख दूं ऐसा एक्स सच दैट एक्स क्या है, five n, means five into n. Natural number को तो बिलोंग कर रहा है, पर सारे नेचुरल नंबर तो नहीं लिए। Five one the five, five to the ten, five three the fifteen, five four the twenty. तो ऐसे एन है जो फोर है या फिर फोर से छोटे हैं। तो एक्स एक्स ऐसा है कि एक्स फाइव एन है, n less than equal to four है, और एन किसको बिलोंग करता है, सेपरेट कर देंगे हम कॉमा से। क्लियर है चीज? ऐसा एक्स सच दैट कि एक्स के बारे में बताएंगे कि एक्स फाइव एन है, N less than equals to four है कि फोर तक जा सकता है और n बिलोंग करता है नेचुरल नंबर को। हमने इस फॉर्म से इसको ये बना दिया, पहले ऑब्जर्व किया कि ये फाइव का टेबल है फोर तक, तो मैंने फाइव एन लिख दिया, ठीक है। अगला देखो आगे क्या है, फोर्टीन, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी एट, कहाँ तक, नाइनटी एट। ये किसका टेबल है, सेवन का, तो लिख दे x, x such that x is a multiple of seven. आप इसे सेवन एन की फॉर्म में भी लिख सकते हैं। X क्या है, मल्टीपल है सेवन का, आप यहाँ पे भी लिख सकते थे कि x है वो फाइव का मल्टीपल है, ठीक है। X is a multiple of seven such that, और क्या बताया हुआ है, सेवन तो यहाँ पे है नहीं, और x लाई कहाँ से करता है, सेवन और हंड्रेड के बीच में, सेवन है नहीं, मैंने यहाँ पे इक्वल टू का साइन देखो, मैं ऐसे भी लिख सकती थी सेवन, मैंने इक्वल टू का साइन नहीं लगाया, क्यों, क्योंकि सेवन तो है नहीं, तो सारे मल्टीपल हैं सेवन के, मीन सेवन का टेबल चल रहा है, बट सेवन के टेबल में भी वही नंबर आ रहे हैं जो सेवन से बड़ा है पर हंड्रेड से छोटा है। क्लियर है चीज। यहाँ पे आप नाइन्टी नाइन भी लिख सकते थे कि वो नाइन्टी नाइन से छोटा है, आपकी मर्जी, आप अपने अकॉर्डिंग भी लिख सकते हो कि x is a multiple of seven, x is greater than seven but less than nine है, ठीक है। आप ये सेवन एन की फॉर्म में भी आप लिख सकते हो। तो सेट बिल्डर फॉर्म आपकी चेंज हो सकती है बुक से, बट रोस्टर फॉर्म आपको यही लिखनी होती है, ये आपकी बुक से चेंज नहीं होनी चाहिए। क्लियर है चीज। और आज हम पढ़ने वाले हैं Types of sets. इतना इंटरेस्टिंग है ना ये टॉपिक, इसमें आपको कैलकुलेशंस नहीं करनी, जस्ट आपको अगर कंसेप्ट क्लियर है आप क्वेश्चन बहुत ईजिली कर सकते हो। तो ये बहुत स्कोरिंग है और बहुत ईजी। फटाफट से स्टार्ट करते हैं। हमने सेट पढ़ लिया था कि कलेक्शन है एलिमेंट्स की, बिल्कुल बहुत ईजी है कि किसी भी एलिमेंट्स की कलेक्शन या फिर किसी भी ऑब्जेक्ट्स की कलेक्शन को हम सेट बोलते हैं, ठीक है। लास्ट क्लास में हमने इसकी डेफिनेशन कर ली, हमने इसको लिखते कैसे हैं रिप्रेजेंटेशन कर चुके हैं, और आज हम पढ़ने वाले हैं Types of set. सबसे पहला है finite set. Without wasting time फटाफट से स्टार्ट करते हैं और बहुत ईजी होने वाला है। देखो फाइनाइट सेट, अब नाम से ही क्लियर है कि फाइनाइट का मतलब ये होता है बच्चे कि आपके पास जितने एलिमेंट सेट में है आप उसको काउंट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं एक सेट ए ले रही हूँ, वन टू थ्री फोर, इसमें कितने एलिमेंट्स हैं, फोर, तो ये एक फाइनाइट सेट है जिसके एलिमेंट्स मैं काउंट कर सकती हूँ। बी सेट ले लो, ए ई आई ओ यू, है ना, तो इसमें कितने एलिमेंट्स हैं, फाइव एलिमेंट्स हैं। तो ऐसा सेट जिसके एलिमेंट्स आप काउंट करके बता सकते हो कि कितने एलिमेंट्स हैं, वो आपके पास क्या होता है, फाइनाइट सेट। अब आप कहोगे ऐसे तो हर सेट के एलिमेंट में काउंट कर सकते हो, नहीं, अभी मैं आपको ऐसे सेट दिखाऊंगी जिसके आप एलिमेंट्स काउंट नहीं कर सकते। तो पहले फाइनाइट सेट देख ले। तो set of months in a year is a finite set. बिल्कुल आप एक सेट ए ले लो, इसमें सारे के सारे मंथ्स होने चाहिए, जैसे जैन, फेब, मार्च, कहाँ तक जाएगा, दिसंबर तक। ये एक सेट है जिसमें आप काउंट कर सकते हो कि ट्वेल्व एलिमेंट्स आएंगे। ये वेल डिफाइंड भी है क्योंकि इसमें सारे मंथ्स हैं और डिस्टिंक्ट भी है, एक मंथ हम एक ही बार लिखने वाले हैं। तो ऐसा सेट जिसके एलिमेंट्स को हम काउंट कर सकते हैं ना, बस वो फाइनाइट सेट है। है ना इजी, बहुत इजी होने वाला है। The If the elements of a set are finite in number then the set is called finite set. अरे आप कह रहे होंगे यार सारे सेट के एलिमेंट्स को हम काउंट कर सकते हैं, नहीं भाई सारे सेट्स के एलिमेंट को काउंट नहीं कर सकते। अब देखो सेट ऑफ नेचुरल नंबर, हाँ जी आप काउंटिंग शुरू करो नेचुरल नंबर्स की। मैं सेट ले रही हूँ नेचुरल नंबर्स का, ऐसा सेट जिसमें सारे नेचुरल नंबर्स हैं। क्या आप काउंटिंग करके मुझे बता सकते हो कितने नेचुरल नंबर्स हैं? इनफाइनाइट है ना, आप कहोगे वन लाख नेचुरल नंबर्स है मैम, मैं कहूँगी नहीं वन लाख वन भी एक नेचुरल नंबर है, वन लाख टू भी एक नेचुरल नंबर है। मीन्स आप नेचुरल नंबर्स को काउंट नहीं कर सकते कंप्लीटली, इसलिए ये जो नेचुरल नंबर का सेट होता है वो इनफाइनाइट सेट है। सेट ऑफ इंटीजर्स भी एक इनफाइनाइट सेट ही है। तो set of natural number integers ये सारे इनफाइनाइट सेट्स हैं। तो दो तरह के सेट्स एग्जिस्ट करते हैं, फाइनाइट भी और इनफाइनाइट भी। क्लियर है ये चीज़? तो जिसको हम काउंट कर पाए that is finite, और जिन एलिमेंट्स को हम काउंट नहीं कर सकते, जैसे नेचुरल नंबर्स बहुत सारे हैं, काउंट ही नहीं कर सकते, काउंटिंग एंड ही नहीं करती, तो ये क्या है आपके पास इनफाइनाइट सेट है। चलें आगे, नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट और इजी सिंगलटन। सिंगलटन का वर्ड देख लो, सिंगल है ना, सिंगल का मीनिंग क्या, एक एलिमेंट है ना। ऐसा सेट जहां पे आपको एक एलिमेंट मिलेगा ना, उसे बोलते हैं सिंगलटन सेट। क्लियर है चीज? सिंगलटन में किस वर्ड पे स्ट्रेस देना है? सिंगल वर्ड पे स्ट्रेस देना है। मींस ऐसा सेट जहां पे आपको सिंगल एलिमेंट मिले, that is singleton set. For example देखो वो कह रहे हैं ऐसा एक्स बताओ नंबर, मतलब जो 11 से बड़ा है लेकिन 13 से छोटा है, और नेचुरल नंबर होना चाहिए, मींस पॉइंट्स वाले नहीं लेने। तो वे 12 ही ऐसा नंबर है ना जो आपका 11 से बड़ा है लेकिन 13 से छोटा है। तो ए में कितने एलिमेंट्स हैं? एक ही एलिमेंट है 12, तो ए क्या है? सिंगलटन सेट है। तो ऐसे भी सेट होते हैं जहां पे आपको सिंगल एलिमेंट्स मिलेंगे। क्लियर है चीज? तो फाइनाइट सेट्स भी होते हैं जिसको आप काउंट कर सकते हो, इनफाइनाइट सेट्स भी हो सकते हैं जिन एलिमेंट्स को आप काउंट नहीं कर सकते, और सिंगलटन सेट जिसमें आपको सिर्फ सिंगल एलिमेंट मिलने वाला है। क्लियर है ये चीज? फटाफट से देखते हैं next. Next is empty set. भाई कुछ भी नहीं है, एम्प्टी सेट बिल्कुल खाली सेट। यस, एम्प्टी सेट भी एग्जिस्ट करते हैं। अगर आपको कोई कहे ऐसा कोई इवन नंबर बताओ जो 2 से बड़ा और 4 से छोटा है, बताओ ऐसा कोई इवन नंबर है जो 2 से बड़ा और 4 से छोटा हो? इवन नंबर क्या होते हैं? जो 2 के टेबल पे जाते हैं। 2 और 4 के बीच में क्या कोई ऐसा नंबर है नेचुरल नंबर जो 2 के टेबल पे जाता हो? सिर्फ 3 आता है और 3 2 के टेबल पे नहीं जाता। तो ऐसा कोई नेचुरल नंबर नहीं है जो 2 और 4 के बीच में और इवन हो। It means ये क्या है? एम्प्टी सेट है, बिल्कुल खाली सेट है। यस, एम्प्टी सेट एग्जिस्ट करते हैं। जैसे उन्होंने कहा है ओड इंटीजर लिखो जो 7 से बड़ा है लेकिन 9 से छोटा है। क्या कोई ओड नंबर है जो 7 से बड़ा हो और 9 से छोटा हो? 7 और 9 के बीच में तो 8 आता है और ये क्या है? इवन नंबर है। तो 7 9 के बीच में कोई और इंटीजर एग्जिस्ट नहीं करता, तो ये क्या है? नल सेट है। या तो हम इसे ऐसे लिखते हैं या फिर ऐसे लिखते हैं। क्लियर है चीज? या तो फाइव से लिखेंगे, इसको बोलते हैं फाइव, या फिर ऐसे ही हम एम्प्टी ब्रेसेस बना देते हैं। क्लियर है चीज? एम्प्टी सेट बोलो या फिर नल सेट बोलो या फिर वॉइड सेट बोलो, सबका मीनिंग एक ही है कि आपको सेट में कोई एलिमेंट नहीं मिलने वाला। क्लियर है? नेक्स्ट क्या है? इक्वल सेट्स। नेम से ही क्लियर है, ऐसे सेट जो इक्वल हो, मींस दो सेट्स है ए और बी, इनको इक्वल सेट्स कब कहेंगे? जो एलिमेंट ए में है वही एलिमेंट्स अगर बी में हो तो इन दोनों सेट्स को हम इक्वल कहेंगे। जैसे ये देखो, आपके पास दो सेट्स हैं ए एंड बी, ठीक है, इसमें भी वन टू थ्री है, इसमें टू वन थ्री है। चाहे ऑर्डर चेंज हो सकता है, पहले वहां पे वन आया, इधर टू आया, ऑर्डर कैन बी चेंज, लेकिन आपके पास एलिमेंट सेम होने चाहिए। इसमें भी वन टू थ्री है और इसमें भी एलिमेंट्स वन टू थ्री है, तो ये क्या है आपके पास? इक्वल सेट्स। ऐसे सेट्स जिसमें एलिमेंट्स सेम होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं बच्चे? इक्वल सेट्स बोलते हैं। Two sets A and B are said to be equal अगर हर एक एलिमेंट ए का एलिमेंट बी का हो और हर एक एलिमेंट बी का एलिमेंट ए का हो, कंफ्यूज नहीं होना, मींस ए और बी के एलिमेंट्स बिल्कुल सेम होने चाहिए, ऑर्डर से हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, तो उसे हम क्या बोलते हैं? इक्वल सेट्स बोलते हैं। एक और चीज, आपके पास ए आ जाए वन टू थ्री और बी आपके पास आ जाए वन टू थ्री टू, तो भी ये दोनों इक्वल सेट्स हैं, चाहे उसमें एक बार रिपीट हो गया बट सेम एलिमेंट्स तो है ना वन टू थ्री, तो भी ये दोनों आपके पास इक्वल सेट्स ही रहेंगे। क्लियर है ये चीज? तो इक्वल सेट्स का मतलब एलिमेंट सेम होने चाहिए, ऑर्डर कुछ भी हो सकता है, कोई कितनी बार भी आ रहा हो, एलिमेंट सेम होने चाहिए। क्लियर है ये चीज? आगे देखिए, नेक्स्ट देखिए कार्डिनल नंबर, मोस्ट इंपॉर्टेंट और सबसे इजी है। अच्छा एक बात बताओ, कार्डिनल नंबर भी देखते हैं। ए में कितने एलिमेंट है? थ्री फोर फाइव। कितने एलिमेंट्स हैं? थ्री। तो एन की मीन्स ए की कार्डिनलिटी कितनी है? थ्री। कार्डिनलिटी का मतलब एक सेट में कितने एलिमेंट है, इसमें तीन एलिमेंट थे, तो कार्डिनल को लिखते हैं एन, और जिस सेट की कार्डिनलिटी है उसको डालिए ब्रैकेट में और जितने एलिमेंट थे उसको लिख दीजिए वहां पर, है ना इजी। फॉर एग्जाम्पल मैंने बी सेट लिया फोर थ्री सेवन, इसके इसमें भी थ्री एलिमेंट्स है, तो cardinality of B is three. Cardinality के लिए एन लिखते हैं और जिस सेट की है उसको ब्रैकेट में डाल दीजिए। क्लियर है चीज? So cardinality of B is three. The number of elements in a finite set is known as cardinality, और इसको कैसे लिखते हैं? एन ऑफ ए अगर ए सेट की है, एन ऑफ बी अगर बी सेट की है। क्लियर है ये चीज? And next is equivalent sets, most important और बहुत ईजी होने वाला है। इसमें क्या होता है, दोनों जिन दो सेट्स के कार्डिनलिटी सेम है, मतलब नंबर ऑफ एलिमेंट सेम है, वो इक्विवेलेंट होता है। फॉर एग्जांपल ए सेट में है ए ई आई ओ यू, ठीक है। और बी सेट मैंने ले लिया 1 2 3 7 9। कार्डिनलिटी ए की कितनी है? 5, क्योंकि उसमें 5 एलिमेंट्स हैं। कार्डिनलिटी बी की कितनी है? वो भी 5, क्योंकि उसमें भी 5 एलिमेंट्स हैं। तो ये दोनों सेट इक्विवेलेंट होंगे क्योंकि दोनों की कार्डिनलिटी सेम है, क्योंकि दोनों के नंबर ऑफ एलिमेंट सेम है। क्लियर है चीज? तो दो सेट्स को इक्विवेलेंट सेट्स कब कहते हैं? जब दोनों की कार्डिनलिटी सेम हो। क्लियर है ये चीज? तो बहुत इजी है। फाइनाइट सेट जिसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स फाइनाइट हो, इनफाइनाइट जिसमें हम काउंट नहीं कर पा रहे, फिर उसके बाद सिंगलटन सेट जिसमें आपको सिर्फ सिंगल एलिमेंट सेट में मिलने वाला है, एम्प्टी सेट जिसमें आपको कोई एलिमेंट नहीं मिलने वाला सेट में, इक्वल सेट्स जिसमें एलिमेंट्स के नंबर नहीं, एलिमेंट्स भी सेम होने चाहिए। अगर उसमें ए सेट में 1 2 3 है तो बी सेट में भी 1 2 3 हो, ऑर्डर कुछ भी हो, एलिमेंट सेम होने चाहिए, उन सेट्स को इक्वल सेट्स बोलते हैं। फिर हमने पढ़ा कार्डिनल नंबर, कितने एलिमेंट्स हैं सेट में उसको कार्डिनल नंबर बोलते हैं। और इक्विवेलेंट सेट वो सेट होते हैं जिसमें नंबर ऑफ एलिमेंट सेम हो, चाहे एक में 1 2 3 हो, चाहे सेकंड सेट में ए बी सी हो, मुझे फर्क नहीं पड़ता। इसमें भी 3 एलिमेंट्स हैं, इसमें भी 3 एलिमेंट्स हैं, ये दोनों सेट मेरे लिए इक्विवेलेंट सेट है अगर इनके नंबर ऑफ एलिमेंट सेम है। क्लियर है चीज़? तो इक्विवेलेंट सेट के लिए सिर्फ नंबर ऑफ एलिमेंट सेम होने चाहिए, एलिमेंट सेम है या नहीं फर्क नहीं पड़ता। नेक्स्ट क्लास में पढ़ने वाले हैं Subsets क्या होता है, पावर सेट क्या होता है और कुछ क्वेश्चंस करेंगे किसके, set theory के। सबसे इजी कंसेप्ट, अगर आपको sets क्लियर है सबसेट में दिक्कत नहीं आने वाली। तो करते हैं स्टार्ट। सबसेट का मतलब है सेट का कुछ पार्ट, ठीक है। सेट से बना हमारा सबसेट, सेट के कुछ पार्ट को सबसेट बोलते हैं। जैसे मैंने कोई ए सेट ले लिया 1 2 3 4 5 है इसमें, और बी सेट ले लिया जिसमें सिर्फ 1 2 है, मीन्स बी सेट में सिर्फ कुछ ही एलिमेंट है ए बी के, ए के, क्योंकि इसमें 3 4 5 तो नहीं आया। अब बी सबसेट बन गया ए का, क्योंकि बी में ए के कुछ एलिमेंट्स हैं और ऐसा कोई एलिमेंट नहीं है बी में जो ए में ना हो। तो ऐसा सेट जो किसी सेट के एलिमेंट्स को कंटेन करता है वो सबसेट बन जाता है। जैसे देखो ए ये बी आ गया, ठीक है, ए में है 1 2 3 4 5, बी में है 1 3 5, बी का 1 है वो ए में ऑलरेडी है, बी में 3 है वो ऑलरेडी बी ए में है, बी में 5 है वो ऑलरेडी ए में है, तो बी सबसेट हो गया ए का। तो किसी सेट को अगर सबसेट बनना है तो उसके सारे एलिमेंट इस सेट में होने चाहिए जिसका उसे सबसेट बनना है। अगर बी में कोई एक भी एलिमेंट एक्स्ट्रा होता, सपोज करो 7 जो ए में नहीं है, तो बी सबसेट ना होता ए का।
क्लियर है सबसेट? बहुत ईजी है। अगर बी को सब क्लियर है चीज, यही लिखा हुआ है, the set B is said to be a subset of A if every element of set B is an every element of A is also an element of A, कि हर एक एलिमेंट बी का अगर ए का एलिमेंट बनता है तो बी सबसेट ए का। क्लियर है ये चीज? बहुत सारे एग्जाम्पल ले सकते हो आप, जैसे मैं एक और एग्जाम्पल से क्लियर करती हूँ। ए लिया मैंने ई, ए ई आई ओ यू, और बी मैंने लिया ए ई, और सी मैंने लिया ए बी। ठीक है, अब ध्यान से देखना, यहाँ पे जो बी है उसमें एलिमेंट है ए, वो ए में ऑलरेडी है, ई वो भी ए में ऑलरेडी है, तो यहाँ पे जो बी है वो सबसेट होगा ए का। क्लियर है जी? बस सी में देखो, सी में ए है, ए में ऑलरेडी है, सी में बी है, वो ए में नहीं है, तो जो सी है वो सबसेट नहीं है ए का, लेकिन बी है, क्योंकि सी में बी है ये वाला जो ए में प्रेजेंट नहीं है, तो सी सबसेट नहीं हो सकता ए का, बट बी सबसेट होगा ए का, क्योंकि बी का हर एक एलिमेंट ए में है। क्लियर है चीज? छोटे सेट का हर एक एलिमेंट अगर इसमें है तभी ये इसका सबसेट बनेगा, अदरवाइज नहीं। चलें आगे, आई होप आपको क्लियर है। Next is proper subset. Proper subset का मतलब क्या होता है, देखो ध्यान से, अगर ए लिया मैंने वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, और बी लिया मैंने फाइव फोर थ्री टू वन, ठीक है। अब देखो बी का हर एलिमेंट ए में है, फाइव भी ए में है, फोर भी ए में है, थ्री टू वन, बी सबसेट तो होगा ए का, बट ए और बी में तो बिल्कुल सेम एलिमेंट है, चाहे ऑर्डर अलग अलग है बट दोनों में एलिमेंट सेम है, तो ये प्रॉपर सबसेट नहीं है, ये सिर्फ सबसेट है। इसमें इक्वल की लाइन भी हो सकती है कि हमने क्या करा, सबसेट क्या होगा अगर बी का हर एक एलिमेंट ए में हो, ये तो कंडीशन सेटिस्फाई कर गया क्योंकि बी का हर एक एलिमेंट ए से ही है, बट हमने तो इक्वल ही ले लिए, तो ऐसे सेट प्रॉपर सबसेट नहीं होते कि जिसमें सबसेट के पास भी सेम नंबर ऑफ एलिमेंट्स हो ए, और ये पॉसिबल है कि सेम नंबर ऑफ एलिमेंट्स भी हो अगर छोटे सेट के बाद, तो वो सबसेट बन जाता है, फिर वो छोटा सेट नहीं रहता, उसका साइन होता है ये, हम यहाँ पे इक्वल का साइन लगाते हैं, ठीक है। बट अगर मैं ऐसे लिख रही हूँ, यहाँ पे इक्वल का साइन नहीं लगा रही, इसका मतलब बी में हमेशा ए से कम एलिमेंट ही होने चाहिए। जैसे ए देखो वन टू थ्री और बी क्या है मेरे पास वन टू। अब ये इसका प्रॉपर सबसेट है कि बी में ए जितने एलिमेंट नहीं है बल्कि बी ए से कम ही है, ठीक है। होने तो कंडीशन तो वही है, देखो कि बी के सारे एलिमेंट ए में होने चाहिए, हैं वन भी है टू भी है, लेकिन बी में ए जितने एलिमेंट नहीं होने चाहिए, तो वो होता है प्रॉपर सबसेट। बट सबसेट में होता है कि ए जितने एलिमेंट भी हो सकते हैं, ए से कम एलिमेंट भी हो सकते हैं, दोनों आ सकते हैं। प्रॉपर सबसेट में होता है ए जितने एलिमेंट नहीं हो सकते। क्लियर है ये चीज़? मैं आपको एक बार और एग्जाम्पल से क्लियर करती हूँ। देखो ए लिया मैंने वन टू थ्री और बी लिया मैंने थ्री टू वन। अब जो बी है वो ए का प्रॉपर सबसेट नहीं है। क्यों नहीं प्रॉपर सबसेट? सबसेट तो है। सबसेट क्यों है? क्योंकि बी का हर एक एलिमेंट ए में है। बी में थ्री है, ए में ऑलरेडी है। बी में टू है, वो ए में भी है। बी का हर एक एलिमेंट ए में प्रेजेंट है, इसलिए बी सबसेट तो है बट प्रॉपर सबसेट नहीं है, क्योंकि जितने एलिमेंट ए के थे बी ने सारे के सारे अपने पास रख लिए। प्रॉपर होने के लिए बी के पास ए से कुछ एलिमेंट्स तो कम होने चाहिए। क्लियर है ये चीज़? मैंने ए लिया वन टू थ्री, ठीक है, और बी लिया मैंने टू थ्री। अब यहाँ पर जो बी है वो प्रॉपर सबसेट है किसका? ए का, क्योंकि देखो बी के सारे एलिमेंट ए से हैं, ये भी ये भी ए से है, तो ये हर एक एलिमेंट ए में है, टू बी ए में है, थ्री बी ए में है, लेकिन ये प्रॉपर सबसेट हो गया क्योंकि बी में ए से कम एलिमेंट है। क्लियर है चीज़? तो बहुत ईजी है। सबसेट मीन्स अगर बी में ए जितने एलिमेंट्स भी हो सकते हैं, ए से कम एलिमेंट भी हो सकते हैं, ये सबसेट है। लेकिन अगर मैं कहूँ कि बी में ए से कम एलिमेंट ही होने चाहिए तो वो बन जाता है प्रॉपर सबसेट। क्लियर है ये चीज़? चलिए आगे चलिए फिर। हाँ जी, नेक्स्ट देखो पावर सेट। इन सारे Subsets को अगर मैं एक सेट में ले जाऊं तो उन सारे Subsets के सेट को पावर सेट कहते हैं। देखो एक सेट है ए, इसमें एलिमेंट है वन टू, ठीक है, मुझे इसके Subsets चाहिए। कितने Subsets होंगे? जितने सेट के एलिमेंट हैं उसको टू की पावर में लिख दो। कितने एलिमेंट है? टू, तो two raise to power two four, तो इसके पास फोर Subsets होंगे। ठीक है, एक सेट के पास जितने एलिमेंट होते हैं उसको टू की पावर में लिख दो, जो नंबर आएगा उसके पास उतने Subsets होते हैं। फॉर एग्जाम्पल ए आया वन टू थ्री, तो इसके पास कितने सबसेट होंगे? Two raise to power three, that is eight. जितने एलिमेंट सेट में है अगर उसको टू की पावर में लिख दिया जाए, जो नंबर आए वो उसके सबसेट होते हैं। क्लियर है ये चीज़? अब मान लो ए मैंने ले लिया फिर से वन टू, और इसके कितने Subsets एग्जिस्ट कर रहे हैं? फोर। वो फोर Subsets कौन से होंगे? एक तो हमेशा सबसे पहला सबसेट किसी भी सेट का एम्प्टी सेट है, मतलब कोई भी एलिमेंट ना लो वो भी एक सबसेट है, मीन्स खाली रूम। दूसरी चीज, एक सेट में एक एलिमेंट है, ये भी एक सबसेट है। एक सेट में दो एलिमेंट है, मीन्स अलग अलग। एक सेट में दूसरा एलिमेंट आ गया, ये भी एक सेट है। और एक सेट में दो एलिमेंट साथ के साथ आ गए, वो भी एक सबसेट है। क्लियर है चीज? तो इसके चार सबसेट कौन से होंगे? ये फाइव तो सब में आना ही आना है, मींस एम्प्टी सेट, और ये खुद एक सेट उसमें आएगा ही आएगा, जैसे पूरा सेट खुद भी सबसेट में आता है। बाकी आप अलग-अलग एलिमेंट्स को करके लिख सकते हो, जैसे मैंने वन का एक अलग सेट बना दिया, टू का एक अलग सेट। अगर इन सारे Subsets को एक सेट मीन्स कर्ल ब्रैकेट में डाल दिया जाए, that is a power set.
ठीक है, सबसे पहले क्या देखा, सेट में कितने एलिमेंट्स हैं, ठीक है, नंबर ऑफ एलिमेंट्स देखे तो कितने उसके Subsets एग्जिस्ट करेंगे, two raise to the power n. अगर एक सेट में एन एलिमेंट है तो उसके सबसेट होंगे two raise to power n. उन सबसेट में एक फाई तो जरूर आएगा एम्प्टी सेट, और एक खुद सेट जरूर आएगा, बीच में हम एलिमेंट्स को ब्रेक कर करके लिख देंगे। तो जो ये सारे Subsets को एक सेट में हम डालते हैं इसी को बोला जाता है पावर सेट। क्लियर है ये चीज? देखते हैं फिर नेक्स्ट टर्म, लास्ट टर्म आज की, दैट इज कंपेरेबल सेट। और बहुत ईजी है कंपेरेबल सेट। अगर दो सेट्स को आपको कंपेरेबल कहना है ए और बी को, तो ये दो सेट्स कंपेरेबल कब होंगे, या तो ए सबसेट हो बी का या फिर बी सबसेट हो ए का। अगर इन दोनों सेट्स को कंपेरेबल होना है तो एक भी कंडीशन हो जाए, या एक दूसरे का सबसेट हो या दूसरा पहले वाले का सबसेट हो, हमारा काम बन जाएगा, वो कंपेरेबल सेट्स हो जाएँगे। ज़रूरी नहीं है वो दोनों एक दूसरे के सबसेट हो, नहीं, कोई एक भी दूसरे का सबसेट बन गया तो वो दो सेट्स कंपेरेबल होंगे। देखो यहाँ पे ए क्या है 1 3 4 5, बी क्या है 1 2 3 4 5 6। बी बड़ा सेट है, ए का हर एक एलिमेंट देखो बी से है 3 4 5 और बी बड़ा सेट है, तो यहाँ पे ए सबसेट है बी का, यहाँ पे बड़ा सेट और यहाँ पे क्लोज्ड वाली साइड छोटा सेट। अगर ऐसा आपके पास आ जाए तो यस ए एंड बी क्या है, कंपेरेबल सेट्स है, क्योंकि इसमें से एक सेट दूसरे का सबसेट है। क्लियर है चीज? एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, अगर आपको ऐसे लिख के दे रहे हैं या फिर ऐसे लिख के दे रहे हैं, इसमें डिफरेंस है, इसका मतलब है ए सबसेट है बी का, ए के सारे एलिमेंट बी से ही हैं, लेकिन ए में उससे कम एलिमेंट होंगे क्योंकि ये प्रॉपर सबसेट है। इसमें क्या है, ए के सारे एलिमेंट बी से ही हैं, लेकिन ए में बी जितने एलिमेंट्स भी हो सकते हैं क्योंकि इसमें इक्वल का साइन है। ये प्रॉपर सबसेट है या नहीं कोई कंफर्मेशन नहीं है, इसमें कम एलिमेंट भी हो सकते हैं, बी से इक्वल एलिमेंट भी हो सकते हैं। बट अगर सिर्फ ये लिख रही हूँ ना मैं साइन, इट मीन्स कि ए में बी से कम एलिमेंट ही है और सारे element B. I hope this is clear to you. Next, अच्छा ये लास्ट नहीं था, डिसजॉइंट सेट्स बच्चा है, बहुत ईजी है डिसजॉइंट सेट्स। ऐसे सेट जिनका कोई आपस में लेना देना ही नहीं है, मतलब एक भी एलिमेंट दोनों सेट में सेम ना हो तो वो डिसजॉइंट सेट्स होते हैं। ऐसे दो सेट्स जिनका आपस में एक भी एलिमेंट मैच ना करता हो। देखो यहाँ पे ए क्या है, A B C D, B क्या है, ई एफ जी एच, एक भी एलिमेंट इनका सेम नहीं है तो ए एंड बी क्या है, डिसजॉइंट सेट है, एक भी एलिमेंट सेम नहीं होना चाहिए। आप ये नहीं कह सकते ए में क्या है 1 2 और बी में क्या है 1 3, तो ये डिसजॉइंट नहीं है क्योंकि 1 1 दोनों में सेम है।
एक भी एलिमेंट अगर सेम ना हो दो सेट्स में, उनको बोला जाता है बच्चे डिसजॉइंट सेट्स। ठीक है, set theory की क्वेश्चन पढ़ लिया हमने कि सेट होता क्या है, टाइप्स क्या होते हैं, Subsets क्या होते हैं, इसका यूज क्या है, उसके आज हम क्वेश्चंस करेंगे जो आपके एग्जाम में आते हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्वेश्चंस, ध्यान से देखना। ठीक है, बस आपको सेट्स की डेफिनेशन, जो जो टाइप्स पढ़े हैं उनके बारे में पता होना चाहिए और टेबुलर फॉर्म में चेंज करना आना चाहिए। अगर आप किसी भी सेट को टेबुलर फॉर्म में ईजिली चेंज कर सकते हो ना, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली इन क्वेश्चन को करने में। चलिए फटाफट से देखते हैं। देखो सबसे पहले क्या है, एक सेट ए है, मुझे बताना है ये सेट सिंगलटन है कि नल सेट है। अब सिंगलटन सेट क्या होता है? वो सेट जिसमें आपके पास सिर्फ सिंगल एलिमेंट हो उसको बोलते हैं सिंगलटन सेट। और ऐसा सेट जो एम्प्टी हो, जिसमें एक भी सेट ना हो, मतलब एक भी एलिमेंट ना हो, उसको एम्प्टी सेट बोलते हैं। तो बस इतनी सी तो बात है कि सिंगलटन जिसमें सिंगल एलिमेंट हो और नल सेट जिसमें एक भी एलिमेंट ना हो। तो चेक कर लेते हैं ना हम, जिसमें एक एलिमेंट हुआ उसको सिंगलटन कह देंगे और जिसमें कोई एलिमेंट नहीं हुआ उसे नल सेट। जैसे ये वाला सेट देखो, फर्स्ट क्या है, ऐसा एक्स ढूंढो, मेरा इंटरेस्ट किस में होता है, एक्स में। ऐसा एक्स ढूंढो जो थ्री और फोर के बीच में हो और नेचुरल नंबर होना चाहिए। लो भाई, नेचुरल नंबर क्या होते हैं, जो वन से स्टार्ट होते हैं, काउंटिंग कंप्लीट नंबर्स, इसमें डेसिमल नहीं आता, 1.1, 1.2 ऐसे नहीं आते, नेगेटिव नहीं आता, जीरो नहीं आता। तो कहते हैं थ्री और फोर के बीच में नेचुरल नंबर बताओ। बताओ थ्री के बाद तो फोर ही आता है और फोर से पहले भी थ्री आता है, इनके बीच में तो कोई नेचुरल नंबर है ही नहीं। इट मीन्स ऐसा कोई एलिमेंट इस सेट को नहीं मिलने वाला, क्योंकि थ्री और फोर के बीच में कोई नेचुरल नंबर नहीं है। तो इसका मतलब ये मेरे पास नल सेट है। क्लियर है ना? बस आपको सेट की लैंग्वेज पढ़नी आनी चाहिए कि जो फॉर्म दे रखी है सेट बिल्डर फॉर्म, आप उसको टैबुलर फॉर्म में चेंज कर पाओ। ये मैंने आपको सेकंड पार्ट नहीं, फर्स्ट पार्ट में ही करवाया था। चलें आगे, बी क्या है, कहते हैं ऐसा x की एक्स स्क्वायर नाइन है और x नेचुरल नंबर होना चाहिए। बिल्कुल, पहले मैं इसे टैबुलर फॉर्म में चेंज कर लेती हूँ, फिर मैं देखूंगी ये सिंगलटन है कि नल सेट है। चलो x की वैल्यू है ना स्क्वायर है और मुझे चाहिए x, मैं दोनों तरफ रूट ले लूंगी और जब रूट लेते हैं तो साथ में प्लस माइनस आता है। ठीक है, तो इट विल बी रूट से स्क्वायर कैंसिल x और नाइन का रूट होता है थ्री, तो x की वैल्यू या तो थ्री होगी या फिर माइनस थ्री। चलो यहाँ से ये तो पता लग गया, लेकिन उसने कहा है कि x नेचुरल नंबर होना चाहिए और नेचुरल नंबर हमेशा पॉजिटिव होते हैं, तो आपके पास माइनस थ्री वाला हम रिजेक्ट कर देंगे और x की वैल्यू क्या आ गई, थ्री। तो किसी सेट को अगर आपको टेबुलर फॉर्म में चेंज करना है, आपको x की ही वैल्यू चाहिए होती है और यहाँ पे मेरे पास क्या आ चुकी है, थ्री। तो इस सेट में एक ही एलिमेंट हुआ बच्चे, तो ये क्या हो गया आपके पास, सिंगलटन सेट।
क्लियर है ये चीज़? चलें हाँ जी नेक्स्ट देखो, थर्ड क्या है, ऐसा x कि x इवन प्राइम नंबर है। बच्चे एक ही इवन प्राइम नंबर होता है, वो होता है टू। बाकी जितने भी प्राइम नंबर है, प्राइम नंबर मीन्स वो किसी के टेबल पे नहीं जाते, सिर्फ अपने टेबल पे जाते हैं। क्या थ्री किसी के टेबल पे जाता है? बिल्कुल भी नहीं, सिर्फ थ्री अपने टेबल में आता है। फाइव हो गया, सेवन हो गया, ये सारे प्राइम नंबर्स हैं, बट टू ही ऐसा एक नंबर है जो इवन प्राइम नंबर है, तो यहाँ पे सिर्फ टू ही आएगा। तो ये भी क्या हुआ, सिंगलटन सेट हुआ। ठीक है, थोड़ी नॉलेज नंबर सिस्टम की, अपने टेंथ के मैथ्स की, जो टेंथ तक मैथ्स की है, अगर नहीं आ तो धीरे धीरे आपकी रिवीजन हो जाएगी। चलें आगे, चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। State whether the following sets are finite और इनफाइनाइट। बताओ भाई, ये चार सेट्स दे रखे हैं, हमें बताने हैं कि ये फाइनाइट है कि इनफाइनाइट। फाइनाइट सेट्स कौन से होते हैं? जिनके एलिमेंट्स को हम काउंट कर सकते हैं, और इनफाइनाइट सेट जिनके एलिमेंट्स को हम काउंट नहीं कर सकते। तो देखते हैं सेट के पहले एक्स की वैल्यूज निकालते हैं, क्या एक्स की वैल्यू को हम काउंट कर सकते हैं कि नहीं। चलिए देखते हैं फटाफट से। पहला सेट क्या है, ऐसा एक्स, पहली बात नेचुरल नंबर होना चाहिए और two x minus one zero है, बिल्कुल। पहले हम इसको सॉल्व करते हैं क्योंकि मैं किस में इंटरेस्टेड हूँ, एक्स की वैल्यू निकालने में। So two x minus one zero, two x is equals to one, क्योंकि इधर माइनस वन है तो उधर क्या हो जाएगा, plus one. X is equals to one by two, two इधर मल्टीप्लाई हो रहा है उधर जाके क्या हो जाएगा, डिवाइड। तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, वन बाई टू। उसने क्या कहा था, एक्स नेचुरल नंबर होना चाहिए, वन बाई टू तो जीरो पॉइंट फाइव होता है और नेचुरल नंबर वन से स्टार्ट होते हैं, तो 0.5 तो नेचुरल नंबर है ही नहीं, वैसे ही पॉइंट वाले नेचुरल नंबर नहीं होते, तो नॉट अ नेचुरल नंबर। इसका मतलब इसके पास कोई भी ऐसा एक्स नहीं है जो नेचुरल नंबर है। इसका मतलब ये क्या है, एम्प्टी सेट है, खाली सेट है, और खाली सेट में तो कुछ गिनने को है ही नहीं कि हम काउंट कर पाए, तो ये आपका क्या है, फाइनाइट सेट है। क्लियर है ये चीज़? इसमें कोई एलिमेंट नहीं है तो कुछ काउंटेबल अनकाउंटेबल का तो आ ही नहीं रहा, तो इट मीन्स ये आपके पास क्या है बच्चे, फाइनाइट सेट। चलें आगे, नेक्स्ट देखो, अगर कोई खाली सेट मिल जाए, एम्प्टी सेट आपको मिल जाए, तो वो भी फाइनाइट होता है। इस चीज़ को अपने माइंड में रख लो, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अब क्या है, ऐसा एक्स जो इंटीजर होना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, मतलब जीरो भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, डेसिमल नहीं होते integers. And x square is equals to thirty six. मैं क्लास के एंड में आपको natural number, whole number, integer एक बार रिवाइज करवा दूंगी अगर आपको माइंड में नहीं है, ठीक है। अब वो कह रहे हैं एक्स स्क्वायर क्या है, थर्टी सिक्स। मैंने अभी आपको बताया जब स्क्वायर्स होते हैं तो हमें रूट लेना पड़ता है और इधर प्लस माइनस के साथ आते हैं वो, तो यहाँ पे x रूट से स्क्वायर कैंसिल और ये रूट आएगा यहाँ पे तो प्लस माइनस सिक्स, क्योंकि थर्टी सिक्स का रूट सिक्स होता है, तो x की वैल्यू या तो सिक्स है या फिर माइनस सिक्स है। हम इसमें से कोई रिजेक्ट नहीं करेंगे क्योंकि उसने बोला था ये इंटीजर है, नेचुरल नंबर नहीं है, तो पॉजिटिव भी आ सकता है, नेगेटिव भी आ सकता है।
इट मीन्स यहाँ पे मेरे पास एलिमेंट क्या है, सिक्स माइनस सिक्स। पिछले क्वेश्चन में यहाँ पर मैंने माइनस थ्री को रिजेक्ट कर दिया था क्योंकि यहाँ पे नेचुरल नंबर दे रखा था। क्लियर है ये चीज? नेचुरल नंबर हमेशा पॉजिटिव होते हैं, इसलिए मैंने माइनस को रिजेक्ट किया था। अब यहाँ देखो सिक्स भी आ गया और माइनस सिक्स भी, एलिमेंट काउंट कर सकते हैं ना कि टू एलिमेंट्स है, तो सेकंड सेट हमारा क्या है, फाइनाइट सेट है। फर्स्ट भी फाइनाइट सेट था, सेकंड भी फाइनाइट सेट था। आगे चलते हैं, वो कहते हैं x बिलोंग्स टू इंटीजर और x माइनस टेन से बड़ा है, माइनस टेन से बड़ा minus nine, minus eight, minus seven, minus six, minus five, four, three, ये चलता ही जाएगा, ये तो रुकेगा ही नहीं। फिर वन टू थ्री तो चलती जाएगी काउंटिंग। उन्होंने बस ये बोल दिया कि माइनस टेन से बड़े होने चाहिए, बस ये बोला है उन्होंने। तो इससे कैसे पता लगेगा कितने एलिमेंट्स हैं, ये तो इनफाइनाइट एलिमेंट्स आ गए। इट मीन्स जो ये थर्ड सेट है ये भी हमारा इनफाइनाइट। क्लियर है ये चीज? आगे फोर देखते हैं, x रियल नंबर है बिल्कुल, और x जीरो और वन के बीच में है। अब ध्यान से देखो 0.1 रियल में पॉइंट्स वाले भी आते हैं, बिना पॉइंट्स वाले सब जितने नंबर्स हैं रियल में आते हैं। तो 0.1, कोई बोलेगा 0.01, कोई बोलेगा 0.001, कोई बोलेगा 0.001, कितने काउंट कर लोगे? दो नंबर्स के बीच में इनफाइनाइट रियल नंबर्स होते हैं। तो फोर्थ सेट भी क्या है, इनफाइनाइट। में रियल बता रही हूँ आपको, रियल इंटीजर होल नंबर। अभी एंड में आपको सारे नंबर्स क्लियर करती हूँ, आपको याद आ जाएगा कि नंबर्स क्या होते थे। ठीक है, क्लियर है ये चीज। तो ये आपके पास चार सेट्स थे। क्या ये मुश्किल थे बताने इनफाइनाइट फाइनाइट? बिल्कुल भी नहीं। आप अपने अकॉर्डिंग एक्स की वैल्यू निकालो और फिर उन एक्स की वैल्यू को देखो कि आप काउंट कर सकते हो कि नहीं। ठीक है, चले आगे, चलिए भाई नेक्स्ट देखो, which of the following sets are equal sets. Equal sets क्या होते हैं? ए सेट को कब कहेंगे बी सेट के इक्वल? अगर ए का हर एक एलिमेंट बी में हो और बी का हर एक एलिमेंट ए में हो तो हम कहेंगे ए और बी इक्वल सेट्स है। क्लियर है चीज? ए का हर एक एलिमेंट बी में और बी का हर एक एलिमेंट ए में, तब हम इनको कहेंगे क्या, इक्वल सेट्स। देखो कैसे, ए क्या है हमारे पास one three five seven nine, B क्या है हमारे पास three five five one nine seven. Clear है चीज? अब ए का हर एक एलिमेंट बी में है, देखो ए का वन बी में है, बिल्कुल है, बी ए का थ्री बी में है, है, ए का फाइव है, ए का सेवन ये रहा, और ए का नाइन ये रहा, बिल्कुल है। बी का हर एक एलिमेंट ए में है, देखो ए तो ठीक है, ए का हर एक एलिमेंट बी में है, बी का देख लेते हैं, थ्री बी में है, ए में भी है, फाइव है, ठीक है, रिपीट हो रहे हैं इसको नहीं हम देखेंगे, वन है, नाइन है, सेवन है, बी का हर एक एलिमेंट ए में है, ए का हर एक एलिमेंट बी में है, तो ए और बी इक्वल सेट्स हैं। तो फर्स्ट पार्ट में ए और बी इक्वल है। हमें बताना है कि इन तीनों क्वेश्चन में किस कौन से दो सेट इक्वल है, तो फर्स्ट पार्ट में ए और बी इक्वल है। सेकंड पार्ट देखो, सेकंड पार्ट में ए क्या दे रखा है, ऐसा x की x square minus four x plus three zero हो और ऐसा b कि जिसमें आपको वन और थ्री मिल रहा है। अब मिलेगी तो इसको पहले सॉल्व करके हम x की वैल्यू निकालेंगे और फिर देखेंगे a और b सेम आ रहे हैं कि नहीं। तो इसको सॉल्व करते हैं, x square minus four x plus three, ये आपके पास है, हम यूज़ करने वाले हैं मिडल टर्म स्प्लिटिंग, ठीक है। स्प्लिट करेंगे मिडल टर्म को, देखो कैसे करते हैं। हमें ऐसे दो नंबर चाहिए, आपको अभी आई बटन में भी शो हो रहा होगा, आप उसमें भी देख सकते हैं, मैंने नाइन्थ क्लास में भी ये करवाया हुआ है, बेसिकली नाइन्थ में आता है, ठीक है। ए ए इंटू बी क्या आना चाहिए, जो three into one means three आना चाहिए, और प्लस है यहाँ पे, प्लस करके हमारे पास फोर आना चाहिए, ठीक है। हमेशा ऐसे दो नंबर ढूंढने हैं जिन्हें मल्टीप्लाई करके थ्री आए और प्लस करके फोर आए। ए इंटू बी, आप देखो थ्री इंटू वन थ्री और three plus one four, three और वन ऐसे नंबर है जिन्हें मल्टीप्लाई करके थ्री आता है और प्लस करके फोर, तो मैं इसे थ्री और वन लिख दूंगी, बस कुछ भी नहीं। फोर की जगह क्या लिख दिया, थ्री और वन। एक्स स्क्वायर माइनस अंदर जाएगा, सबके साइन चेंज होंगे। जब ये माइनस अंदर गया, प्लस थ्री एक्स भी माइनस बन गया, प्लस वन एक्स भी माइनस बन गया। क्लियर है ये चीज़? अब इसमें बहुत ईजी है, देखो भाई x ले लिया तो x माइनस थ्री हुआ, यहाँ से मैंने x कॉमन लिया तो x माइनस थ्री बचा, और यहाँ पे माइनस वन कॉमन ले रही हूँ कि x माइनस थ्री बच जाए, क्योंकि ये दोनों ब्रैकेट सेम होनी चाहिए, और यहाँ पे प्लस में थ्री था, मुझे माइनस में थ्री चाहिए था, तो अगर आपको साइन चेंज करने होता है तो आप माइनस कॉमन निकालते हो, जब माइनस बाहर आता है तो भी सबके साइन चेंज होते हैं, और जब माइनस अंदर जाता है तो भी सबके साइन चेंज होते हैं। तो ये बन गया। अब x माइनस थ्री को फिर से कॉमन ले लो, अंदर क्या बचा, x माइनस वन, ये आपका नाइन्थ का काम है। तो हमारे पास वैल्यूज आ गई x minus three, x minus one equal to zero, जब मैंने इस इक्वेशन को सोल्व किया। क्लियर है ये चीज़? तो मेरे पास आ गया x minus three, x minus one equal to zero, दोनों को अलग अलग जीरो करो, x की वैल्यू थ्री और x की वैल्यू वन आ गई। मीन्स ए सेट में वन और थ्री एलिमेंट है, बी सेट में भी वन और थ्री एलिमेंट है, तो दोनों सेट के एलिमेंट सेम है। ए का हर एक एलिमेंट बी में है, बी का हर एक एलिमेंट ए में है, तो सेकंड पार्ट में भी ए और बी क्या है, इक्वल सेट्स है। ठीक है, ये आपको थोड़ा सा मैथमेटिक्स कैलकुलेशन करके फिर आपको पता लगेगा डेफिनेशन लगा के कि वो इक्वल है कि नहीं। नेक्स्ट देखो, ऐसा x की एक्स स्क्वायर क्या है, सिक्सटीन। अब आपको पता है जब एक्स स्क्वायर दे रखा है, x चाहिए तो मैं क्या करूंगी, दोनों तरफ रूट और इधर प्लस माइनस हो जाता है। ठीक है, तो ये बनेगा x, क्योंकि रूट से square cancel and that will be plus minus four, means x की वैल्यू फोर भी है और x की वैल्यू माइनस फोर भी है। और उसने उन्होंने क्या कहा था कि x क्या होना चाहिए, नेचुरल नंबर, तो x माइनस फोर तो रिजेक्टेड है क्योंकि हमें तो सिर्फ प्लस वाली वैल्यू उठानी है।
क्लियर है चीज? इसका मतलब ए में सिर्फ क्या आ गया, फोर, बी में क्या आ चुका है, माइनस फोर। क्या इन दोनों के एलिमेंट सेम है? नो, इसमें तो प्लस फोर है और इसमें minus four. It means A and B are not equal sets, ये इक्वल सेट्स नहीं है। क्लियर है ये चीज? थोड़ा सा मैथ्स, थोड़ी सी डेफिनेशन, दैट्स इट, क्वेश्चन हो जाए। चलें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Write down all the subsets of one two three. बहुत ईजी है, पहले बताओ इसके कितने सबसेट होंगे। पहले सेट में कितने एलिमेंट है, वन टू थ्री। मैंने लास्ट क्लास में आपको बताया था इसमें कितने सबसेट्स होंगे, two raise to power three eight. इसके एट सबसेट्स होंगे क्योंकि जितने सेट में एलिमेंट होते हैं उसकी टू को पावर को दे दो उसको, ठीक है। जैसे थ्री एलिमेंट्स है, टू की पावर में थ्री दे दो, तो इसके एट सबसेट्स आपको मिलने वाले हैं। क्लियर है ये चीज? अब लिखते हैं सबसेट। सबसे पहले क्या होता है, एम्प्टी सेट सबसे पहला सबसेट, फिर एक एक एलिमेंट शुरू लेना करो, ये लो थ्री लो ले लिए एक एक एलिमेंट। अब दो दो एलिमेंट्स लेते हैं, पहले वन टू की पेयरिंग, फिर टू थ्री की पेयरिंग और फिर वन थ्री की पेयरिंग। कैसे करी मैंने, पहले इन दोनों को, फिर इन दोनों को, फिर ये लो वापस आ गई मैं। क्लियर है ना चीज? वन टू थ्री है, पहले यहाँ से इन दोनों का, फिर इन दोनों का और फिर फर्स्ट और लास्ट की पेयरिंग कर दी। ठीक है, आप पहले थ्री कोमा वन लिखो या वन कोमा थ्री, फर्क नहीं पड़ता। नेक्स्ट देखो, अब लास्ट क्या बचा, खुद सेट को लिख दो, पूरे को लिख दिया जी। देखो one two three four five six seven eight, eight subsets बन गए इसके। तो यही तो मुझे चाहिए था। तो कुछ भी नहीं करना, एक फाइव सेट तो सब में आना है और एक सेट खुद आता है। फिर एलिमेंट्स को सिंगल सिंगल लिखना शुरू कर दो। फिर मैंने दो दो की पेयरिंग्स बना दी, बन गए सबसेट्स। तो मैंने सारे सबसेट इस सेट के लिख दिए। क्लियर है ये चीज़? चले आगे, universal set and complement of a set. बहुत इजी है आज की क्लास, जल्दी से समझते हैं। सो Universal set करें स्टार्ट फिर आज की क्लास। वन टू फोर पार्ट्स हम कर चुके हैं, ये फिफ्थ पार्ट है आपका। ठीक है, चलिए Universal set क्या होता है, बहुत easy, the boss of all the subsets. बिल्कुल जी बिल्कुल, Universal set क्या होता है, सारे सबसेट्स का बॉस। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक सेट लिया वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, यहाँ पे मैंने ए सेट लिया वन टू, बी सेट लिया मैंने टू थ्री, सी सेट लिया मैंने फोर फाइव, डी सेट लिया मैंने वन फाइव। ठीक है, तो देखो ए बी सी डी में जो सारे एलिमेंट्स हैं वो ऊपर वाले सेट में है, जिसको मैंने नाम दे दिया मान लो यू, ठीक है, यू से नेमिंग कर रही हूँ। तो जितने भी ए बी सी डी में एलिमेंट्स हैं ये सारे के सारे यू में हैं। इट मीन्स ये सारे सबसेट्स के एलिमेंट यू में है, दैट इज Universal set. ऐसा बड़ा सेट जिसके अंडर जितने भी सबसेट्स पड़े हैं वो सारे एलिमेंट्स, उन Subsets के एलिमेंट इस सेट में ऑलरेडी प्रेजेंट हैं, तो इस सेट को बोलते हैं universal set, the boss of all the sets. For example A में देखो 2 4 6 है, यहाँ पे ऑलरेडी प्रेजेंट है 2 4 6। यहाँ पे बी में क्या है 1 3 5, यहाँ पे ऑलरेडी प्रेजेंट है 1 3 5। यहाँ पे सी है, यहाँ पे डी है, ए बी सी डी में जितने Subsets हैं ना, जितने एलिमेंट्स हैं इनमें, वो सारे यू से ही हैं, तो यू को बोलते हैं universal set, the boss of all the subsets. कि जितने Subsets मैंने कंसिडर किए हैं ना, वो सारे एलिमेंट इस यू में है। When all the sets under consideration are subsets of a larger set, then this larger set is called the universal set. बस मैं लार्जर सेट को बॉस सेट बोल रही हूँ, है ना। ये बॉस है इन सारे Subsets का, इसी से ही सारे सबसेट बनते हैं, इसको बोलते हैं Universal set. ठीक है, यहाँ पे जो ए बी सी डी है ये Subsets है और सारे एलिमेंट यू से ही निकले हुए हैं ए बी सी डी के, तो यू को क्या बोलेंगे हम, Universal set. है ना इजी, बॉस है बस। ठीक है, चलो फिर आगे देखते हैं। Next complement of a set, ये तो बहुत ईजी है, ध्यान से सुनना। मान लो मेरे पास Universal set है 1 2 3 4 5, ठीक है, और ए सेट है मेरे पास 1 2 3, तो मुझे ए Complement निकालना है। आप ए डैश भी लिख सकते हो, ए प्राइम, ठीक है, और या फिर ए Complement। इसका मतलब क्या होता है, आप यू सेट, Universal set के वो एलिमेंट लिखिए जो ए में नहीं है। ए में क्या आ गया है, 1 नहीं लेंगे हम, ए में 2 आ चुके हैं नहीं लेंगे, ए में 3 आ चुके हैं नहीं लेंगे, ए में क्या लेंगे, 4 एंड 5। ए Complement का मतलब Universal set से ए के एलिमेंट्स को निकाल के जितने एलिमेंट्स बाकी बचे हैं वो लिख दीजिए। मुश्किल काम है क्या ये? बहुत इजी है। देखो अगले क्या दे रखा है आपको, आप दे रखा है यू, क्या दे रखा है ए बी सी डी, और यहाँ पे ए क्या दे रखा है ए बी डी। ठीक है, तो अब क्या निकालना है मुझे, ए Complement. कैसे निकालूंगी, जो यू में एक एलिमेंट है उनको छोड़ के, जैसे यू में ए काट दो क्योंकि ए दिया हुआ है, बी रहने दो, डी रहने दो, बचा क्या सी, तो ए Complement में आया सी। Universal set से उस सारे एलिमेंट्स को छोड़ दो जो ए में है, जो बचे हुए एलिमेंट्स है वो ए Complement में आएंगे। भाई ए ने जितने एलिमेंट्स लिए थे ले लिए, ए Complement कहता मुझे ए वाले एलिमेंट्स को छोड़ के जितने बचे एलिमेंट है ना दे दो। तो Universal set जो ए को एलिमेंट दे चुका होता है उनके अलावा जो बचे हुए एलिमेंट्स हैं वो ए Complement को देता है। क्लियर है ये चीज़? यहाँ पे यही लिखा हुआ है, contain all those members of universal set that do not belong to given set. जो उस एलिमेंट, उस सेट में एलिमेंट नहीं आते, बाकी बचे हुए Universal set के एलिमेंट जो होते हैं उन्हें बोला जाता है Complement of a set. ठीक है, इसका क्वेश्चन कैसा आता है, आपको यू दिया हुआ है और find the complement of the following set. बताओ, इतना इजी क्वेश्चन है।
ए क्या है वन टू थ्री। आप बोल रहे हैं इसका कॉम्प्लीमेंट निकालो, निकाल सकते हैं हम। यू सेट ध्यान से देखो क्या है one two three four five six seven, बिल्कुल ए में क्या है वन टू थ्री। ए कॉम्प्लीमेंट को बिल्कुल भी वो एलिमेंट अच्छे नहीं लगते जो ए के पास है, कॉपी नहीं करता ये, तो वन टू थ्री गए, बचे क्या फोर फाइव सिक्स सेवन, तो ए कॉम्प्लीमेंट में एलिमेंट आ गए four five six seven. Similarly B complement उन्होंने पूछा है, बी में क्या है सिक्स सेवन, तो बिल्कुल सही है, बी कॉम्प्लीमेंट भी कॉपी नहीं करता, ये बी के एलिमेंट नहीं लेता, तो इसके बाद बचेंगे one two three four and five, six seven नहीं लेगा क्योंकि वो बी के पास ऑलरेडी। ये बहुत इजी कंसेप्ट है और यहीं पे आपके set theory का एक पार्ट कवर होता है, जहाँ पे बेसिक सेट की डेफिनेशन कर चुके हैं हम, टाइप्स कर चुके हैं और Subsets और उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस कर चुके हैं। set theory खत्म नहीं हुई है, अभी फर्दर पार्ट्स मिलेंगे, बट एक पार्ट कवर हो गया set theory का, ठीक है। आज हम पढ़ने वाले हैं Union of Sets के बारे में, चाहे आप BBA कर रहे हैं चाहे BCA, set theory आपके सिलेबस में होगा और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके वन टू फाइव पार्ट्स कर चुके हैं जिसमें हम बेसिक्स कवर कर चुके हैं कि set theory होता क्या है, इसको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, Subsets क्या होते हैं, और फिर उसके बाद Universal set, Complement set, ये सब हम पढ़ चुके हैं। आप पढ़ेंगे Union of Sets कि जैसे हम नंबर्स को ऐड सब्ट्रैक्ट करते हैं ना, वैसे ही सेट्स के एलिमेंट की यूनियन निकलती है, इंटरसेक्शन निकलती है और डिफरेंस निकलता है, ठीक है। आज की क्लास में सिर्फ हम यूनियन डिस्कस कर रहे हैं और नेक्स्ट क्लास में इंटरसेक्शन और डिफरेंस एक साथ डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम एग्जाम्पल्स कर पाएंगे और क्वेश्चंस कर पाएंगे set theory के, ठीक है। तो करते हैं स्टार्ट फटाफट से। Union of Sets बहुत ईजी है, बहुत ईजी। देखो कैसे, आपके पास एक सेट है ए, कैसे वन टू थ्री, ठीक है। एक सेट है बी, मान लो टू थ्री फोर। यूनियन का मतलब है कि कोई भी एलिमेंट छोड़ना नहीं है, सारे एलिमेंट्स कंसीडर करने हैं, बट रिपीट नहीं करना कोई। जैसे मैंने यूनियन लेनी है और बी की, तो ए के एलिमेंट क्या है वन टू थ्री, लिख लो यहाँ पे वन टू थ्री। अब बी के एलिमेंट देखो, टू ऑलरेडी मैं लिख चुकी हूँ, रिपीट नहीं करना, थ्री ऑलरेडी लिख चुकी हूँ, रिपीट नहीं करना, फोर नया एलिमेंट है तो मैंने क्या लिख दिया फोर। यूनियन का मतलब ये होता है कि किसी भी एलिमेंट को नाराज़ नहीं करना, सारे एलिमेंट्स इंक्लूड करने हैं, बट कोई भी एलिमेंट रिपीट नहीं करना चाहिए। यूनियन का मतलब ये होता है। यूनियन का बी का मतलब ए बी के सारे एलिमेंट्स लिख लो, पर ऐसे एलिमेंट जो ए में भी हैं बी में भी हैं, रिपीट हो रहे हैं, उसको सिर्फ एक बार लिखना है। That is a union of set. और बहुत ईजी होता है Union of Sets का निकालना। जैसे देखो ए बी कोई सेट है, यहाँ पे ए क्या है वन टू थ्री फोर, बी क्या है two three six seven nine. Union लिखना शुरू करते हैं, पहले ए के एलिमेंट लिख लो वन टू थ्री।
फोर। और फिर बी के एलिमेंट देखो टू है, लिखना नहीं दोबारा क्योंकि पहले ही हम ए के लिख चुके हैं, थ्री भी नहीं लिखना, लिख चुके हैं, सिक्स सेवन नाइन वो हम यहाँ पर लिख देंगे, है ना। इजी यूनियन निकालना, पहले सारे ए के एलिमेंट लिख दो और फिर बी के एलिमेंट्स लिख दो, लेकिन रिपीट नहीं करने, इसी को यूनियन कहते हैं। किसी एलिमेंट को नाराज नहीं करना, सारे के सारे एलिमेंट्स लिखने। क्लियर है ये चीज़? ए यूनियन बी ऐसे निकालते हैं। चलें आगे, देखो ये एलिमेंट्स लिखे हुए हैं one two three four six seven nine, ठीक है। तो यूनियन क्या होता है? Set of all those element, या तो वो ए में हो या बी में हो या दोनों में हो, है ना। ए वाले एलिमेंट भी लिख लिए, बी वाले एलिमेंट भी लिख लिए, और जो दोनों में है, ए में भी है बी में भी है, उनको सिर्फ एक बार लिखना है, उसको बोलते हैं union of sets. I hope आपने sets के सारे बेसिक्स कवर कर लिए हैं कि सेट होता क्या है, तो आपको अच्छे से क्लियर होगा। क्वेश्चन कैसे आते हैं इसका, देखो first question, if A is this B is this, find A union B. क्या निकालना है? A union B. A union B के लिए आप पहले सारे ए के एलिमेंट लिख लीजिए, ए बी सी डी। अब एलिमेंट लिखना शुरू करिए बी के, पर बी के वो एलिमेंट्स नहीं लिखने जो इसमें रिपीट हो रहे हैं। जैसे बी मैं ऑलरेडी लिख चुकी हूँ, मैं नहीं लिखूंगी, डी मैं ऑलरेडी लिख चुकी हूँ, नहीं लिखूंगी, ई और एफ मैंने नहीं लिखा, ई और एफ मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, ये आपके पास आ गया ए यूनियन बी। क्लियर है ये चीज़? पहले ए के एलिमेंट लिखो फिर बी के एलिमेंट्स लिखना है, लेकिन जो एलिमेंट्स रिपीट हो रहे हैं उनको दोबारा नहीं लिखना है। ये आपका ए यूनियन बी है। इजी है ना? मीन्स किसी भी एलिमेंट को नाराज नहीं करना, सारे के सारे एलिमेंट्स को लिखना है। चलें आगे, चलिए next is properties of union of sets. ठीक है, यूनियन निकालना आ गया, बहुत ईजी था, इसमें तो कुछ था ही नहीं। ए और बी के एलिमेंट्स लिखने हैं सारे के सारे, रिपीट कोई एलिमेंट नहीं करना। आप एलिमेंट्स आगे पीछे भी लिख सकते हो, कोई मैटर नहीं करता कि आप कौन सा पहले लिख रहे हो कौन सा बाद में। ठीक है, अब properties of union of sets, कुछ बहुत अच्छी अच्छी प्रॉपर्टीज हैं, ये कॉम्यूटेटिव लॉ है। आपको इनका नाम याद होता है तो अच्छी बात है, नहीं होता तो कोई ज़रूरी नहीं इनका नेम याद करना। बस आपको ये याद होना चाहिए, चाहे ए यूनियन बी करो चाहे बी यूनियन ए, दोनों का आंसर सेम आता है। काम तो एक ही है ना कि दोनों के एलिमेंट्स को लिखना है, लेकिन कॉमन एलिमेंट्स को दोबारा दोबारा नहीं लिखना है ना। तो इसीलिए चाहे ए यूनियन बी करो चाहे बी यूनियन ए, दोनों का आंसर सेम आता है। बहुत ईजिली एग्जाम्पल देख सकते हो, जैसे ए लिया मैंने वन टू थ्री, ठीक है, और बी लिया मैंने two three one, two three four, ठीक है। सो ए यूनियन बी क्या आएगा, ध्यान से देखो, यहाँ पे वन, पहले ए के एलिमेंट लिख लो वन टू थ्री, फिर बी फोर बचा तो मैं यहाँ पर फोर लिख दूंगी। तो चाहे ए यूनियन बी लो, अब बी यूनियन ए लिख के देख लो, पहले सारे बी के एलिमेंट्स लिख दूं, क्या थे टू थ्री फोर। अब ए के एलिमेंट लिखती हूँ, ए में वन, हाँ आएगा बिल्कुल क्योंकि मैंने अभी तक नहीं लिखा।
टू थ्री मैं ऑलरेडी लिख चुकी हूँ, मैं दोबारा नहीं लिखूंगी। देखो ए यूनियन बी और बी यूनियन ए में बिल्कुल सेम एलिमेंट्स हैं। हाँ ये हो सकता है कि उसमें पहले मैंने वन टू थ्री फोर लिखा है और इसमें मैंने टू थ्री फोर वन लिख दिया, एलिमेंट्स आगे पीछे हो सकते हैं बट आंसर बिल्कुल सेम आएगा। इसको कॉम्यूटेटिव लॉ कहते हैं कि आगे वाला पीछे भी लिखो तो कोई दिक्कत ना हो। आपको ये नेम याद होता तो बहुत अच्छी बात है, नहीं याद होता तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए आगे नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या है, एसोसिएटिव लॉ। एसोसिएटिव लॉ क्या है, वो कहते हैं आपको तीन सेट्स की यूनियन करनी है, है ना। तो आप पहले इन दोनों का आंसर निकालो, फिर थर्ड वाले के साथ यूनियन करो, या फिर पहले सेकंड और थर्ड का आंसर निकाल के फर्स्ट वाले के साथ यूनियन करो, दोनों का आंसर सेम आएगा और बिल्कुल सेम ही आता है, ठीक है। तो ये माइंड में होना चाहिए, तो कोई फर्क नहीं पड़ता आप पहले किन दो की यूनियन करके आंसर निकाल के थर्ड के साथ यूनियन करते हो, आप किसी दो की भी यूनियन निकाल के थर्ड के साथ आंसर निकालो, सेम आंसर आएगा। क्लियर है ये चीज़? चलें आगे, चलिए next is idempotent law. Idempotent law क्या होता है, अगर किसी सेट की नेम याद रहता है, मैं फिर से कह रही हूँ नेम का स्ट्रेस मत लेना कि आइडेम्पोटेंट लॉ कैसे याद रखे, बिल्कुल नहीं स्ट्रेस लेना इसका, जस्ट ये ध्यान रखो अगर किसी सेट की यूनियन उसी के साथ की जाए तो वही सेट आंसर आएगा। बिल्कुल वही देखो, ए की यूनियन ए के साथ करूंगी, पहले ए के सारे एलिमेंट्स लिख लूंगी, फिर रिपीट तो कर नहीं सकते तो वो ए ही सेट बनेगा ना। तो किसी सेट की अगर यूनियन उसी सेट के साथ करी जाए तो आंसर वही सेम सेट आता है, ये ध्यान रखना। क्लियर है ये चीज? नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या है क्वेश्चन। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यू क्या है, एक नेचुरल नंबर का सेट है। किसका? नेचुरल नंबर का। क्या लिया यू में वो सारे एक्स है जो क्या है, नेचुरल नंबर है। तो इसमें एलिमेंट कैसे आएंगे, वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे, क्योंकि नेचुरल नंबर वन से स्टार्ट होते हैं तो ये सोन चलता रहेगा। मैंने फाइव तक लिखा है और भी लिख सकते हैं। अब बी में क्या कह रहा है, टू एक्स है, लेकिन एक्स कहाँ से लेने हैं, नेचुरल नंबर ले रहे हैं, क्योंकि यू में तो नेचुरल नंबर है। उसने कहा ना एक्स सारे यू से लो, यू में सारे नेचुरल नंबर है, मतलब एक्स तो नेचुरल नंबर हुआ। जैसे हमने सेट बिल्डर फॉर्म की थी ना, ये आपको सेट बिल्डर फॉर्म दे रखी है जिसको हम टैबुलर फॉर्म में चेंज कर रहे हैं ताकि हम बी यूनियन सी निकाल पाए। क्लियर है ये चीज़? तो निकालते हैं, बी क्या आएगा आपके पास, टू एक्स है, मतलब टू मल्टीप्लाई बाय एक्स है, और एक्स कहाँ से है, यू से, मीन्स नेचुरल नंबर है। तो देना शुरू करते हैं, यू में वन टू थ्री है तो इसको भी एक एक करके एक्स देना शुरू करते हैं, two into one, two into two, two into three and up to so on. क्या बन जाएगा ये, two four six up to so on. Means B में जो है वो क्या है, टू का टेबल के एलिमेंट्स है, मतलब टू फोर सिक्स एट टेन। तो हमें बी का भी पता लग गया, क्या आ गया मेरे पास, टू फोर सिक्स एट, मतलब इसमें सारे मेरे पास इवन नंबर्स आ गए। अब सी देखते हैं, सी क्या है, टू एक्स प्लस वन है, जहाँ पे एक्स आपको नेचुरल नंबर से लेने। क्लियर है ये चीज़? नेचुरल नंबर कहाँ से स्टार्ट हो रहे थे, वन टू थ्री, तो पहले मैं एक्स को वन दे रही हूँ, ठीक है, फिर मैं एक्स को टू दे रही हूँ और फिर मैं एक्स को थ्री दे रही हूँ एंड अप टू सोन। आप आगे तक भी लिख सकते हैं, फोर तक भी लिख सकते हैं।
ठीक है। अब ये क्या बन जाएगा, two into one, two plus one that is three, ये बनेगा फाइव, ये बनेगा सेवन, ये बनेगा नाइन, ऐसे अप टू सोन चलता जाएगा। मतलब सी में सारे ओड नंबर आ रहे हैं जो थ्री से स्टार्ट हो रहे हैं, three five seven nine up to so. Clear है ये चीज़। तो बी में सारे इवन नंबर आ रहे हैं, सी में सारे ऑड नंबर आ रहे हैं, मुझे इनकी यूनियन निकालना है, बहुत ईजी है। तो बी में कहाँ से स्टार्ट हुआ था मेरा, two four six eight up to so, ठीक है। सी में कहाँ से स्टार्ट हुआ था मेरे पास, three five seven nine up to so. मुझे क्या निकालना है, बी यू. देखो अब बी यूनियन सी चाहिए तो देखो पहले बी के एलिमेंट में क्या है, टू लिख देती हूँ। नेक्स्ट एलिमेंट क्या है, फोर, है ना। लेकिन ध्यान से देखो ये काउंटिंग नहीं बन रही, two three four five six seven eight nine, इसमें कुछ भी रिपीट नहीं हो रहा। मैंने सारे एलिमेंट लिखने हैं तो मैं इसे काउंटिंग में लिख दूँ two three four five six seven eight nine, बन गया ये B union C. B union C में यही तो होता है कि बी के भी सारे एलिमेंट लिखने हैं, सी के भी सारे एलिमेंट लिखने हैं, लेकिन रिपीट नहीं होना चाहिए। ये इवन नंबर है, ये ऑड नंबर है, ऐसा कोई नंबर नहीं होता जो इवन भी हो और ऑड भी हो, मतलब इसमें कुछ भी रिपीट होने वाला नहीं है। तो मैंने इसे काउंटिंग फॉर्म में लिख दिया टू थ्री फोर फाइव सिक्स, कोई एलिमेंट नहीं छोड़ा, और ये आपके पास आ गया बी यूनियन सी। क्लियर है चीज़। इसमें काम यही था कि बी सी की जो सेट बिल्डर फॉर्म थी उसको टैबुलर फॉर्म में चेंज करो, फिर ही आपकी उसकी यूनियन और इंटरसेक्शन लिख पाओगे। क्लियर है चीज़। आज हम यूनियन कर रहे हैं, नेक्स्ट क्लास में हम इंटरसेक्शन करेंगे। नेक्स्ट is कि अगर ए की यूनियन किसी खाली सेट के साथ की जाए, मींस एम्प्टी सेट के साथ की जाए, तो वही सेट आंसर आता है। क्या आता है, वही सेट आंसर आता है। क्लियर है। ए की यूनियन मतलब ए में मान लो बहुत सारे एलिमेंट है, वन टू थ्री ले लीजिए, तीन ही लेते हैं और एम्प्टी सेट के साथ करेंगे। पहले तो देखो ए यूनियन फाइव कर रहे हैं, पहले ए के एलिमेंट आ जाएंगे वन टू थ्री, फिर खाली सेट में कोई एलिमेंट ही नहीं है जो मैं लिखूं, तो वो सेट ए ही बनेगा। तो किसी सेट की यूनियन अगर एम्प्टी सेट के साथ करी जाए तो वही सेट आता है जिसके साथ हमने यूनियन। ए की यूनियन Universal set के साथ की जाए, Universal set है ना, Universal set का मतलब ए उसका सबसेट होगा, है ना। अगर ए की यूनियन Universal set के साथ करी जाए तो यू ही आएगा। मेरी बात ध्यान से सुन लो। अगर आपके पास कोई दो सेट है, मान लो ए बी में है, ठीक है, और ए की यूनियन बी में करो, हमेशा आंसर बड़े वाला सेट आएगा। अब ए बड़ा है कि बी बड़ा है, बी, तो ए यूनियन बी हमेशा बी आएगा। क्लियर है ये चीज़। अगर आप कर रहे हो ए कंटेन है सी में, तो ए यूनियन सी का आंसर सी ही आएगा, हमेशा यूनियन का आंसर बड़े वाला सेट ही आएगा, ये बात ध्यान रखना। अब Universal set तो सबसे बड़ा है, तो अगर ए आपका यू में कंटेन होता है हमेशा, पता है ना universal set the boss of all the sets, तो अगर ए यू में कंटेन है तो ए यूनियन यू का जो आंसर है दैट विल बी यू, क्योंकि यूनियन का आंसर जो है वो बड़े वाला सेट आता है। क्लियर है ये चीज़। तो ध्यान रखना, ये आपको आगे बहुत हेल्प करने वाला है कि अगर ए बी में कंटेन है, ए यूनियन बी निकालना है, मीन्स ए बी का सबसेट है अगर, और ए यूनियन बी निकालना है तो आंसर आपका बड़े वाला सेट आएगा, वो है यहाँ पर बी। क्लियर है ये चीज़। ऐसे ही ए यूनियन यू का आंसर है वो यू आया हमारे पास, क्योंकि यू बड़ा है ए यूनियन यू में। चलें आगे, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या है, A union A dash that will be U. ध्यान सुनना, ए क्या है, कंप्लीट सेट, मान लो वन टू थ्री, ठीक है। मैं Universal set ले रही हूँ, that is one two three four. A complement क्या आएगा, ए Complement ये होता है कि यू से सारे एलिमेंट उठा लो जो ए में नहीं है। ए में वन है, टू है, थ्री है, फोर नहीं है, तो ए Complement में क्या आएगा, फोर एलिमेंट। ये हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था। अगर आप किसी सेट की यूनियन उसके Complement के साथ करोगे ना, देखो ध्यान से, पहले ए के सारे एलिमेंट लिख लो वन टू थ्री, फिर एक Complement का एलिमेंट लिख लो फोर, वो आपका दोबारा Universal set देखो यू ही बनेगा। क्लियर है ये चीज़। माइंड में बस ये रखो, किसी सेट की यूनियन अगर उसके Complement के साथ की जाए ना, आपको Universal set ही आंसर मिलेगा, क्योंकि वो बड़ा सेट होता है। ए और ए Complement का नहीं कंपैरिजन देखेंगे, फिर फिर हम देखेंगे ए यूनियन ए Complement हमेशा किसके इक्वल होता है, Universal set की। ये आपको प्रॉपर्टीज हेल्प करने वाली है, इसीलिए मैंने यहाँ डिस्कस की है, ठीक है। ऐसे ही मैं इंटरसेक्शन की प्रॉपर्टीज भी डिस्कस करने वाली हूँ। तो यूनियन क्या होता है, सारे एलिमेंट्स आप ले लो ए यूनियन बी में, जैसे पहले ए के एलिमेंट्स ले लो, फिर बी के एलिमेंट्स लिखो, लेकिन बी के वो एलिमेंट्स नहीं लिखने जो ऑलरेडी मैं यूनियन बी के सेट में लिख चुकी हूँ। मैं प्रॉपर्टीज करी कि अगर ए की यूनियन ए के साथ की जाए सेम सेट आता है, ए की यूनियन एम्प्टी सेट के साथ की जाए तो वापस से ए आता है आपके पास, ए की यूनियन Universal set के साथ की जाए तो यू आएगा, ए की यूनियन आप उसके साथ करो Complement के साथ तो आपके पास यू आएगा। ये सारी हमने प्रॉपर्टीज डिस्कस कर ली हैं। ऐसे हम इंटरसेक्शन की भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि जब हम एग्जाम्पल्स करें हमें प्रॉब्लम ना आए। क्लियर है ये चीज़। इन सारी प्रॉपर्टीज़ को एक पेज पे लिख लेना, बहुत ईजी है, क्योंकि मैंने अलग अलग स्लाइड्स पे लिखा है तो आपको टफ लग रही होगी कि इतनी सारी है, नहीं इतनी सारी नहीं है, ये बहुत ईजी है। है intersection of sets and difference of sets. Last class में क्या पढ़ा था, Union of sets. ये तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्लास में मतलब कल हम इनके क्वेश्चंस करेंगे, तो इनको ध्यान से समझ लो, ठीक है। सबसे पहले आज क्या करना है, intersection of sets. I hope आपको जो मैंने लास्ट क्लास में Union of Sets करवाया आपको क्लियर है, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो पार्ट अच्छे से देख लेना। आज हम कर रहे हैं सेवेंथ पार्ट, वन टू सिक्स पार्ट्स हम set theory के कर चुके हैं, ठीक है। Intersection of set most important और सबसे ईजी, यूनियन से भी ईजी है। कैसे देखो, पहले बताओ यूनियन में हम यू लिखते थे ना, अगर दो सेट की यूनियन निकालनी होती तो क्या लिखते थे, ए यूनियन बी, और अगर इंटरसेक्शन तो ए इंटरसेक्शन का ये साइन होता है, या पे आप यहाँ फिर आप कह सकते हो रिवर्स यू है, ठीक है। ए इंटरसेक्शन बी का ये साइन है, बहुत ईजी है निकालना। ए में एलिमेंट लिए वन टू थ्री, ठीक है, बी में एलिमेंट लिए मैंने टू थ्री फोर, और अगर मुझे ए इंटरसेक्शन बी निकालना है ना, बहुत ईजी है।
वो एलिमेंट लिखते हैं इंटरसेक्शन में जो ए में भी हो और बी में भी हो, मतलब कॉमन एलिमेंट्स लिखने हैं, जो कॉमन नहीं है उनको नहीं लिखना। जैसे यहाँ पर ए और बी में टू और थ्री एलिमेंट है जो ए में भी है और बी में भी है, तो ए इंटरसेक्शन में कौन से एलिमेंट आएंगे, टू और थ्री। क्लियर है ये चीज़? इंटरसेक्शन का मतलब क्या है कि कॉमन एलिमेंट्स लिखने हैं, ऐसे एलिमेंट जो ए में भी हो और बी में भी। जैसे यहाँ पे वन लिखा है ए में, लेकिन बी में तो नहीं है, तो हम वन नहीं लिखेंगे इंटरसेक्शन में। इंटरसेक्शन में सिर्फ और सिर्फ कॉमन एलिमेंट्स आएंगे, इसलिए इंटरसेक्शन में क्या आया, टू कॉमा थ्री। क्लियर है? और एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं। जैसे यहाँ पे ए क्या है, वन टू थ्री फोर, बी क्या है, थ्री फोर फाइव, तो ए इंटरसेक्शन में बी में क्या आएगा, जो दोनों में है, दोनों में क्या है देखो थ्री फोर थ्री फोर, तो इंटरसेक्शन में क्या आएगा, थ्री और फोर आएगा। क्लियर है ये चीज़? इंटरसेक्शन में हमेशा कॉमन एलिमेंट्स आएंगे दोनों सेट के। बहुत ईजी है, यूनियन में तो सारे लेने पड़ते थे हमें, यहाँ पे सिर्फ कॉमन एलिमेंट्स लेने हैं। तो इंटरसेक्शन क्या होता है, is the set of elements which belongs to both A and B. ये उन एलिमेंट्स का सेट है जिसमें ए के भी एलिमेंट हो बी के भी एलिमेंट हो, जो एक ही टाइम पे दोनों सेट में आते हो। क्लियर है ये चीज़? इंटरसेक्शन में कोई डाउट? ये देखो ऐसा क्वेश्चन कैसे आते हैं, if A is this B is this, find A intersection B. Next class में मैं बिल्कुल क्वेश्चंस लेके आने वाली हूँ सिर्फ यूनियन इंटरसेक्शन डिफरेंस के, वो तभी अच्छे से क्लियर होंगे जब आपकी प्रॉपर्टीज और इंटरसेक्शन यूनियन क्लियर होंगी। अब देखो ए और बी दे रखा है, क्या निकालना है, ए इंटरसेक्शन बी, मतलब कॉमन एलिमेंट निकालना है। देखो कौन से ऐसे एलिमेंट हैं जो ए में भी हैं और बी में भी हैं। देखो ये ए बिल्कुल नहीं, ए तो है ही नहीं बी में, बी बिल्कुल है, सी नहीं है, डी है, तो कॉमन एलिमेंट क्या हुआ, बी डी। आप एक सेट के एलिमेंट उठा के चेक कर लो वो दूसरे सेट में है कि नहीं, बस क्लियर है ये चीज़। तो ये इसके कॉमन एलिमेंट क्या है, बी डी, तो ए इंटरसेक्शन में कितने एलिमेंट आए, दो element, that is B and D. ठीक है ना, बहुत इजी इंटरसेक्शन निकालना। नेक्स्ट देखो प्रॉपर्टीज क्या Intersection of sets की, अगर आपको यूनियन क्लियर है ना तो इंटरसेक्शन में कोई दिक्कत नहीं आएगी। पहली प्रॉपर्टी याद है यूनियन की, क्या थी कि ए यूनियन बी करो या फिर बी यूनियन ए, फर्क नहीं पड़ता, सेम आंसर आता है। सिमिलरली आप ए इंटरसेक्शन बी करो या बी इंटरसेक्शन ए, फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि कॉमन एलिमेंट ही तो चाहे चाहिए, चाहे ए एलिमेंट पहले रख लो, ए सेट पहले रख लो, चाहे बी सेट पहले रख लो एलिमेंट। अच्छा एक बात बताओ, ये बात आपको क्लियर होनी चाहिए, चाहे मैं ये सेट में लिख रही हूँ चाहे ये लिख रही हूँ, ये सेम बात है। आप एलिमेंट्स को आगे पीछे लिख सकते हो सेट में, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एलिमेंट तो सेम है ना, ये भी टू थ्री है, ये भी टू थ्री है, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। ए इंटरसेक्शन बी करो या बी इंटरसेक्शन ए, आपके पास सेम एलिमेंट ही आता है। आप एग्जाम्पल से भी क्लियर कर सकते हो। ए क्या है, वन टू, ठीक है, बी मैंने क्या लिया, टू थ्री। आप ए इंटरसेक्शन बी में क्या आएंगे, ए और बी का common element that is two. B intersection A में भी तो यही आएगा कि बी और ए का कॉमन एलिमेंट, तो वो भी क्या आएगा, टू आएगा। क्लियर है ये चीज़? तो ए इंटरसेक्शन बी करो या बी इंटरसेक्शन ए, फर्क नहीं पड़ता, आंसर सेम आता है। ये कॉम्यूटेटिव लॉ है, नाम याद रहता है तो बहुत अच्छी बात है, स्ट्रेस नहीं लेना कि नाम नहीं याद रह रहा, कि नेमिंग नहीं याद रह रही, कॉम्यूटेटिव लॉ है इसका नाम। बस ध्यान रखना, चाहे ए इंटरसेक्शन बी करें चाहे B intersection A, answer same. देखो नेक्स्ट क्या है, एसोसिएटिव लॉ। ये भी बहुत ईजी है। क्या होता है इसमें, वो कहता है अगर तीन सेट्स हैं आपके पास, ए बी और सी, आपको तीनों की इंटरसेक्शन करनी है, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप पहले ए बी की करो फिर सी के साथ करो, या फिर पहले बी सी की कर लो फिर ए के साथ इंटरसेक्शन करो, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये भी एग्जाम्पल से क्लियर कर सकते हैं। ए ले लो वन टू थ्री, बी ले लो टू थ्री और सी ले लो आप थ्री। ठीक है, ध्यान से देखो, पहले ही कह रहे हैं ए इंटरसेक्शन बी करते हैं। ए इंटरसेक्शन बी क्या आने वाला है आपके पास, टू और थ्री, है ना, क्योंकि कॉमन एलिमेंट है। इंटरसेक्शन सी के साथ सी क्या है, थ्री, तो फाइनल इंटरसेक्शन क्या आएगी, थ्री ही आएगी, क्योंकि इन दोनों सेट का कॉमन एलिमेंट क्या है, थ्री है। क्लियर है ये चीज? अब आगे देखो, ए की इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी के साथ, बी इंटरसेक्शन सी क्या आने वाला है, थ्री, क्योंकि इन दोनों में कॉमन एलिमेंट थ्री है। ठीक है, ए में क्या है, वन टू थ्री की इंटरसेक्शन थ्री के साथ, ए की तो कॉमन एलिमेंट है दैट इज थ्री, तो ये भी क्या आ रही है, थ्री आ रही है। तो कोई फर्क नहीं पड़ा, देखो इधर भी थ्री आ रहा है आंसर, इधर भी थ्री आ रहा है, बस आपको कॉमन एलिमेंट डालना है और उसको लिखना है बस। क्लियर है ना ये चीज़? इंटरसेक्शन ऐसे निकालनी है, कोई फर्क नहीं पड़ता तीन सेट में आप पहले किन दो की कर रहे हो, दोनों के आंसर सेम आएंगे। This is the one of the property of the intersection of sets. Next is idempotent law. Name याद रहता है तो कोई बात नहीं, अदरवाइज ये ध्यान रखना अगर किसी सेट की इंटरसेक्शन उसी के साथ करी जाए तो वही सेट आता है। कि ए इंटरसेक्शन है मतलब ए सेट है, मान लो कोई वन टू थ्री, इसमें इसी के कॉमन एलिमेंट ढूंढने अपने साथ ही। दूसरा सेट देखो, यही दोबारा लिख लो, इनके कॉमन एलिमेंट्स तो सारे ही है ना, देखो सेम एलिमेंट है, तो ए इंटरसेक्शन ए में भी वन टू थ्री ही आएगा। मतलब किसी सेट की अगर अपने साथ ही इंटरसेक्शन करे तो भी ए आता है और यूनियन करे तो भी ए आता है। मैं साथ साथ यूनियन का भी कंपैरिजन करवा रही हूँ, मैं ये मान के चल रही हूँ कि आपने यूनियन वाला पार्ट अच्छे से किया। क्लियर है ये चीज़? तो सेम सेट की इंटरसेक्शन जो हो वो वही सेट आंसर आता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके पास आता है क्वेश्चन। क्वेश्चन करते हैं फटाफट से कि अगर यू क्या है, x is a natural number, कि you set है सारे नेचुरल नंबर का, मतलब one two three four. Natural number कहाँ से स्टार्ट होते हैं, वन से, पॉइंट्स वाले डेसिमल वाले नहीं होते। बी में क्या है, टू एक्स, बिल्कुल बी में टू एक्स है मीन्स टू इंटू एक्स है, जिसमें एक्स मेरे पास नेचुरल नंबर है।
है ना, क्योंकि x कहाँ से है, u से है, u में क्या है, नेचुरल नंबर। तो इन्होंने टू एक्स लिखा है, मतलब ये क्या है, टू इंटू एक्स, एक्स कहाँ से है, u से, मतलब नेचुरल नंबर होगा। तो मैं एक एक करके x को वैल्यू देना शुरू करूँ, means two into two into three, ऐसे अप टू सोन, मीन्स इसमें एलिमेंट क्या आ गए, two four six and up to so on. तो बी मेरा सेट बिल्डर फॉर्म में था, मैंने उसे टैबुलर फॉर्म में चेंज कर लिया, ठीक है, बिल्कुल। तो मेरा बी बन चुका है अब two four six eight. Clear है ये चीज़। अब सी देखो, सी में क्या है, टू एक्स प्लस वन, कोई दिक्कत नहीं है। एक्स को पहले क्या डालेंगे, वन, फिर एक्स को क्या डालेंगे, टू, क्योंकि एक्स you से है, you natural number है। एक्स की एक एक करके मैं वैल्यू दूंगी, पहले मैंने वन दी, फिर मैंने टू दी, फिर मैं एक्स को थ्री वैल्यू दे रही हूँ एंड अप टू सोन। तो ये क्या बनेगा, थ्री, ये बनेगा फाइव, ये बनेगा seven and up to so on. Clear है चीज़। इस इन्होंने कहा है कि फाइंड बी इंटरसेक्शन सी, मतलब बी और सी में कॉमन एलिमेंट्स निकालिए। अब ध्यान से देखो, बी में सारे इवन नंबर्स हैं, है ना, और सी में सारे ऑड नंबर है, थ्री फाइव सेवन नाइन इलेवन। क्या कोई इंटरसेक्शन मीन्स क्या कोई कॉमन पॉइंट मिलेगा आपको? बिल्कुल भी नहीं। ये इवन नंबर है, ये ऑड नंबर है, इनमें कुछ कॉमन है ही नहीं, तो बी इंटरसेक्शन एम्प्टी सेट होगा, बी इंटरसेक्शन सी वो क्या आएगा, फाइव। क्लियर है चीज़। कॉमन एलिमेंट नहीं निकल सकता अगर एक सेट में इवन नंबर है, एक सेट में ऑड नंबर है, सेम नंबर कोई आएगा ही नहीं, तो इन दोनों की जो इंटरसेक्शन है वो क्या है, फाइव है, मीन्स एम्प्टी सेट है। ठीक है, तो इंटरसेक्शन निकालने तो इजी है कि कॉमन एलिमेंट्स निकालो, बट हर बार आपको ऐसे एलिमेंट सेट में तो नहीं मिलेंगे, आपको सेट बिल्डर फॉर्म में मिलेगी जिसको आपको टैबुलर फॉर्म में चेंज करना पड़ेगा और यूनियन और इंटरसेक्शन की प्रॉपर्टीज लगानी पड़ेंगी। क्लियर है चीज़। नेक्स्ट देखो, अब ए इंटरसेक्शन दिस, ये करने से पहले मेरी बात ध्यान से सुनो। अगर कोई आपके पास दो सेट्स हैं ए एंड बी, ठीक है, ए जो है अगर बी में कंटेन है तो इसकी इंटरसेक्शन में हमेशा छोटे वाला सेट आएगा। क्या आएगा? हमेशा छोटे वाला सेट। लेकिन अगर एक सेट दूसरे में कंटेन है, उसकी यूनियन में क्या होता था, हमेशा बड़े वाला सेट आता था, मैंने लास्ट क्लास में डिस्कस किया है। लेकिन अगर इंटरसेक्शन कर रहे हो और एक सेट दूसरे में कंटेन है तो इंटरसेक्शन का जो आंसर है ना बच्चे, वो क्या आएगा, हमेशा छोटे वाला सेट आएगा। तो अगर ए बी में कंटेन है तो ए इंटरसेक्शन बी का आंसर आपके पास क्या आने वाला है, ए ही आएगा। ठीक है, अब ध्यान से देखो, अब ए इंटरसेक्शन फाइव है, फाइव हमेशा एक छोटा सेट होता है, ऐसा खाली सेट जिसमें कुछ भी नहीं है वो क्या होगा, हमेशा छोटा सेट होगा। तो इन दोनों की जो इंटरसेक्शन है वो क्या आएगी, फाइव ही आएगा। अच्छा एक बात बताओ, ए में बहुत सारे एलिमेंट है, फाइव बिल्कुल खाली सेट है, मतलब एम्प्टी सेट है, इसमें कुछ कॉमन मिलेगा? एक में एलिमेंट है ही नहीं और एक में बहुत सारे एलिमेंट है। अरे एलिमेंट ही नहीं है तो आप कॉमन एलिमेंट कहाँ से ढूंढोगे? तो इन दोनों की जो इंटरसेक्शन मीन्स कॉमन का एलिमेंट्स का सेट है वो फाइव मीन्स एम्प्टी आने वाला।
क्लियर है ये चीज़? तो ए इंटरसेक्शन फाई जो है वो आपके पास फाई आता है, जबकि ए यूनियन फाई में बड़ा सेट ए ही आता था। I hope आपको यूनियन और इंटरसेक्शन क्लियर है। इनकी प्रॉपर्टीज एक पेज पे लिख लेना, ये मैंने अलग अलग स्लाइड्स पे लिखा है इसलिए आपको लग रहा होगा लेंथी है, बट ऐसा है नहीं, बहुत ईजी है। मैं लास्ट में समअप भी करवा दूंगी, ठीक है। अब आगे देखो ए इंटरसेक्शन यू। अब देखो यू क्या होता है? Universal set, the boss of all the set. अगर ए की इंटरसेक्शन यू में है, अब यू क्या है? बॉस सेट, मतलब ए यू में होगा, है ना, ए सबसेट होगा यू का। और आपको पता है जब इंटरसेक्शन होती है तो छोटे वाला सेट आंसर आता है। यहाँ पे छोटा सेट कौन है? ए है, तो ए इंटरसेक्शन यू क्या आने वाली है? ए आने वाला है। क्लियर है ये चीज़? यूनियन होती है तो बड़ा सेट आंसर आता है अगर एक दूसरे में वो कंटेन है। अगर इंटरसेक्शन हो रही है और वो एक दूसरे में कंटेन है तो आंसर क्या आएगा? छोटा सेट आएगा। Universal set में तो सारे सेट कंटेन होते हैं, ए भी यू में कंटेन होगा, तो जब मैं इनकी इंटरसेक्शन लूंगी तो छोटा सेट ही आंसर आएगा, वो है ए। क्लियर है ये चीज़? नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट, हाँ जी, नेक्स्ट is कि ए की इंटरसेक्शन अगर उसके Complement के साथ की जाए ना, एम्प्टी सेट है, बहुत ईजी है। देखो यू लिया मैंने वन टू थ्री, ठीक है, और ए मैंने कोई सेट लिया वन टू, ठीक है, और ए Complement क्या आएगा फिर? थ्री आएगा ना। ए Complement में वो सारे एलिमेंट्स होते हैं जो ए में ना हो, Universal set से देखने होते हैं कि ए Complement में क्या होंगे। देखो Universal set के वो सारे एलिमेंट जो ए में ना हो, वन आगे नहीं लिख सकते, टू आगे नहीं लिख सकते, बचा क्या? थ्री, तो ए Complement में थ्री आएगा। अब इन दोनों की इंटरसेक्शन देखो, बिल्कुल क्या आएगी? एम्प्टी सेट, दोनों में कुछ कॉमन ही नहीं है। अरे ए Complement में एलिमेंट ही मैंने वो लिए हैं जो ए में ना हो, तो इनमें कॉमन कैसे आएगा? तो हमेशा किसी भी सेट की इंटरसेक्शन उसके Complement सेट के साथ हमेशा क्या होती है? एम्प्टी होती है, कुछ भी उनमें कॉमन नहीं होता। क्लियर है ये चीज़? Next is difference of sets, लेकिन उससे पहले एक बार समअप कर लेते हैं। इंटरसेक्शन क्या होता है? इंटरसेक्शन का मीन्स ये होता है कि आप कॉमन एलिमेंट्स निकाल रहे हो। क्या निकाल रहे हो बच्चे? कॉमन एलिमेंट्स निकाल रहे हो दोनों सेट का। फिर क्या सीखा हमने? सबसे पहले कॉम्यूटेटिव लॉ देखा कि ए इंटरसेक्शन बी करो या फिर बी इंटरसेक्शन ए, दोनों के एलिमेंट सेम आने वाले हैं। सेकेंड चीज एसोसिएटिव, नाम याद होता है कोई बात नहीं, नहीं याद तो भी कोई बात नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, A intersection B intersection C, पहले बी इंटरसेक्शन सी का करो या फिर ए इंटरसेक्शन बी का पेयर करके करो, कोई फर्क नहीं पड़ता आंसर में। थर्ड क्या करा कि अगर ए की इंटरसेक्शन की जाए किसके साथ, ए Complement के साथ अभी करा, वो क्या आएगा, एम्प्टी। ए की इंटरसेक्शन एम्प्टी सेट के साथ की जाए तो वो भी क्या आएगा, एम्प्टी सेट आएगा। ये सारे हमने पढ़े हैं, कोई और भी पढ़ा है, ऐड ऑन किया है, कोई भूल रही हूँ मैं, यूनियन वाला किया है, बस। और एक आइडेम्पोटेंट वाला बिल्कुल लिख देते हैं। अगर किसी सेट की इंटरसेक्शन अपने साथ ही की जाए वही आंसर आता है, किसी सेट की इंटरसेक्शन Universal set के साथ की जाए तो आपके पास सेम सेट आंसर आता है, क्योंकि इंटरसेक्शन में छोटा सेट आता है, Universal set बड़ा होता है सबसे, वो कभी भी इंटरसेक्शन का आंसर नहीं होता। बस यही तो माइंड में रखना है, छोटी छोटी प्रॉपर्टीज क्वेश्चंस करते करते माइंड में बैठ जाएंगी, स्ट्रेस मत लेना, हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। Next is difference of sets. Difference क्या है, बहुत ईजी है, डिफरेंस मींस माइनस, ठीक है। सपोज ए में एलिमेंट है वन टू थ्री, ठीक है, और बी में एलिमेंट है टू थ्री, और मैं आपको कह रही हूँ ए माइनस बी निकालो। बहुत ईजी है, वो कह रहा है ए में जितने बी के एलिमेंट है उसको निकाल दो। बी के एलिमेंट क्या है टू थ्री, तो ए में से वो कह रहा है टू थ्री निकाल दो, तो एलिमेंट क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। क्लियर है ये चीज़? तो ए माइनस बी निकालना इजी है ना, मतलब ए में से बी के एलिमेंट को निकाल दीजिए, आपको ए माइनस बी मिल जाएगा। आगे देखिए क्या कह रहे हैं, देखो ए क्या है यहाँ पे, देखो ए दे रखा है वन टू थ्री फोर, बी क्या दे रखा है टू फोर सेवन नाइन। मुझे ए माइनस बी निकालना है, मतलब ए में से वो एलिमेंट नहीं लिखने जो बी में भी है। अब देखो ए में ऐसा टू और फोर एलिमेंट है जो बी में भी है, तो मैं टू और फोर को नहीं लिखूंगी, सिर्फ वन और थ्री को लिखूंगी, क्योंकि वन और थ्री सिर्फ ए में प्रेजेंट है, बी में नहीं, ठीक है। ए माइनस बी का मतलब ए सेट में से बी के वो सारे एलिमेंट्स निकाल दो जो ए में भी हो, तो वो टू और फोर एलिमेंट था जो ए बी दोनों में था, तो मैंने निकाल दिया, आंसर क्या आया वन थ्री, वो यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। इसमें क्या होता है देखो यहाँ पे लिखा है, देखो the difference of set C and B is a set of elements which are in A but not in B, जो सिर्फ ए में हो। अगर ए में ऐसा कोई एलिमेंट है जो बी में भी प्रेजेंट है, उसको आप ए माइनस बी में नहीं लिखोगे, ठीक है। अब जो मैं कल एग्जाम्पल्स करवाऊंगी, क्वेश्चंस करवाऊंगी, उससे पहले आपको क्या-क्या आना चाहिए मैं बता देती हूँ। आप यूनियन रिवाइज करके रखना, आप इंटरसेक्शन रिवाइज करके रखना, ठीक है, Complement ज़रूर रिवाइज करना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और Difference of sets, ये चार टर्म्स आप रिवाइज करके रखना, तभी आपको नेक्स्ट क्लास के जो एग्जाम्पल्स हैं या क्वेश्चन है समझ आएंगे, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
और आज हम करने वाले हैं क्वेश्चंस यूनियन एंड इंटरसेक्शन के। इतने दिनों से हम पढ़ रहे हैं, टू थ्री क्लासेस इस पे ही थी ना, यूनियन एंड इंटरसेक्शन के ऊपर, Complement के ऊपर। अब इसी के क्वेश्चन कर रहे हैं। And trust me guys, at the end of the class you will realise कि कितना ईजी कंसेप्ट है यूनियन एंड इंटरसेक्शन का। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम फटाफट से स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। बस दो बातों का ध्यान रखना, पहला सेट को कन्वर्ट करना, अगर वो सेट बिल्डर फॉर्म में उसको टैबुलर फॉर्म में आप चेंज कर पाओ, एंड सेकेंड चीज़ आपको यूनियन इंटरसेक्शन Complement ये सारी टर्म्स क्लियर होनी चाहिए। हाँ, थोड़ा बहुत डाउट है इनमें तो मैं आपको जो क्वेश्चंस कराऊंगी वो और जो भी थोड़े बहुत डाउट्स हैं वो भी क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। चलो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। आपको एक सेट दे रखा है ए बी एंड सी, ठीक है। आपको डिस्क्राइब द sets क्या निकालने हैं, A intersection B intersection C, ये सब आपने तीनों पार्ट्स करने हैं इसके।
सबसे पहली चीज, हम ए बी सी को एक एलिमेंट्स की फॉर्म में तो लिख लें। पहले multiple of two, multiple of five, multiple of ten की फॉर्म में दे रखा है, तो टैबुलर फॉर्म में लिख लेते हैं। ए में क्या है, मल्टीपल ऑफ टू, मतलब इसमें टू का टेबल लिखेंगे, that is two, four, six, eight, ten. Clear है चीज। बी में क्या है, multiple of five, means B में मैं फाइव का टेबल लिखूंगी, five, ten, fifteen, twenty, twenty five. C में क्या है, मल्टीपल ऑफ टेन, मीन्स मैं सी में टेन का टेबल लिखूंगी, टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी। क्लियर है चीज। एंड सोन, सारे एलिमेंट्स लिखने की जरूरत नहीं होती। क्लियर है चीज। सबसे पहला स्टेप क्या होता है, अपने सेट को अपने अकॉर्डिंग फॉर्म में चेंज करके लिखो। तो मैंने यहाँ पे ए बी सी को टैबुलर फॉर्म में लिख लिया। नेक्स्ट देखो फर्स्ट पार्ट, फर्स्ट पार्ट है A intersection B intersection C. कोई भी क्वेश्चन हो, सबसे पहले जो ब्रैकेट में दिया होता है ना उसको सॉल्व कर लो। ठीक है, ब्रैकेट में क्या दिया हुआ है, ए इंटरसेक्शन बी, तो मैं क्या निकालूंगी, ए इंटरसेक्शन बी। इंटरसेक्शन का मतलब कॉमन एलिमेंट्स निकाल लो, ऐसे एलिमेंट जो ए सेट में भी हैं और बी सेट में भी हैं। देखते हैं आराम से, ए सेट में क्या है, टू है, और क्या है, फोर, सिक्स, एट, ये बी में नहीं है तो नहीं आएंगे। ए और बी के कॉमन एलिमेंट्स कौन से होंगे, टेन, यहाँ पे भी टेन है, है ना। आप टू का टेबल लिख रहे हो, फाइव का टेबल लिख रहे हो, कौन से एलिमेंट्स ऐसे हैं जो ए में भी आएंगे बी में भी आएंगे, वो होंगे टेन, है ना। और कौन सा होगा ट्वेंटी, और कौन सा होगा थर्टी। इसके अलावा और कोई एलिमेंट नहीं है जो ए बी में कॉमन हो, तो मैं ए बी में लिख देती हूँ टेन, ट्वेंटी, थर्टी। क्लियर है ना चीज। इसमें टू का टेबल आ रहा है, इसमें फाइव का टेबल आ रहा है। फाइव, टेन, फिफ्टीन, ट्वेंटी, फाइव के टेबल में वही नंबर आते हैं, या तो जिसके एंड में फाइव हो या उसके एंड में जीरो हो। अब फाइव जिसके एंड में हो वो इवन नंबर तो नहीं होता, वो टू के टेबल पे नहीं जाता, तो बचे कौन से नंबर, जिसके एंड में जीरो हो। तो ए इंटरसेक्शन बी मतलब वो टू के टेबल में भी जाए, फाइव के टेबल में भी जाए, वो कौन से एलिमेंट्स हैं, टेन, ट्वेंटी, थर्टी। क्लियर है चीज। सिमिलरली देखो ए इंटरसेक्शन बी तो आ गया, अब ब्रैकेट से बाहर निकलते हैं, वो क्या कह रहे हैं, इंटरसेक्शन सी कर देते हैं। इसकी इंटरसेक्शन किसके साथ करेंगे, सी के साथ, बिल्कुल। सी सेट में क्या है, टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, इसमें भी टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, मीन्स बिल्कुल सेम एलिमेंट्स हैं। तो ए इंटरसेक्शन बी की इंटरसेक्शन सी के साथ क्या होगी, टेन, ट्वेंटी, थर्टी, क्योंकि सारे एलिमेंट्स ही कॉमन है तो पूरा का पूरा सेट ही इंटरसेक्शन में आ जाएगा। क्लियर है ये चीज, बहुत इजी है, बहुत ध्यान से देखो। ए इंटरसेक्शन बी निकाला, सी के साथ इंटरसेक्शन निकालने, मतलब सी के साथ कॉमन पॉइंट्स निकालने हैं। सी के भी सारे वही हैं, देखो टेन, ट्वेंटी, थर्टी, ए इंटरसेक्शन में भी टेन, ट्वेंटी, थर्टी है। तो जब मैं इसका सोल्यूशन निकालूंगी तो इसमें पूरा सेट टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी ही आएगा। क्लियर है चीज, जस्ट कॉमन सेंस लगानी है with the definition of set theory.
चलें आगे, ये क्लियर है A intersection B intersection C. चले नेक्स्ट स्टेप पर। नेक्स्ट है A union B intersection C. क्या है? A union B intersection C. ध्यान से समझो, अभी क्लियर नहीं हो रहा तो एक बार आराम से टाइम लगा के देखो। ए क्या है मेरे पास? टू का टेबल, बिल्कुल करेक्ट है, मैंने टू का टेबल लिख लिया, ठीक है। बी मैंने क्या लिखा? फाइव का टेबल लिख दिया, फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी, ठीक है। सी में क्या था? टेन का टेबल लिख दिया, टेन ट्वेंटी। ये मैंने नहीं, ये क्वेश्चन बोल रहा है इसलिए लिखे हैं, ठीक है। वो कह रहे हैं A union B intersection C, और मैंने अभी आपको बताया कि अगर आपके पास कुछ ऐसा सॉल्व करना है पहले ब्रैकेट वाली टर्म निकाल लीजिए, और यहाँ पे ब्रैकेट में क्या है? बी इंटरसेक्शन सी। तो सबसे पहले मैं क्या निकालूंगी? B intersection C. Intersection का मतलब होता है आपको कॉमन एलिमेंट्स निकालने हैं, ठीक है। तो इसमें देखो कॉमन एलिमेंट्स क्या है? फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी, इसमें टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी। देखो टेन टेन दोनों में आ रहा है, ट्वेंटी ट्वेंटी दोनों में आ रहा है, तो कॉमन एलिमेंट्स क्या होंगे? टेन ट्वेंटी थर्टी भी आता है फाइव के टेबल पे लो, फोर्टी भी आता है फाइव के टेबल पे लो, तो यहाँ पर एलिमेंट्स आ गए। तो बी इंटरसेक्शन सी में आएगा टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी। क्लियर है ये चीज? अब वो बोल रहे हैं ए की यूनियन करो बी इंटरसेक्शन सी के साथ, मतलब जो ब्रैकेट वाले सेट्स थे मैंने निकाल लिए, अब इसकी यूनियन करनी है मुझे, किसके साथ करनी है? ए के साथ। ए में कौन से एलिमेंट है? टू फोर सिक्स एट। यूनियन का मतलब होता है सारे एलिमेंट्स लिख दीजिए, लेकिन जो कॉमन एलिमेंट्स हैं उनको छोड़ दीजिए, दोबारा दोबारा नहीं लिखना, बस एक ही बार लिखना है। चलो फिर लिखते हैं। हाँ जी, A union B intersection C, A में क्या है? Two four six eight ten, ten आ गया। देखो एक ही बार लिखूंगी टेन, क्योंकि बी इंटरसेक्शन सी में ऑलरेडी टेन है। फिर इसके बाद क्या आएगा इसमें? Twelve fourteen sixteen eighteen twenty and up to so on. Twenty को भी एक बार लिखना है क्योंकि ट्वेंटी इसमें भी है और ए में भी ट्वेंटी आएगा क्योंकि ए में टू का टेबल है। अप टू सोन इतने सारे एलिमेंट्स लिखने की जरूरत नहीं है। तो A union B intersection C में टू का टेबल ही आएगा। क्लियर है ये चीज़? बहुत इजी है लेकिन कॉमन सेंस के साथ, बिल्कुल इतना टफ नहीं है। लेकिन आपको जैसे टेबल्स टू थ्री ये समझ आने चाहिए कि कौन सा नंबर किस में आ रहा है। जैसे फाइव के टेबल में फाइव वाले भी आते हैं, जीरो वाले भी आते हैं। अगर आप टू के टेबल के साथ इसके इंटरसेक्शन निकाल रहे हो तो सिर्फ जीरो वाले ले पाएंगे ना, क्योंकि जिसके एंड में फाइव है वो तो टू में नहीं जाएगा, तो वो इंटरसेक्शन में कैसे आएगा? इंटरसेक्शन में तो कॉमन एलिमेंट्स आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो सी पार्ट क्या है। सी है ए की इंटरसेक्शन बी यूनियन सी के साथ। ए की इंटरसेक्शन करिए बी यूनियन सी के साथ। पहले बी यूनियन सी निकालेंगे। बी में हमारे पास फिर से वही फाइव टेन फिफ्टीन है और सी में क्या है हमारे पास टेन ट्वेंटी थर्टी। अगर इनकी यूनियन की जाए, यूनियन में तो कॉमन एलिमेंट नहीं देखते, सारे एलिमेंट लिखते हैं। That will be five ten fifteen twenty twenty five thirty, सारे एलिमेंट्स आएंगे, लेकिन टेन को एक ही बार लिखना है, दोनों में है फिर भी एक ही बार लिखना है, that is B union C.
क्लियर है चीज। अब इसकी ए की इंटरसेक्शन करनी है बी यूनियन सी के साथ, मतलब ए फिर ए की इंटरसेक्शन बी यूनियन सी के साथ। ए में क्या है, सारे टू का टेबल है, टू फोर सिक्स एट टेन। अब इसमें और इस सेट में क्या कॉमन आएगा, देखो फाइव तो आ नहीं सकता कॉमन, टेन है, हाँ टू के टेबल पे टेन आता है तो टेन आएगा। टू फोर सिक्स एट इस सेट में तो आ रहा है पर इस सेट में नहीं आ रहा, तो आपको कॉमन एलिमेंट निकालना है, ऐसे एलिमेंट जो टू के टेबल पे भी जा रहे हो और जो किसके इस बी यूनियन सी में भी आ रहे हो, तो वो टेन है, वो ट्वेंटी है, वो thirty and up to so on. तो A intersection B union C ten twenty thirty आ रही है। क्लियर है ये चीज। आपको सेट के कॉमन एलिमेंट्स निकालने हैं, अगर इंटरसेक्शन पूछ रहा है तो कॉमन एलिमेंट्स निकालने हैं, और अगर यूनियन पूछ रहे हैं सारे एलिमेंट्स लिखने हैं, बट जो कॉमन एलिमेंट्स हैं उनको दोबारा दोबारा नहीं लिखना। क्लियर है ये चीज, एक ही बार लिखना है उसको। इंटरसेक्शन में सिर्फ लिखने ही कॉमन एलिमेंट है और यूनियन में लिखने सारे एलिमेंट हैं, बट जो रिपीट हो रहे हैं उसको एक बार। चलें आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यू दे रखा है ए बी सी, क्या निकालना है, ए Complement. क्या निकालना है, ए Complement. कोई दिक्कत नहीं है, निकाल लेंगे ए Complement. कैसे, ए Complement कैसे निकलता है, ए में क्या है देखो one two three four, A complement में वो एलिमेंट आएंगे यू के जो ए में नहीं है। देखो ए में वन टू थ्री फोर है तो ये वाले एलिमेंट में नहीं ले सकती, बचे क्या फाइव सिक्स सेवन एट नाइन, तो ए Complement में एलिमेंट्स आएंगे five six seven eight nine. Clear है ये चीज। सो ए में वन टू थ्री फोर और ए Complement में फाइव सिक्स सेवन एट नाइन ये लिख सकते हो आप। यू के वो एलिमेंट जो ए में ना हो वो ए Complement में आएंगे। सिमिलरली बी में देखो, बी Complement देखते हैं, बी Complement क्या आने वाला है हमारे पास, बी में क्या है टू फोर सिक्स एट, बी में क्या है टू फोर सिक्स एट। मैं जाऊंगी Universal set के पास, तो बी Complement में वो एलिमेंट आएंगे जो बी में ना हो, टू नहीं हो सकता, फोर नहीं, सिक्स नहीं, एट नहीं, बाकी बचे एलिमेंट वन थ्री फाइव सेवन नाइन ये आपके पास किस में आएंगे, बी Complement में। है ना इजी, जस्ट you के एलिमेंट देखने हैं जो बी में ना हो वो बी Complement में आएंगे। नेक्स्ट देखो ए इंटरसेक्शन सी Complement, बहुत इजी, ए इंटरसेक्शन सी मतलब ए और सी के कॉमन एलिमेंट्स देखते हैं, ये रहा ए और ये रहा सी, इनके कॉमन एलिमेंट्स क्या आएंगे देखो, ए का क्या है वन टू थ्री फोर, बी में क्या है मेरे पास, सी में सॉरी क्या है थ्री फोर फाइव सिक्स, इनके कॉमन एलिमेंट क्या है देखो थ्री फोर है ना, तो ए इंटरसेक्शन सी में क्या आया थ्री फोर, पर मुझे ए इंटरसेक्शन सी थोड़ा ना निकालना है, मुझे ए इंटरसेक्शन सी का Complement निकालना है। Complement का मतलब Universal set के पास जाऊंगी, जो इसने एलिमेंट ले रखे उसको छोड़ के जो बचेंगे एलिमेंट उनको लिखूंगी, तो थ्री फोर नहीं लेना, तो वन टू।
5 6 7 8 9 किस में आएंगे? A intersection C complement. Clear है ये चीज? बहुत ही इजी है। अगर आपको कभी भी Complement निकालना है पहले वो सेट निकाल लीजिए, Universal set पे जाइए, जो सेट में एलिमेंट है उसको छोड़ के बाकी बचे एलिमेंट लिखिए, वो आपको Complement देगा। नेक्स्ट देखो ए यूनियन बी का Complement कैसे निकालूंगे, देखो ध्यान से देखना। ए यूनियन बी, पहले तो ए यूनियन बी निकालते हैं। ए क्या है मेरे पास, ये रहा 1 2 3 4, बी क्या है 2 4 6 8। यूनियन में सारे एलिमेंट आते हैं, रिपीट नहीं होते, तो 1 2 3 4 6 8, ये देखो इसमें 1 और 2, सॉरी 2 रिपीट हो रहा था और 4, बाकी तो वही है 1 2 3 4 6 8। यूनियन में सारे एलिमेंट लिखने हैं, रिपीट नहीं करने, ठीक है। पहले मैंने ए के देखो सारे एलिमेंट लिख लिए 1 2 3 4, बी में 2 आ रहा था वो ऑलरेडी आ चुके, नहीं लिखूंगी, 4 आ रहा था वो नहीं लिखूंगी, 6 और 8 मैंने लिख दिए। अब मुझे क्या चाहिए, ए यूनियन बी का Complement. Complement के लिए हमेशा Universal set के पास जाइए और देखिए Universal set में इनके अलावा कौन से एलिमेंट पड़े हैं। 1 2 3 4 6 8 हो गया, तो बचा 5 7 और 9, तो इसमें कौन से एलिमेंट आएंगे, 5 7 9। क्लियर है ये चीज? तो अगर आपको किसी का Complement चाहिए वो सेट निकालिए और Universal set में जाकर उन एलिमेंट्स को छोड़ के बाकी बचे एलिमेंट लिखिए, ठीक है। नेक्स्ट देखो ए Complement का Complement, ए Complement का Complement मैंने करवाया हुआ है, ये ए सेट ही वापस आता है तो आप ए सेट ही लिखोगे। किसी सेट का दो बार Complement करो वही सेट वापस आता है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या है, बी माइनस सी Complement. बिल्कुल लास्ट क्लास में बी माइनस सी करवाया मैंने, पहले बी माइनस सी तो निकाल लें फिर उसका Complement निकालेंगे। बी क्या है देखो 2 4 6 8, सी क्या है 3 4 5 6। बी में से सी के एलिमेंट को माइनस कर दो, बी में 2 है, सी में क्या है 4, बट वो सी में भी है तो कैंसिल कर दो, 6 सी में भी है कैंसिल कर दो, 8 सी में नहीं है तो कैंसिल नहीं होगा। बी में जितने भी ऐसे एलिमेंट है जो सी में भी प्रेजेंट है उनको माइनस कर दो, that will be 2 and 8। So B minus C कितना आया, 2 एंड 8 आ गया। क्लियर है चीज? हमें तो इसका Complement निकालना है, बी माइनस सी का क्या निकालना है, Complement. तो चलते हैं Universal set के पास, उसमें से 2 8 नहीं लिखेंगे, बाकी एलिमेंट लिख देंगे। 1 3 4 5 6 7 9 is the answer for the B minus C complement. Clear है ये चीज? I hope आपको क्लियर है। ये क्वेश्चंस बहुत इजी हैं, बहुत ज्यादा। क्वेश्चन इज वेरीफाई that, बहुत इजी होते हैं इस तरह के क्वेश्चन। इसमें क्या होता है, आप लेफ्ट हैंड साइड का अलग से सोल्यूशन निकालोगे, राइट हैंड साइड को अलग से सॉल्व करोगे, फिर एंड में देखोगे कि दोनों के आंसर सेम आ रहे हैं, उससे आपका वेरीफाई हो जाएगा, ठीक है। जैसे हम लोअर क्लासेस में भी करते आए हैं। देखो कैसे ए इंटरसेक्शन बी का Complement निकालना है, उससे पहले
Complement से पहले आप क्या करोगे, ए इंटरसेक्शन बी निकालोगे, मतलब ऐसे एलिमेंट्स लिखोगे सेट में जो ए और बी दोनों में है। ए में क्या है 2 3 4 5 6 और इसमें क्या है 3 6 7 8। तो मुझे जो कॉमन एलिमेंट दिख रहे हैं वो 3 और 6 दिख रहे हैं, है ना, और तो कोई एलिमेंट नहीं है कॉमन, तो 3 और 6 आ गए इंटरसेक्शन बी में। मुझे चाहिए ए इंटरसेक्शन बी का Complement. Complement के लिए मुझे कहाँ जाना पड़ता है, Universal set के पास। Universal set में देखो क्या है, 1 से लेके 8 तक एलिमेंट्स हैं। Universal set में जाके मैं वो एलिमेंट नहीं लिखूंगी जो ए इंटरसेक्शन बी में ऑलरेडी है, वो है 3 6। तो बचे कौन से एलिमेंट, 1 2 4 5 7 एंड 8। क्लियर है ये चीज? तो मेरे पास जो लेफ्ट हैंड साइड आ चुका है that is, वो क्या आ चुका है ए इंटरसेक्शन बी का Complement लेफ्ट हैंड साइड में, that is 1 2 4 5 7 8। अब हम करेंगे right hand side. Right hand side क्या है, A complement union B complement. बच्चे यूनियन तो मैं तब निकालूंगी, पहले मैं ए Complement और बी Complement ही निकालूं, ठीक है। तो ए क्या है मेरे पास 2 3 4 5 6। मुझे कहाँ जाना है, ए Complement के पास। Complement के लिए हमें Universal set के पास जाना है, हमें Universal set ही Complement देता है। तो ए में क्या है 2 3 4 5 6, तो ए Complement में क्या आएगा 1 7 8। वो एलिमेंट्स जो ए में नहीं है Universal set में से वो Complement में आएंगे। क्लियर है? हाँ जी, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या चाहिए, बी Complement. बी Complement देखो क्या है, बी में क्या है 3 6 7 8। फिर हम Complement के लिए किसके पास जाएंगे, Universal set के पास। तो क्या आएंगे हमारे पास, देखो 3 6 7 8 को छोड़ के जितने भी Universal set में एलिमेंट है वो लिख लेंगे। तो 1 2 4 5 6 7 नहीं लिखना, 8 नहीं लिखना, तो बचे क्या 1 2 4 5। क्लियर है ये चीज? मुझे इनकी क्या चाहिए, यूनियन। यूनियन में क्या लिखेंगे, A complement union B complement. बहुत इजी है, यूनियन में सारे एलिमेंट्स लिखते हैं बट जो रिपीट हो रहा है उसको एक बार। पहले ए Complement के सारे एलिमेंट्स लिख देते हैं 1 7 8। अब बी Complement के सारे एलिमेंट्स लिखते हैं, 1 तो आ चुके हैं, नहीं लिखेंगे, 2 लिखेंगे, बिल्कुल 4 लिखेंगे और 5 भी लिखेंगे। तो देखो 1 7 8 2 4 5, यहाँ पे भी देखो 1 7 8 2 4 5, एलिमेंट्स बिल्कुल सेम है। हाँ आगे पीछे लिखे हुए हैं मैं मानती हूँ, बट ये एलिमेंट सेम होते हैं, सेट में फर्क नहीं पड़ता ऑर्डर से कि एलिमेंट कहाँ लिखा हुआ है। क्लियर है ये चीज? तो A intersection B complement A complement union B complement के इक्वल होता है। मैंने वेरीफाई कर दिया, हेंस वेरीफाइड या फिर हेंस प्रूव्ड। क्लियर है ये चीज? बहुत ईजी है। लेफ्ट हैंड साइड को अलग कंसिडर करके सॉल्व करो, राइट हैंड साइड को अलग, और दोनों के आंसर्स को सेम दिखा दो। चलिए आगे नेक्स्ट देखो, question is if A is this, B and C is this, universal set दिया हुआ है, वेरीफाई करना है ये हमें।
करें स्टार्ट। सबसे पहले ध्यान से देखो, वेरीफाई का मतलब लेफ्ट हैंड साइड अलग सॉल्व करेंगे, राइट हैंड साइड अलग, और दोनों के आंसर सेम आएंगे, वेरीफाई हो जाएगा। चलो फिर करते हैं start. Left hand A union B intersection C, तो सबसे पहले जो ब्रैकेट में लिखा है उसे सॉल्व करो। क्या लिखा है? बी इंटरसेक्शन सी, मतलब मैं क्या निकालने वाली हूँ? बी की इंटरसेक्शन सी के साथ, मतलब बी और सी के कॉमन पॉइंट्स। देखते हैं बी में क्या है, one two three four five seven, six में क्या है, टू सिक्स सेवन टेन। हमेशा इंटरसेक्शन के लिए सबसे पहले छोटा सेट चेक करना शुरू करते हैं। देखो छोटा कौन है बी और सी में? सी है। सी के एलिमेंट चेक कर लेते हैं ना बी में है कि नहीं, क्योंकि वो छोटा सेट है, कॉमन एलिमेंट्स जल्दी मिल जाएंगे। तो सी में टू है, बी में है, ठीक है जी, अगर दोनों में है तो इंटरसेक्शन में आ जाएगा। सिक्स है, बी में भी है सी में भी है, दोनों में है तो इंटरसेक्शन में आ जाएगा। सेवन बी और सी दोनों में है तो इंटरसेक्शन में है तो दोनों में आ जाएगा। टेन नहीं है तो टू सिक्स सेवन ही आएगा। हमेशा छोटे एलिमेंट सेट को उठा लो और उसके एलिमेंट्स को चेक कर लो वो बड़े सेट में है कि नहीं, जल्दी से इंटरसेक्शन मिल जाएगी। तो बी इंटरसेक्शन सी में मेरे पास क्या आया, टू सिक्स एंड सेवन। क्लियर है चीज। अब मुझे क्या चाहिए, A union B intersection C, मतलब ए सेट के साथ ये जो मैंने बी इंटरसेक्शन सी करके निकाला है, इस सेट की मैं क्या कर दूं, यूनियन कर दूं। यूनियन में क्या करते हैं, पहले ए सेट के सारे एलिमेंट्स लिख लीजिए। ए सेट में क्या है, टू फोर सिक्स एट टेन। फिर सी बी इंटरसेक्शन सी के वो एलिमेंट्स लिख लीजिए जो पहले हम नहीं लिखा, किस में नहीं लिखे हमने, यूनियन में नहीं लिखा। देखो टू है, टू आ चुके हैं, नहीं लिखेंगे। सिक्स है, वो भी आ चुके, नहीं लिखेंगे। सेवन बचा है, वो हम लिख देंगे। यूनियन में पहले सेट के सारे एलिमेंट्स लिख लो और जो सेकंड सेट है जिसके साथ यूनियन करनी है उसके वो एलिमेंट्स लिख लीजिए जो रिपीट ना हो, मतलब जो एक बार आ चुके हैं उन्हें दोबारा नहीं लिखना। क्लियर है चीज। तो हमारे पास जो लेफ्ट हैंड साइड के एलिमेंट्स हैं वो आए हैं two four six eight ten seven. मैं लिख देती हूँ इसको two four six seven eight ten, ये हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड का सेट है। अब हम राइट हैंड साइड का सेट निकालेंगे और ये दिखा देंगे कि दोनों के सेट और एलिमेंट सेम आ रहे हैं। चलो करते हैं फिर। अब ए यूनियन बी की इंटरसेक्शन किसके साथ चाहिए, ए यूनियन सी के साथ। सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व करते हैं, मतलब सबसे पहले क्या निकालूंगी मैं, ए यूनियन बी। ठीक है, निकाल लेते हैं। ए में क्या है मेरे पास, two four six eight ten, B में क्या है, one two three four five six seven. मतलब मुझे पहले क्या निकालना है, यूनियन। तो ए यूनियन बी में क्या निकलेगा, पहले ए के सारे एलिमेंट्स लिख लो, two four six eight ten. फिर मुझे बी के वो एलिमेंट्स लिखने हैं जो बच गए हैं, जो मैंने ऑलरेडी नहीं लिखे इसमें। जैसे देखो वन है बी में, नहीं लिखा अभी तक, टू लिख चुकी हूँ। फिर बी में थ्री है, नहीं लिखा, वो लिख देती हूँ। फोर है, फोर मैं लिख चुकी हूँ, नहीं लिखूंगी, तो क्या बचा, फाइव एंड सेवन। क्लियर है ये चीज। आगे देखो ए यूनियन सी, तो सबसे पहले ए के सारे एलिमेंट लिख लो, two four six eight ten. Clear है चीज। अब क्या लिखेंगे, सी के वो एलिमेंट्स जो इसमें नहीं आए। सी में आ चुके हैं टू लिख चुके हैं, सिक्स लिख चुके हैं, सेवन नहीं लिखा, वो यहाँ पर हम लिख देते।
क्लियर है चीज? यूनियन तो बहुत ईजी है, पहले एलिमेंट लिख दीजिए, मतलब जैसे मान लो आपने ए यूनियन बी करना है तो ए के सारे एलिमेंट्स लिख दीजिए, फिर बी में चेक कर लीजिए जो नहीं आया यूनियन के सेट में अभी वो बचे हुए एलिमेंट्स भी आप लिख दीजिए, जो सेम है उसको रिपीट नहीं करना। क्लियर है ये चीज? अब आगे देखते हैं, मुझे चाहिए इन दोनों सेट की इंटरसेक्शन, मतलब ऐसे एलिमेंट जो इस सेट में भी आ रहे हैं और इस सेट में भी आ रहे हैं। देखो कौन से है वो एलिमेंट, टू आ रहा है दोनों में, लिख देते हैं इंटरसेक्शन में टू, दोनों में फोर आ रहा है लिख देते हैं, दोनों में सिक्स आ रहा है इंटरसेक्शन में सिक्स लिख देते हैं, और दोनों में एट भी आ रहा है तो एट भी लिख देते हैं इंटरसेक्शन में। और क्या आ रहा है दोनों में, वन नहीं आ रहा, दोनों में नहीं आएगा इंटरसेक्शन में, थ्री भी नहीं आ रहा, फाइव भी नहीं आ रहा, सेवन आ रहा है। तो ये आपके पास क्या बन गया, two four six eight ten, seven भी दोनों में आ रहा है तो सेवन भी आएगा। क्लियर है ये चीज? ऐसे एलिमेंट्स जो दोनों सेट में कॉमन है वो मैंने लिख दिए। देखो आप लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड के सेट सेम आ रहे हैं, इसका मतलब ये मेरा वेरीफाइड हो गया, हेंस प्रूव्ड। क्लियर है चीज? तो अगर आपको ये क्वेश्चन एग्जाम में मिल जाता है फिर तो फ्री के मार्क्स है, लिटरली बता रही हूँ, इतना इजी है ना ये, फ्री के मार्क्स हैं। यूनियन, इंटरसेक्शन और Difference of sets आपको आना चाहिए, जो मैंने आपको बिल्कुल इंडिविजुअल क्लासेस में भी पहले एक यूनियन की क्लास ली, फिर मैंने इंटरसेक्शन एंड डिफरेंस की क्लास ली और आज इसके क्वेश्चंस करवा दिए। ठीक है, नेक्स्ट क्लास के अंदर अब आपकी जो थ्योरम्स है ना, आप कहोगे वो क्वेश्चन से भी ईजी है। जो बच्चे थ्योरम से डरते हैं ना, तो वो नेक्स्ट क्लास ज़रूर देखना, आपको बहुत ईजी लगने वाला है। अब क्या करेंगे हम, सेट्स को प्रूफ तो करेंगे, जैसे ए माइनस बी सी है, विदाउट यूजिंग द, आपको नंबर्स या मतलब कोई सेट नहीं दिया होगा, आपको यूज करना है। मान लो ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट प्रूफ करेंगे, A complement union B complement, De Morgan's law, ये सारी चीजें हम प्रूफ करेंगे without using any set number, tabular form नहीं, सेट्स की थ्योरम की फॉर्म में करेंगे and you love it. Literally बता रही हूँ आपको, थ्योरम्स ना क्वेश्चन से भी ईजी लगने वाले हैं। ठीक है, set theory का पार्ट नाइन, बस टू और थ्री पार्ट्स और आने set theory के, and set theory will be complete, done हो जाएगी set theory हमारी। और देखेंगे नेक्स्ट चैप्टर कौन सा करना है। तो सबसे पहले जो आज हम पढ़ने वाले हैं, coming back to our topic, that is De Morgan's law, most important और बहुत ईजी भी है, और इसकी थ्योरम बाय गॉड बहुत ईजी है। ठीक है, लेकिन आपको ध्यान से समझना है, साइड पे रख दो पेन कॉपीज बिल्कुल, और ध्यान से समझो मैं क्या बता रही हूँ। ठीक है, मे भी हो सकता है स्टार्टिंग में आपको लगे कि नंबर्स नहीं है, सेट तो हमने पहले ऐसे किए ही नहीं है, पर एक बार ध्यान से समझ लो स्क्रीन पे, उसको एक क्या पता एक दो बार और देखना पड़े, बट आपको ये क्लियर हो जाएगी DE-MORGAN'S LAW बहुत अच्छे से। ध्यान से समझना इसको, बहुत ईजी है। देखो पहले देख लेते हैं DE-MORGAN'S LAW का प्रूफ भी करेंगे, स्टेटमेंट भी करेंगे, कई बार एग्जाम में डायरेक्ट पूछ देते हैं, पूछ लेते हैं कि DE-MORGAN'S LAW क्या है, आपको स्टेटमेंट भी लिखनी होती है, प्रूफ भी लिखना होता है, नहीं तो कई बार रिजल्ट दे के पूछ लेते हैं कि इसको प्रूफ करो। ठीक है, तो हम स्टार्ट कर रहे हैं फटाफट से। इसका रिजल्ट क्या है, बहुत ईजी है। वो कहते हैं कि अगर दो सेट की यूनियन का कॉम्प्लीमेंट लिया जाए, जैसे देखो ए यूनियन बी का होल कॉम्प्लीमेंट, तो जब कॉम्प्लीमेंट दोगे आप, ए का कॉम्प्लीमेंट बी को भी कॉम्प्लीमेंट मिलेगा, बट जो ये यूनियन है that will be change into intersection, ये कहा था DE-MORGAN'S ने।
आगे देखो, ए इंटरसेक्शन बी का अगर होल कॉम्प्लीमेंट ले, ए को भी कॉम्प्लीमेंट मिलेगा, बी को भी कॉम्प्लीमेंट मिलेगा, बट ये इंटरसेक्शन किस में चेंज हो जाएगी, यूनियन में। बताओ इसमें क्या बात है, ये तो बहुत ईजी है कि कोई भी होल ब्रैकेट के ऊपर अगर कॉम्प्लीमेंट है, इंडिविजुअली ए को भी मिलेगा कॉम्प्लीमेंट, बी को भी मिलेगा, बट जो यूनियन है बाहर कॉम्प्लीमेंट है तो यूनियन किस में चेंज हो जाएगी, इंटरसेक्शन में। और अगर किसी ब्रैकेट में आपके पास क्या है, इंटरसेक्शन है और बाहर होल में कॉम्प्लीमेंट है, तो इंटरसेक्शन किस में चेंज हो जाएगी, यूनियन में। ये किसने बताया था, DE-MORGAN'S LAW में बताया था। किसने, DE-MORGAN'S ने। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं, इसका हमने प्रूफ करना है कि सबसे पहले हम ये प्रूफ करेंगे कि ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट इक्वल होता है A complement intersection B complement के, ठीक है। सबसे पहली चीज, अगर मुझे इन दो सेट्स को, ये दो सेट है ना, ए यूनियन बी एक कंबाइंड सेट है और A complement intersection B complement एक कंबाइंड सेट है। अगर मुझे लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड के इक्वल करना है, देखो कोई सेट्स तो है नहीं कि मैं लेफ्ट हैंड साइड को अलग से सॉल्व कर लूँ, राइट हैंड साइड को अलग से सॉल्व कर लूँ और दोनों को सेम दिखा दूँ। मेरे पास कोई एलिमेंट्स नहीं है, कोई सेट नहीं है, मुझे थ्योरम फॉर्म में करना है। तो अगर थ्योरम फॉर्म में मुझे इन दोनों को इक्वल दिखाना है, मैं टू स्टेप्स में दिखा सकती हूँ। फर्स्ट स्टेप, मैं ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट को सबसेट प्रूफ करूंगी इसका, और सेकेंड स्टेप में इसको सबसेट प्रूफ करूंगी फर्स्ट वाले का, ठीक है। क्लियर है ये चीज़। तो अगर आपको दो साइड्स मीन्स दो सेट्स को इक्वल दिखाना है, फर्स्ट वाले को सेकंड का सबसेट प्रूफ कर दो एंड सेकंड वाले को फर्स्ट का सबसेट प्रूफ कर दो। अगर कोई दो सेट एक दूसरे के सबसेट्स होते हैं तो वो दोनों सेट इक्वल हो जाते हैं। क्लियर है ये चीज़। तो अगर मुझे इसमें लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड के इक्वल करना है तो मैं एक दूसरे का इन्हें क्या दिखा दूंगी, सबसेट दिखा दूंगी, ठीक है। क्लियर है ये चीज़। तो पहले मैंने ए यूनियन बी को मैं सबसेट दिखाऊंगी एंड सेकेंडली मैं A complement intersection B complement को सबसेट दिखाऊंगी, ठीक है। तो सबसे पहले किसको दिखाना है, देखो ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट को सबसेट दिखाऊंगी A complement intersection B complement को। It is like a game अगर आपको कंसेप्ट क्लियर है, ठीक है। अगर आपको एक सेट को दूसरे का सबसेट दिखाना है, फर्स्ट सेट से एक एलिमेंट उठा लीजिए, let x belongs to A union B complement. मैं प्रूफ करते करते ये प्रूफ कर दूंगी कि x इसमें चला गया जो मैंने इस सेट से एलिमेंट उठाया था, तो ये प्रूफ हो जाएगा ये इसका सबसेट है। मे बी आपको ये थोड़ा सा अजीब लग रहा हो, हार्ड लग रहा हो, बट आप इसको एक दो बार रिपीट पे थ्योरम देख लेना, लिटरली बता रही हूँ बहुत ईजी थ्योरम है, अच्छे से क्लियर हो जाएगी, लेकिन इसको छोड़ना नहीं, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए देखो यहाँ से x किस में है, A यूनियन B के कॉम्प्लीमेंट में। अगर कोई एलिमेंट किसी सेट के कॉम्प्लीमेंट में है तो वो उस सेट में नहीं होता, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट का ही मतलब ये होता है कि Universal set से उस एलिमेंट को उठा के लाओ जो उस सेट में, मतलब ए यूनियन बी में नहीं है। तो अगर x A यूनियन बी के कॉम्प्लीमेंट में है, मतलब x A यूनियन बी में नहीं होगा।
क्लियर है ये चीज़? अब ध्यान से एक बात और सुनो, अगर कोई एलिमेंट किसी दो सेट के यूनियन में नहीं है, मतलब वो किसी भी ना ए सेट में होगी ना बी सेट में, क्यों? क्योंकि यूनियन में तो सारे एलिमेंट्स आ जाते हैं। अगर या वो ए में होता या बी में होता तो यूनियन में तो पक्का आ जाता ना। तो अगर वो यूनियन में नहीं जा रहा, इसका मतलब एक्स ए में भी नहीं जा रहा होगा एंड एक्स बी में भी नहीं जा रहा होगा, क्योंकि अगर एक में भी होता ना, यूनियन बहुत अच्छा है, वो सारे एलिमेंट्स रखता है बट रिपीट वालों को एक बार लिखता है, बट ये यूनियन में आ ही नहीं रहा, इसका मतलब ना ही ये ए में है और ना ही बी में। क्लियर है ये चीज़? चलें आगे। अगर एक्स ए में नहीं है तो किसमें होगा? एक्स ए Complement में होगा, तो लिख देते हैं एक्स ए Complement में। अगर एक्स बी में नहीं है तो एक्स कहाँ होगा? बी Complement में। ध्यान से सुनो, जो एलिमेंट Complement में होता है वो सेट में खुद नहीं होता, ठीक है, और जो सेट में नहीं होता वो Complement में होता है, किसी एक में तो होगा। ध्यान से सुनो, अगर कोई एलिमेंट वाई है, अगर वो ए में है तो ए Complement में नहीं होगा, लेकिन अगर वो ए Complement में है तो ए में नहीं होगा। कोई सेट में मान लो कोई एलिमेंट है, या तो वो सेट में होता है या उसके Complement में होता है। यहाँ पे हमने कहा कि वो सेट में नहीं है तो फिर Complement में होगा, इसका मतलब एक्स ए Complement में भी है और एक्स बी Complement में भी है। अब देखो एक्स ए Complement में भी है, बी Complement में भी है, तो इंटरसेक्शन में भी तो जाएगा, क्योंकि इंटरसेक्शन में वो एलिमेंट्स आते हैं जो कॉमन एलिमेंट्स हो। तो अगर एक्स ए Complement में भी है, बी Complement में भी है, मतलब ये ए Complement और बी Complement का कॉमन एलिमेंट है, तो X A complement intersection B complement में भी जाएगा। तो एलिमेंट कहाँ से उठाया था? ए यूनियन बी Complement में से। चला कहाँ गया? A complement intersection B complement में, मतलब ये A union B complement is a subset of A complement intersection B complement. क्या मुश्किल है बताओ, क्या है इसमें मुश्किल? मुझे नहीं समझ आता बच्चे थ्योरम से क्यों डरते हैं। ये बहुत इजी होती है थ्योरम, कोई नंबर नहीं देखने, जस्ट जितना आपने यूनियन इंटरसेक्शन Complement में समझा है वो अप्लाई करते जाना है। क्लियर है ये चीज़? ये एक सबसेट शो कर दिया मैंने। इन दोनों को इक्वल प्रूफ करने के लिए ये दो पार्ट प्रूफ करने थे, इसमें से ये पार्ट मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ। नाउ अब मैं कौन सा करने वाली हूँ? सेकेंड पार्ट। करें स्टार्ट। ध्यान से देखो, समझो ध्यान से। अगर आप इसको ध्यान से समझोगे आपको धीरे धीरे चीज़ें समझ आने लगेंगी, पर ये इंपॉर्टेंट है, इसको छोड़ना नहीं। ध्यान से देखो, अब मुझे इसको इसका सबसेट दिखाना है। देखो पहले मैंने, मैंने लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड का सबसेट दिखाया, अब मैं राइट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड का सबसेट दिखाऊंगी। अगर एक दूसरे के सबसेट हो जाते हैं ना तो left hand side right hand side के इक्वल आ जाती है। क्लियर है ये चीज़? तो अब मैं राइट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड का सबसेट दिखा रही हूँ, ध्यान से देखना। अब मैं एक्स एलिमेंट लूंगी, जिसको सबसेट दिखाना है वहां से एलिमेंट लेते हैं। हाँ जी, एक्स कहाँ से है? A complement intersection B complement में, जिसको जिसका सबसेट दिखाना होता है वहीं से हम एलिमेंट लेते हैं। तो मैंने एक्स कहाँ से लिया? A complement intersection B complement से। क्लियर है ये चीज़? अब मैंने यहाँ से एक्स ले लिया। अगर एक्स किसी के इंटरसेक्शन में जा रहा है, मतलब ये कॉमन एलिमेंट है, तो एक्स ए Complement में भी जाएगा एंड एक्स
बी Complement में भी जाएगा। अगर कोई एलिमेंट किसी दो सेट के इंटरसेक्शन में जा रहा है, मतलब वो कॉमन एलिमेंट है, तो एक्स ए Complement में भी जाएगा और एक्स बी Complement में भी जाएगा। क्लियर है ये चीज? अब एक्स ए Complement में जा रहा है, बी Complement में भी जा रहा है, मतलब एक्स ए में नहीं जाएगा एंड एक्स बी में नहीं जाएगा। मैंने अभी बताया था, या कोई एलिमेंट किसी सेट के Complement में हो सकता है या सेट में खुद हो सकता है। अब ये Complement में है मतलब सेट में नहीं होगा। एक्स ना ही ए में है और ना ही बी में है। कोई एलिमेंट ना ए में है ना बी में है तो वो यूनियन में भी नहीं जाएगा, है ना। कोई ऐसा एलिमेंट है जो ए में भी ना हो और बी में भी ना हो, यूनियन में जाए, हो ही नहीं सकता। यूनियन में तो सारे एलिमेंट्स आते हैं, ठीक है। रिपीट वाले एक बार लिखते हैं, तो ए यूनियन बी में भी नहीं है। अब एक्स अगर ए यूनियन बी में नहीं है तो एक्स ए यूनियन बी के Complement में होगा। अभी मैंने बताया कि अगर कोई एलिमेंट किसी सेट में नहीं होता तो उसके Complement में होता है, और अगर कोई एलिमेंट Complement में नहीं होता तो वो सेट में होता है। एक जगह तो एलिमेंट पक्का होता है। अब इसने कहा सेट में नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं कहाँ लेगी, Complement में लेगी। यहाँ से एलिमेंट लिया था, पहुंच कहाँ गया, यहाँ पे। It means this is a subset of this. Clear है चीज? तो मैंने स्टेप वन भी प्रूफ कर दिया, स्टेप टू भी प्रूफ कर दिया। It means this is a subset of this and this is also a subset of this. इसका मतलब ये दोनों सेट्स इक्वल है। क्लियर है ये चीज? बहुत ईजी होते हैं थ्योरम्स प्रूफ करना, बट द थिंग इज अगर आपको लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड के इक्वल दिखाना है, left hand side should be a subset of right hand side and right hand side should be a subset of left hand side. ये आपको दो पार्ट्स में सॉल्व करना होता है। क्लियर है ये चीज? देखो सेकंड पार्ट में सॉल्व कर रही हूँ, देखो B part, first A part clear हो गया ना इसका। देखो मैंने ए पार्ट को क्लियर कर दिया कि ये दोनों सेट्स इक्वल है, ठीक है। बी पार्ट देखो, बी पार्ट को शो करना है कि ए इंटरसेक्शन बी का Complement किसके इक्वल है, A complement union B complement. इन दो सेट्स को इक्वल प्रूफ करने के लिए फर्स्ट मैं प्रूफ करूंगी कि ए इंटरसेक्शन बी का complement is a subset of this, left hand side should be a subset of right hand side. और सेकंड पार्ट में ये शो करूंगी right hand side should be a subset of left hand side. Clear है चीज? अगर आपको विदाउट एलिमेंट्स प्रूफ करने होते हैं दो सेट्स को इक्वल, लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड के इक्वल, पहले लेफ्ट वाले को राइट का सबसेट प्रूफ कर दो, राइट वाले को लेफ्ट का सबसेट प्रूफ कर दो, दोनों सेट्स इक्वल आ जाते हैं। क्लियर है चीज? तो करते हैं, करते हैं प्रूफ। अब आप साथ साथ ध्यान से समझना है कि मैं कौन सी कौन सी प्रॉपर्टी कैसे लगा रही हूँ। जैसे देखो ए इंटरसेक्शन बी का Complement मुझे दिखाना है A complement union B complement में, जिसको सबसेट दिखाना है वहां से एलिमेंट ले लो। Let x belongs to A intersection B complement. हाँ जी, इसका मतलब एक्स ए इंटरसेक्शन बी में नहीं है। अगर कोई एलिमेंट किसी के Complement में है तो उस सेट में नहीं होता। तो अगर एक्स ए इंटरसेक्शन बी के Complement में है तो एक्स ए इंटरसेक्शन बी में नहीं होगा। मतलब एक्स या फिर ए में नहीं है या फिर बी में नहीं है, इन दोनों में से एक सेट में नहीं है। क्योंकि अगर दोनों में होता तो इंटरसेक्शन में आता, अगर दोनों में होता तो वो कॉमन एलिमेंट होता और इंटरसेक्शन में आता। तो अगर वो इंटरसेक्शन में नहीं आ रहा, it means या तो वो ए में नहीं है या फिर बी में नहीं है। क्लियर है ये चीज़? अब देखो एक्स ए में नहीं है मतलब एक्स कहाँ होगा, ए कॉम्प्लीमेंट में होगा। एक्स बी में नहीं है मतलब एक्स कहाँ होगा, बी कॉम्प्लीमेंट में होगा। ठीक है ना। It's like कि घर में दो रूम है, अगर बच्चा एक रूम में नहीं है तो कहाँ होगा, सेकंड रूम में होगा। तो सिमिलरली अगर एक्स ए में नहीं है तो कहाँ होगा, ए कॉम्प्लीमेंट होगा। क्लियर है चीज़? अगर ए कॉम्प्लीमेंट में नहीं है तो कहाँ होगा, ए में होगा। तो या जैसे दो रूम्स है, एक जगह तो होना ही है, या ए कॉम्प्लीमेंट वाले रूम में होगा या फिर ए में, एक में तो होना ही है। तो अगर एक्स ए में नहीं है तो कहाँ होगा, ए कॉम्प्लीमेंट में होगा, और X belongs to B complement. अब यहाँ पे या तो एक्स ए कॉम्प्लीमेंट में या बी कॉम्प्लीमेंट में है, तो एक्स कहाँ होगा, यूनियन में तो जाएगा, क्योंकि यूनियन में वो चीज़ चली जाती है अगर वो एक सेट में भी हो। तो एक्स कहाँ चला गया, A complement union B complement में। अगर और होता है that is for union, और अगर एंड होता है that is for intersection. ठीक है, एंड का मतलब दोनों में है, और का मतलब या फिर इसमें है या फिर इसमें। अगर एक भी सेट में चला गया तो वो यूनियन में जाएगा ही जाएगा। तो मैंने एक्स लिया था ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट में, पहुंच गया A complement union B complement में, मतलब ये सेट इसका सबसेट है। क्लियर है ये चीज़? सेकंड पार्ट देखो, ये तो फर्स्ट पार्ट था। सेकंड दिखाना है कि A complement union B complement किसका सबसेट है, ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट का। ध्यान से देखना, जिसको इसका सबसेट दिखाना है एक्स वहां से लेंगे। X belongs to A complement union B complement. अगर कोई एलिमेंट यूनियन में जा रहा है, हो सकता है वो दोनों सेट्स में हो, हो सकता है वो एक सेट में हो, क्योंकि यूनियन में वो एलिमेंट भी आ जाता है जो एक सेट में भी हो, है ना, क्योंकि यूनियन में तो सारे एलिमेंट्स लिखते हैं। हो सकता है एक्स ए कॉम्प्लीमेंट में हो और हो सकता है एक्स बी कॉम्प्लीमेंट में हो। यहाँ मैं एंड नहीं लिख सकती क्योंकि मुझे कंफर्मेशन नहीं है कि एक्स दोनों में है कि नहीं। एक्स हो सकता है दोनों में हो, बट यूनियन में हम एंड नहीं और लिखते हैं। क्लियर है ये चीज़? क्योंकि कोई एलिमेंट अगर किसी दो सेट की यूनियन में जा रहा है ना, मुझे नहीं पता वो ए में होने के कारण आ रहा है कि बी में होने के कारण आ रहा है, मुझे नहीं पता। मुझे पता है यूनियन में सारे एलिमेंट्स आते हैं, रिपीट वाले वन टाइम लिखते हैं, बट मुझे नहीं पता एक्स कहाँ से एग्जैक्टली ए से या बी से। तो मैं लिख रही हूँ एक्स ए कॉम्प्लीमेंट में से भी हो सकता है और एक्स बी कॉम्प्लीमेंट में से भी हो सकता है। अगर एक्स ए कॉम्प्लीमेंट में है तो कहाँ नहीं होगा, ए में नहीं होगा। अगर एक्स बी कॉम्प्लीमेंट में है तो कहाँ नहीं होगा, एक्स बी में नहीं होगा। एक्स ए में नहीं है या फिर बी में नहीं है तो इसका मतलब इंटरसेक्शन में तो जा ही नहीं सकता। अगर एलिमेंट या फिर ए में नहीं है बी में नहीं है तो कॉमन एलिमेंट कैसे बनेगा, तो इंटरसेक्शन में नहीं जाएगा। इसका मतलब एक्स अगर इंटरसेक्शन में नहीं जा रहा तो इसके
Complement में जाएगा, क्योंकि वो सेट के रूम में नहीं गया तो उसके कॉम्प्लीमेंट वाले रूम में जाएगा। तो x belongs to A intersection B का कॉम्प्लीमेंट। मैंने इस सेट को इसका सबसेट दिखा दिया, तो बस यही तो प्रूफ करना था। तो पहले इसको इसका सबसेट दिखाया, फिर इसको इसका सबसेट दिखाया, इससे क्या पता लग गया कि ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट किसके इक्वल है, A complement union B complement के। क्लियर है ये चीज़? बहुत इजी है, आपको दो स्टेप्स में दिखाने हैं। एक स्टेप को नंबर वन दे दो, एक स्टेप को नंबर टू दे दो और एंड में लिख दो by one and two these two sets are equal. ये सेट इसके इक्वल, ये सेट इसके इक्वल है और ये सेट इसके इक्वल है। क्लियर है ये चीज़? बहुत इजी है, ध्यान से करना। ये थ्योरम में भी आपको टिपिकल लग रही हो, बट अगर आप इसको ध्यान से करेंगे, एक दो बार रिपीट पे देखना, इसको ध्यान से करना, खुद हाथ से लिख के प्रैक्टिस करना, फिर अच्छे से हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट थ्योरम नहीं है बट इसी की प्रैक्टिस करवाने के लिए कि दो सेट्स को कैसे इक्वल प्रूफ करते हैं मैं आपके लिए लेके आई हूँ। आपके पास ऐसे क्वेश्चंस भी आ सकते हैं कि प्रूफ करो A minus B A complement, sorry B complement minus A complement के इक्वल होता है। ठीक है, ध्यान से समझो इसे कैसे प्रूफ करते हैं। ये भी तो दो सेट है, मतलब लेफ्ट हैंड साइड को किसके इक्वल शो करना है, राइट हैंड साइड के। तो मैं ये शो कर दूंगी left hand side is a subset of right hand side और सेकंड स्टेप में शो कर दूंगी right hand side is a subset of left hand side, तो ये रिजल्ट मेरा प्रूफ हो जाएगा। ठीक है, देखो पहले मुझे प्रूफ करना है ए माइनस बी किस में कंटेन है, B complement minus A complement. इसको सबसेट भी बोलते हैं और कंटेन मतलब दोनों एक कंटेन भी बोल देते हैं कि ये उसमें कंटेन है। ठीक है, अब मुझे इसका सबसेट दिखाना है। छोटे वाले सेट से एलिमेंट लेते हैं, एक्स ए माइनस बी में है, मतलब एक्स ए में तो है लेकिन एक्स बी में नहीं है। ए माइनस बी में जाने का मतलब ये है। अगर एक्स ए में है और एक्स बी में नहीं है तो एक्स कहाँ होगा, बी कॉम्प्लीमेंट में होगा। देखो एक्स ए में है और एक्स कहाँ है, बी कॉम्प्लीमेंट में है। क्लियर है चीज? अगर एक्स देखो ए तो मैंने एज सच लिख दिया कि एक्स ए में है, लेकिन अगर एक्स बी में नहीं है तो कहाँ होगा, एक्स बी कॉम्प्लीमेंट में होगा। अब एक्स ए में है, एक्स बी कॉम्प्लीमेंट में है। ठीक है, अगर एक्स ए में है तो कहाँ नहीं होगा, ए कॉम्प्लीमेंट में। दो ही रूम है घर में, या तो वो ए में हो सकता है एलिमेंट या उसके कॉम्प्लीमेंट में हो सकता है। उसने कहा एक्स ए में है, ठीक है, तो एक्स ए कॉम्प्लीमेंट में नहीं होगा। यहाँ पे एक्स क्या आ गया, बी कॉम्प्लीमेंट में, मतलब एक्स बी कॉम्प्लीमेंट में तो है लेकिन ए कॉम्प्लीमेंट में नहीं है, तो ये बन गया B complement minus A complement. Clear है ये चीज़? मतलब है इजी, प्रॉपर्टीज अच्छे से क्लियर होनी चाहिए। तो मैंने यहाँ से एलिमेंट लिया था, पहुंच यहाँ गया, तो ये सेट इसका सबसेट बन गया। क्लियर है ये चीज़? अब देखो ये फर्स्ट पार्ट प्रूफ किया है, अब मैं क्या प्रूफ करूंगी, सेकंड पार्ट। सेकंड में क्या है, B complement minus A complement को सबसेट दिखाना है ए माइनस बी का। जिसको सबसेट दिखाना है उसमें से एलिमेंट ले लीजिए।
ठीक है, इसका मतलब एक्स बी Complement में तो है लेकिन एक्स ए Complement में नहीं है क्योंकि माइनस ए Complement है। ठीक है, अगर एक्स बी Complement में है मतलब एक्स बी में नहीं होगा, घर में दो ही रूम है, अगर वो बी Complement में है तो वो बी में प्रेजेंट नहीं हो सकता। और अगर एक्स ए Complement में नहीं है मतलब एक्स कहाँ होगा, ए में। एक्स ए में है बी में नहीं है, इसका मतलब एक्स ए में है बी में नहीं है, मतलब ए माइनस बी। क्लियर है चीज? तो B Complement minus A Complement से लिया था, पहुंच वो ए माइनस बी में गया, it means this is a subset of this. तो दोनों पार्ट से from 1 and 2 A minus B is equal to B complement minus A complement. ठीक है, I hope ये क्लियर है आपको, इसको ध्यान से प्रैक्टिस कर लेना तभी आपको अच्छे से क्लियर होगा। नेक्स्ट क्लास में मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट डिस्कस करने वाले हैं questions means applications of set theory. कितना set theory क्यों पढ़ा है हमने, जैसे आपके पास क्वेश्चंस होते हैं ना, इतने परसेंट को टी पसंद है, इतने परसेंट लोगों को कॉफ़ी पसंद है, तो कितने परसेंट लोग होंगे जिनको दोनों पसंद है, है ना। ऐसे क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट है, गवर्नमेंट एग्जाम्स में भी आने लगे हैं अभी क्वेश्चंस, तो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्लास में वो डिस्कस करने वाले हैं। टिल then इससे डरना नहीं, थ्योरम से इसको प्रैक्टिस करना अच्छे से हो जाएगी। टू टू थ्री टाइम्स बस इसको लिख के देख लो, लिटरली बता रही हूँ, पानी जैसे एकदम क्लियर हो जाएगी आपको। ठीक है, Venn Diagrams के बारे में and practical application of sets, ये मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है, इसके क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, तो इसको ध्यान से समझना और अच्छे से करना। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं Venn डायग्राम से। Venn डायग्राम में देखो क्या होता है, Venn Diagrams, वेन नाम ही क्यों है, क्योंकि जॉन वेन ने इन डायग्राम्स को दिया था। इन्होंने क्या कहा था कि हम सेट्स को विजुलाइज कर सकते हैं थ्रू अ क्लोज्ड फिगर। तो इन्होंने कहा कि सेट ए को मैं क्लोज्ड फिगर ऐसे शो कर सकता हूँ और सेट बी को ऐसे शो कर सकता हूँ। मीन्स बेसिकली क्या था, कोई सर्कल बनाने का मेन इससे ज़्यादा नहीं था, बस ये था कि आपको क्लोज्ड फिगर से आप सेट्स को विजुलाइज कर, कर सकते हो। तो ऐसा क्या हुआ, फॉर एग्जाम्पल मुझे इंटरसेक्शन देखनी है, तो ए इंटरसेक्शन बी का मतलब है ये जो सर्कल्स जहाँ पे इनका कॉमन रीजन है, देखो ये सेट ए है, ये सेट बी है, जहाँ पे इनका ये कॉमन रीजन है हम इन्हें कहते हैं ए इंटरसेक्शन बी। कितना अच्छा लग रहा है ना इंटरसेक्शन को ऐसे देखना। अभी तक सिर्फ सोचते थे कि इंटरसेक्शन का मतलब है कॉमन एलिमेंट, बट विजुलाइज करना हमें किन्होंने सिखाया, जॉन वेन ने, इसलिए इन डायग्राम्स का नेम है Venn Diagrams, क्योंकि इन्हें जॉन वेन ने दिया था। क्लियर है चीज़? तो इन्होंने विजुलाइज करा दिया कि क्लोज्ड फिगर से भी हम सेट्स को रिप्रेजेंट करके इन सेट्स को विजुलाइज कर सकते हैं। तो जैसे ए सेट है, बी सेट है, अब इसमें कुछ कॉमन नहीं था तो दोनों सेट्स को मैंने अलग-अलग लिख दिया, लेकिन इन सेट्स में कॉमन है कुछ, जैसे ये this is the A intersection B part, ये जो मैं डार्क कर रही हूँ this is A intersection B. Clear है ये चीज़? सिमिलरली अगर मुझे ए यूनियन बी देखना है, यूनियन में तो सारे एलिमेंट आते हैं, तो ये सारा पोर्शन आएगा that is A union B, ये जितना भी पोर्शन है that is A union B.
क्लियर है ये चीज़? तो Venn डायग्राम से आप ऑपरेशंस जो सेट पे लगाते थे, यूनियन, इंटरसेक्शन, ये सब विजुअलाइज कर सकते हैं। नेक्स्ट देखो, आपके पास एक Complement होता था, Complement के पास तो कहाँ जाना पड़ता था, Universal set के पास। तो जॉन Venn ने आपको Universal set के लिए कहा कि उसे रेक्टेंगल से शो कर लो और जो उसके अंदर Subsets है उनको सर्कल से, जैसे ये देखो ए एंड बी। क्लियर है चीज? तो ये आपके पास ए सेट है, ये आपके पास बी सेट है, this is A intersection B, और ये सारा आपके पास क्या है, यूनियन है, जो कंप्लीट ये सर्कल्स के अंदर पोर्शन है, दैट इज यूनियन। क्लियर है ये चीज? तो उन्होंने इनको विजुअलाइज करना सिखा दिया, जो कि बहुत ईजी है, आपको ये क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं, आगे क्वेश्चंस में समझ आएगा। ठीक है, इसके लिए आपके पास ये फिगर्स भी हैं। देखो ये इन्होंने क्या कहा, Universal set के लिए इन्होंने रेक्टेंगल दे दिया और सेट ए और सेट बी के लिए ये बात कर ली। तो ये जो कंप्लीट सर्कल है this is for the set A, तो जो ग्रीन पोर्शन से शो कर रखा है दैट इज सेट ए। ठीक है, नेक्स्ट देखो, अब आपको चाहिए ए Complement. ए Complement का मतलब क्या होता है, Universal set से वो सारे एलिमेंट्स ले लो जो ए में ना हो। तो जो ए वाला रीजन था उसको कलर नहीं किया क्योंकि ये तो ए में है, बाकी सारा रीजन जो है वो ए Complement में है। ए के एलिमेंट्स को छोड़ के Universal set में जितने भी एलिमेंट्स होते हैं वो ए Complement में आएंगे। तो यहाँ पे देखो सारा ग्रीन पोर्शन है बट ए नहीं है। तो आप किसी भी सेट के ऑपरेशन को Venn डायग्राम से शो कर सकते हो। जैसे नेक्स्ट देखो ये क्या है, A and B are disjoint set, मतलब इसमें कुछ भी कॉमन नहीं है, इनमें कुछ भी ये इंटरसेक्शन वाला पोर्शन नहीं है, दोनों सेट्स अलग ही लिखे हैं। नेक्स्ट देखो ये वाला, इसमें क्या है, बी पूरा का पूरा ए में ही है, तो ए सेट के अंदर बी आ रहा है क्योंकि बी सबसेट है ए का, बी पूरा का पूरा ए में ही है। क्लियर है ये चीज? नेक्स्ट देखो, both A and B means A intersection B, तो यहाँ पे ये रीजन कौन सा है, इंटरसेक्शन का, और ए यूनियन बी, तो ये पूरा रीजन कौन सा है, ये सारा रीजन जो Universal set में ए और बी के दोनों सर्कल्स है, that will give you the A union B. तो Venn Diagrams क्लियर है, Universal set रेक्टेंगल से एंड सेट्स जो है वो सर्कल से आप रिप्रेजेंट करोगे। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं practical applications of set, most most important. हाँ जी, देखो क्या है, ये फॉर्मूला आपको बहुत हेल्प करने वाला है। अगर आपको ये फॉर्मूला क्लियर है बस आपकी एप्लीकेशंस होगी। देखो क्या कह रहा है, कह रहे हैं एन का मतलब है cardinality, number of elements in A union B. तो ये क्या लिखा है, N of A union B. वो कह रहे हैं यूनियन में कितने एलिमेंट्स होंगे, जितने ए में हैं जितने बी में, उन दोनों को ऐड कर दो और कॉमन वाले एलिमेंट्स के नंबर माइनस कर दो। बिल्कुल सही है। बहुत देखो ध्यान सुनो, यूनियन में क्या करते हैं, जो रिपीटेड एलिमेंट्स हैं उनको एक बार लिखते हैं। तो मैंने नंबर ऑफ एलिमेंट ए लिख लिया, नंबर ऑफ एलिमेंट बी लिख लिया।
जो इसमें रिपीट हो रहे होंगे वो वाले एलिमेंट भी तो आगे होंगे, उनको तो एक ही बार लिखना है, तो मैंने उनका जो दो दो बार आ गए उनका एक नंबर माइनस कर दिया कि वो यूनियन में आए, क्योंकि मुझे यूनियन में रेपिटेशन नहीं चाहिए। क्लियर है ये चीज़? तो N of A union B is equals to N of A plus N of B minus N of A intersection B. ये नोट करके रख लो, ये आपको बहुत हेल्प करने वाला है नेक्स्ट क्वेश्चंस में और वो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो हम ये करते हैं स्टार्ट फटाफट से। अच्छा एक चीज़ और, बुक में क्या किया होता है, अच्छा जो दो सेट्स है जिनमें कुछ कॉमन ही नहीं है उनका ए इंटरसेक्शन बी क्या होगा, जीरो होगा ना, जिसमें कुछ कॉमन ही नहीं है उनमें ए इंटरसेक्शन बी आएगा ही नहीं, तो number of elements in A intersection B is zero. तो ये फॉर्मूला क्या रह जाएगा, N of A union B is equals to N of A plus N of B minus zero. तो N of A union B क्या रह गया, N of A plus N of B. ठीक है, तो आपको ये ध्यान से देखना है। अब बुक में क्या लिखा होता है, इसका अलग ही केस बना देते हैं कि अगर डिसजॉइंट सेट्स हैं तो N of A union B को N of A plus N of B ही लिखते हैं, अलग से केस करने की जरूरत नहीं है। जहाँ पे कुछ डिसजॉइंट है मतलब कुछ कॉमन ही नहीं है, वो अपने आप ही जीरो हो जाएगा। बस आपको यही एक रूल, एक फॉर्मूला माइंड में रखना है, आपके क्वेश्चन हो जाएंगे। क्लियर है ये चीज़? चलें आगे। चलिए देखो, फर्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। In a group of 70 people, जो टोटल लोग हैं वो 70 है, मीन 70 पीपल है। 37 लाइक कॉफी, 52 लाइक टी। मैं कह रही हूँ कि जो ए है वो कितने हैं, 37। मैं ए किसको मान रही हूँ, जो कॉफी वाले हैं, ठीक है। और नंबर ऑफ एलिमेंट जिनको टी पसंद है दैट इज 52, मीन्स 70 में से 37 को, अ, क्या पसंद है, कॉफी, एंड 52 को टी। आप तो कह रहे होंगे 37 प्लस 52 तो 70 नहीं बन रहा। अरे कुछ ऐसे लोग भी तो है इसमें जिनमें कॉफ़ी और टी दोनों पसंद है, है ना, या कुछ ऐसे लोग भी हो सकते हैं जो कॉफ़ी नहीं सिर्फ टी पसंद है, तो इनका सम 70 आई ज़रूरी नहीं है। यहाँ पे ऐसे भी लोग होते हैं जिन्हें कॉफ़ी टी दोनों पसंद हो सकता है, तो आप ये नहीं कह सकते कि इसका सम 70 बनना चाहिए कि आधों को कॉफ़ी आधों को टी, नहीं, ऐसे भी कुछ लोग हैं जिन्हें कॉफ़ी टी दोनों पसंद है। And each person likes at least one of the two drinks. तो 70 के 70 पीपल में कोई ऐसा नहीं है कि जिसको चाय कॉफ़ी में से एक भी चीज़ पसंद ना हो, हर किसी को एक तो चीज़ पसंद है, चाहे वो चाय हो चाहे कॉफ़ी हो। It means N of A union B 70 means tea और कॉफ़ी वाले लोग टोटल 70 है, चाहे कॉफ़ी पसंद हो चाहे टी पसंद हो। तो ए यूनियन बी मैंने कितना ले लिया, 70 ले लिया, ठीक है। तो टोटल पर्सन 70 है, कॉफ़ी 37 लोगों को पसंद है, टी 52 लोगों को पसंद है। हमें ये बताना है how many like both coffee and tea, ऐसे कितने लोग हैं जिनको कॉफ़ी टी दोनों पसंद है, मतलब कॉमन एलिमेंट्स चाहिए, मतलब N of A intersection B चाहिए, दोनों सेट में जाना चाहते हैं वो, कॉफ़ी भी उनको पसंद है, टी भी पसंद है, मींस कॉमन एलिमेंट्स जिन्हें टी भी पसंद है और कॉफ़ी भी, मतलब मुझे क्या चाहिए, N A intersection B. Clear है ये चीज़? एक को कॉफ़ी पसंद है that is N of A, एक को टी पसंद है एन ऑफ बी। टोटल लोग कितने हैं जिनको कॉफ़ी टी पसंद है, कुछ ना कुछ तो पसंद है, that will be A union B. और हमें निकालना है कि ऐसे कौन से लोग हैं जिन्हें दोनों पसंद है, that will be A intersection B, मतलब कॉमन एलिमेंट है उनका कि उन्हें कॉफ़ी भी पसंद है और टी भी पसंद है। क्लियर है चीज़? कॉमन का मतलब दोनों सेट में है, वो कॉफ़ी वाले सेट में भी चले जाते हैं लोग और वो टी वाले सेट में भी चले जाते हैं, वो निकालना है। अभी फॉर्मूला क्या किया था, N of A union B is equals to N of A plus N of B minus N of A intersection B. Clear है चीज़? N of A union B कितना है, 70, एन ऑफ ए कितना है 37, एन ऑफ बी 52 और N of A intersection B हमें निकालना है। चलिए आगे, अब कुछ भी नहीं करना, सिंपल ऐड एंड सब्ट्रैक्ट है। 70 minus 37 minus 52 minus N of A intersection B, that will be 70 minus 89 equal to minus N A intersection B. बिल्कुल सिंपल है। अब देखो 70 minus 89 that will be 19, तो लिख देते हैं सेवन, एक minute, 70 minus 89 is equals to minus N A intersection B बना था, तो ये यहाँ पे minus 19 that will be minus A intersection B, N से N cancel, 19 is equals to A intersection B. Means ऐसे लोग जिन्हें कॉफी एंड टी दोनों पसंद है 70 में से वो है 19। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इनको ध्यान से समझो, ठीक है ये चीज़। तो N of A intersection B is 19, उस फॉर्मूला से आप बहुत सारे क्वेश्चंस इजीली कर सकते हो एप्लीकेशंस के इसके। चलें आगे, चलिए नेक्स्ट देखो। हाँ जी, next is in a group of 65 people, total कितने हैं? 65, means A union B is equals to 65। 40 like cricket, 10 like both cricket and tennis. इसमें से 40 लोगों को क्रिकेट पसंद है एंड 10 ऐसे हैं जिनको क्रिकेट भी पसंद है और टेनिस भी। अब मैं ए क्रिकेट ले लेती हूँ, ए क्या ले लेती हूँ, क्रिकेट ले लेती हूँ, तो मीन्स एन ऑफ ए जो है मेरे पास 40 है और 10 है जिन्हें क्रिकेट और टेनिस बहुत पसंद है, मतलब दोनों पसंद है, वो क्रिकेट वाले सेट में भी रहते हैं, वो टेनिस वाले सेट में भी रहते हैं, मतलब वो कॉमन एलिमेंट है, तो इंटरसेक्शन कितनी है, 10 है। क्लियर है ना चीज? अगर क्रिकेट भी पसंद है, टेनिस भी पसंद है, मतलब वो इंटरसेक्शन में चले गए। फर्स्ट पार्ट देखो, हाउ मेनी लाइक टेनिस, ऐसे कितने लोग हैं जिनको टेनिस पसंद है, मीन्स मुझे एन ऑफ बी निकालना है कि ऐसे कितने लोग जिन्हें टेनिस पसंद होगा। चलिए देखते हैं, N of A union B क्या होता है, N of A plus N of B minus N of A intersection B. Clear है चीज? अब N of A union B 65 दे रखा है, N of A 40, N of B कितना है पता नहीं, वही तो फाइंड आउट करना है, और इंटरसेक्शन 10 दे रखा है। 65 is equals to 30 plus N of B. So 65 minus 30 is equals to N of B and 65 minus 30 will be 35 is equals to N B. ऐसे लोग जिनको टेनिस पसंद है, that is number में वो कितने हैं 35, मीन्स 65 में से टोटल आपके पास 35 लोग ऐसे हैं जिन्हें टेनिस पसंद है। क्लियर है चीज? How many like tennis only and not cricket. अब ये टेनिस वालों में वो भी तो लोग हैं जिन्हें टेनिस भी पसंद है और क्रिकेट भी पसंद है, मतलब एक गेम को नहीं वो पसंद करते, दोनों गेम्स उनको पसंद है, एक गेम के लिए नहीं है वो। उनको माइनस करके सिर्फ वो बताओ जिन्हें सिर्फ और सिर्फ टेनिस पसंद है, सिर्फ और सिर्फ टेनिस पसंद है। देख लेते हैं टोटल लोग कितने, आप ध्यान से समझना। अगर आपको ये निकालना है जिन्हें सिर्फ टेनिस पसंद है, मतलब ऐसे बील के लोग, मतलब ऐसे टेनिस वाले लोग जिन्हें क्रिकेट ना पसंद हो, that is B minus A. ऐसे टेनिस वाले लोग जिन्हें क्रिकेट ना पसंद हो, टेनिस माइनस क्रिकेट कैसे निकलेगा? जो आपके पास टोटल टेनिस वाले हैं उनमें से ए इंटरसेक्शन बी माइनस कर दो, मतलब टेनिस वालों में से आप कॉमन वाले माइनस कर दो जिन्हें टेनिस और क्रिकेट पसंद है, आपके पास वही लोग बचेंगे जिन्हें टेनिस पसंद है। तो एन ऑफ बी कितना है 35, इंटरसेक्शन कितना है 10, तो 25 ऐसे लोग हैं जिन्हें सिर्फ टेनिस पसंद है। और ऐसे लोग टेनिस पसंद तो 35 थे, लेकिन ऐसे लोग टेनिस जिनको पसंद था उनमें से वो लोग माइनस कर दिए जिन्हें क्रिकेट पसंद था, तो सिर्फ टेनिस ओनली वाले लोग आ गए, दैट इज नंबर इन क्या है वो 25। क्लियर है चीज? तो बहुत इजी है, लेकिन स्टेटमेंट को समझना, उसको फिर अप्लाई करना सेट्स के थ्रू, वो इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, most important, for a certain test a candidate could offer English और हिंदी और बोथ द सब्जेक्ट। एक पेपर होना है, वो स्टूडेंट इंग्लिश का पेपर भी दे सकता है, हिंदी का पेपर भी दे सकता है और हिंदी इंग्लिश दोनों का दे सकता है, ठीक है, उसकी विश है। Total number of student was 500, means total number of students का मतलब ए यूनियन बी कितना था 500, जहां पे मैं ए अब इंग्लिश लेने वाली हूँ और बी हिंदी, ठीक है। आगे देखो, of whom 35 appeared in English, means N of A कितना है सॉरी 350 है, 35 नहीं है 350 है, ठीक है। उसमें से 350 इंग्लिश में अपीयर्ड हुए, तो मैंने लिख दिया N of A 350। 19 both subjects, दोनों सब्जेक्ट्स में है, मतलब वो इंटरसेक्शन में जाएंगे, दैट इज 90। क्लियर है ये चीज? आगे देखो, use set operations to show, set use करके बताओ how many appeared in Hindi, ऐसे कितने बच्चे हैं जो अपीयर्ड हुए हिंदी में, मींस मुझे एन ऑफ बी निकालना है अगर बी हिंदी है, ठीक है। तो simple formula N of A union B is equals to N of A plus N of B
minus N of A intersection B. अब देखो एन ऑफ ए क्या है आपके पास, that is 350, N of B तो निकालना ही है, N of A intersection B is क्या है आपके पास 90 और यूनियन आपके पास 500 है। बिल्कुल सिंपल सॉल्व करना है, देखते हैं कैसे। 500 is equals to N of A था, कितना था आपके पास 350 था, ये लिख लेते हैं, प्लस एन ऑफ बी और इंटरसेक्शन में 90 था, कर देते हैं इधर 500 minus 350 plus 90 is equals to N of B, that is 500 minus आ जाएगा आपके पास 260 is equals to N B and that is 240 is equals to N B. मतलब ऐसे लोग जिन्हें हिंदी का पेपर देना है दैट इज 240। क्लियर है ये चीज़? तो आपको बताना था ऐसे लोग जो हिंदी के पेपर में अपीयर होंगे वो आपके पास आ चुके हैं, 240 मेंबर्स हैं जिन्होंने हिंदी का पेपर देना है। ठीक है ये बात। नेक्स्ट देखो, हाँ जी सेकंड पार्ट क्या है, how many appeared in English only, मतलब इंग्लिश वाले चाहिए हिंदी वाले नहीं। मतलब जो आपके पास ऐसे देखो कुछ बच्चे हैं जो इंग्लिश में दे रहे हैं, कुछ बच्चे हिंदी का दे रहे हैं, कुछ ऐसे भी तो बच्चे हैं जो हिंदी इंग्लिश दोनों का दे रहे हैं। तो वो कह रहे हैं सिर्फ इंग्लिश वाले बताओ, मतलब जो टोटल इंग्लिश वाले हैं उसमें से हमें हिंदी वाले निकाल देने हैं। मतलब टोटल कितने थे इंग्लिश वाले, एन ऑफ ए में से इंटरसेक्शन वाले निकाल दो जो हिंदी इंग्लिश दोनों का दे रहे हैं, जो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश का दे रहे हैं उनका हमें नंबर पता लग जाएगा। क्लियर है ये चीज़? ध्यान से समझो बच्चे, बिल्कुल ध्यान से। N of A minus B मतलब इंग्लिश वालों जो इंग्लिश का पेपर दे रहे हैं उसमें से सिर्फ वो चाहिए जो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश का दे, दोनों ना दे रहे हो। तो मैंने इंग्लिश में से इंग्लिश हिंदी वाले दोनों माइनस कर दिए जो दोनों का पेपर दे रहे हैं, तो सिर्फ इंग्लिश वाले बाहर आ जाएंगे। N of A minus B that is N of A कितना है 350, इंटरसेक्शन कितना था 90 एंड that will be 260। तो ऐसे स्टूडेंट जो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश का दे रहे हैं वो 260 स्टूडेंट्स हैं, क्योंकि मैंने उस सेट में से वो वाले एलिमेंट्स निकाल दिए जो कॉमन थे, जो हिंदी इंग्लिश दोनों का दे रहे थे, तो सिर्फ इंग्लिश ओनली वाले आ गए। क्लियर है चीज? नेक्स्ट देखो, how many appeared in Hindi only. Hindi only का मतलब जो हिंदी वाले हैं बी, उसमें से इंग्लिश वाले माइनस करने हैं, N of B minus A. Clear है चीज? तो मतलब जो टोटल है आपके पास हिंदी वाले उसमें से माइनस कर दो वो एलिमेंट्स, वो कॉमन एलिमेंट्स जो हिंदी इंग्लिश का दे रहे हैं, तो सिर्फ और सिर्फ हिंदी वाले देने आ जाएंगे। क्लियर है ये चीज? तो एन ऑफ बी कितना है आपके पास 240 आया था और इंटरसेक्शन में कितने हैं 90 एंड that will be आपके पास 150, तो हिंदी ओनली वाले 150 है। क्लियर है ये चीज? एक बात और ध्यान से सुनो, मैं आपके पास बार बार लिख रही हूँ this N A minus B is equals to N of A minus N of A intersection B, ये लिख रही हूँ ना, ये बना कैसे देख, इस फॉर्मूला को आप Venn डायग्राम से भी देख सकते हो। देखो ये मैंने Universal set बनाया, ये मेरे पास दो सेट्स हैं, एक सेट ये है और एक सेट ये है, ठीक है। ये मेरे पास ए है और ये बी है। वो कह रहे हैं ए एलिमेंट मतलब सिर्फ ए होना चाहिए, बी नहीं होना चाहिए। मतलब मुझे क्या चाहिए, सिर्फ ये वाला पोर्शन चाहिए, है ना, जो मैं डार्क कर रही हूँ, सिर्फ ये वाला पोर्शन चाहिए। कैसे निकलेगा, ये तब निकलेगा जब मैं इस पूरे सेट में से जो ये कॉमन वाला सेट है वो माइनस कर दूँ तो मेरे को ये सेट मिलेगा। क्लियर है ना चीज़? दोबारा देखो ध्यान से, ये मैंने बनाया आपके पास पूरा, ठीक है। वो कह रहा है ये मेरे पास ए और बी सेट है, ये इंटरसेक्शन है, वो कह रहा है सिर्फ ए चाहिए, ए ओनली, उसमें बी का कोई एलिमेंट नहीं होना चाहिए। मतलब मैं क्या करूंगी, ए ऐसा जिसमें बी का कोई एलिमेंट नहीं होना चाहिए, मतलब एन ऑफ ए में से, ये एन ऑफ ए क्या है, ये पूरा है, एन ऑफ ए में से ये इंटरसेक्शन वाले एलिमेंट्स अगर निकाल दिए जाए तो मेरे पास सिर्फ और सिर्फ ए ओनली वाले एलिमेंट्स आ जाएंगे। इसलिए मैं N of A minus B में N of A minus N of A intersection B लिख। क्लियर है ये चीज़? I hope ये क्लियर है। अभी इसके क्वेश्चंस और भी हैं एप्लीकेशंस के, वो आपको नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे और नेक्स्ट क्लास में set theory कंप्लीट हो जाएगी।
Set theory चैप्टर आज कंप्लीट हो जाएगा फाइनली। और इसमें आज हमने करनी है practical applications of sets, वो हमने कल स्टार्ट कर दिया था, बट उसका एक हमारे पास फॉर्मूला रहता है, वो आज हम अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। फॉर्मूला इंट्रोड्यूस करने से पहले हम पढ़ेंगे इन क्वेश्चन की स्टेटमेंट, इस क्वेश्चन की पर्टिकुलर आज हमने करने हैं टू एंड टोटल थ्री क्वेश्चंस करने हैं, जल्दी से करते हैं फटाफट से, ठीक है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, फॉर्मूला भी करते हैं। देखो आउट ऑफ 880 स्टूडेंट्स, टोटल कितने हैं, 880 स्टूडेंट्स, 224 प्ले क्रिकेट, ऐसे 224 बच्चे हैं जो क्रिकेट खेलते हैं, 240 प्ले हॉकी एंड 336 प्ले बास्केटबॉल। चलो ठीक है, मैंने बता दिया इतने क्रिकेट खेलते हैं, इतने हॉकी और इन-, इतने बास्केटबॉल। अगर मैं इसको सेट की फॉर्म में लिखूंगी तो मुझे कितने सेट्स चाहिए, 3, क्योंकि क्रिकेट वाला ए सेट, हॉकी के लिए बी सेट एंड बास्केटबॉल के लिए सी सेट। तो लेकिन कल तो जो मैंने फॉर्मूला किया था वो दो सेट्स के लिए किया था कि N of A union B is N of A plus N of B minus N of A intersection B, है ना। कल बात तो दो सेट्स की हुई थी, लेकिन आज तो हमें थ्री सेट्स की बात करनी है। तो अगर थ्री सेट्स की बात करनी है तो फॉर्मूला भी हमें थ्री सेट्स वाला चाहिए। करें फटाफट से, आज ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा set theory. अच्छे से इसकी 11 पार्ट्स रिवाइज कर लेना, बहुत इजी है। कहने को ये 11 पार्ट हैं कि बहुत सारे पार्ट्स हैं, बट मैक्सिमम आप एवरेज लगा के चलो 20 मिनट्स, इतने हैं नहीं ये लेंथी पार्ट्स, फिर भी 20 मिनट्स, 3 टू 4 आवर्स में पूरा चैप्टर आप कंप्लीट कर सकते हो। चाहे दो दिन में एक दिन 2 आवर्स कर लो, अगले दिन 2 आवर्स कर लो, बहुत ईजिली आप ये चैप्टर कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है।
तो फटाफट से रिवाइज करते हैं ये वाला फॉर्मूला। देखो कैसे, N of A union B में क्या किया था, N of A plus N of B minus कर दिया था इंटरसेक्शन वाला, क्योंकि दो ही सेट्स की बात हो रही थी। और अगर अब तीन सेट्स की बात हो रही है तो इसमें क्या करेंगे, जैसे उसमें पहले दोनों को एन एन दिया था ना, मीन्स उनकी कार्डिनलिटी देखी थी, एन का means number of element in set A union B, ये मैंने अच्छे से लास्ट क्लास में एक्सप्लेन कर दिया था। तो N of A union B union C क्या होगा, N of A plus N of B plus N of C, ठीक है, minus N of A intersection B minus N of B intersection C minus N of C intersection A. कैसे याद रखना है, पहले तीनों को एन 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 अलग से दे दो और फिर ए की इंटरसेक्शन बी के साथ, देखो ए बी सी लिखा है ना, फिर बी की इंटरसेक्शन सी के साथ और सी की इंटरसेक्शन ए के साथ यहाँ पे माइनस कर दो और एंड में ऐड करो N of A intersection B intersection C. Clear है ये चीज़? फॉर्मूला अगर आपको ये आता है तो आज के क्वेश्चंस बहुत इजी है आपके लिए। तो करते हैं फिर N of A union B union C क्या है, N of A plus N of B plus N of C minus of this intersection and end में इन तीनों सेट की इंटरसेक्शन की कार्डिनलिटी को ऐड कर देंगे, ठीक है। तो करते हैं स्टार्ट। देखो यहाँ पे भी दिए हुए हैं कि 224 क्रिकेट खेलते हैं, मैं क्रिकेट जिनका है वो सेट ए ले रही हूँ, जो हॉकी खेलते हैं उनका सेट बी ले रही हूँ और जो बास्केटबॉल खेलते हैं उनका सेट सी ले रही हूँ। तो कह रहे हैं 224 play cricket means N of A क्या आएगा 224। बी हॉकी कितने खेलते हैं 240, तो एन ऑफ बी कितना आएगा 240। 336 play basketball means N of C कितना आएगा 336। हाँ जी क्लियर है। नेक्स्ट देखो 64 play both basketball and hockey, मतलब बास्केटबॉल वाले सेट में भी है और हॉकी वाले सेट में भी है। तो ये आपके पास आया है N of B intersection C क्या है 64, क्योंकि बास्केटबॉल सी सेट है और हॉकी जो है वो बी सेट है। बी इंटरसेक्शन सी लिखो या सी इंटरसेक्शन बी, दोनों एक ही बात है, ठीक है। नेक्स्ट देखो 80 play cricket and basketball, cricket भी खेलता है और बास्केटबॉल भी, मींस ए एंड सी, तो N of A intersection C कितना आ गया मेरे पास 80 आ गया। नेक्स्ट देखो 40 play hockey and cricket, hockey और क्रिकेट का मतलब ए इंटरसेक्शन बी, तो N of A intersection B मेरे पास कितना आ गया 40 आ गया। मीन्स आप अपनी स्टेटमेंट को सेट्स की फॉर्म में निकाल लो, जैसे मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था, वहां पे दो सेट्स की बात हो रही थी, यहाँ पे थ्री सेट्स की बात हो रही है। वहां पे दो सेट्स का फॉर्मूला था, यहाँ पे थ्री सेट्स का फॉर्मूला है। क्लियर है ये चीज? आगे देखो 24 प्ले ऑल द गेम्स, 24 ऐसे हैं जिसे ए सेट में भी जाना है, बी सेट में भी जाना है और सी सेट में भी, क्योंकि उसको तीनों गेम्स खेलनी है। तो this will be N of A intersection B intersection C is कितना था यहाँ पे हमारे पास था 24।
क्लियर है ये चीज़? तो जो जो इन्फॉर्मेशन मेरे को दे रखी थी मैंने यहाँ नोट कर ली। How many do not play any game, ऐसे कितने बच्चे हैं जो कोई भी गेम नहीं खेल रहे, ठीक है। अब नहीं खेल रहे मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे ये पता है कि मैं अगर N of A union B union C निकालूं, मेरे पास वो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आ जाएंगे जो कोई ना कोई गेम खेल रहे हैं। फिर मैं टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स से अगर उन बच्चों के नंबर ऑफ स्टूडेंट्स वो माइनस कर दूं जो कोई ना कोई गेम खेल रहे हैं, तो वो बच्चों के नंबर नहीं आ जाएंगे जो कोई गेम नहीं खेल रहा। क्लियर है ये चीज़? उन्होंने कहा ऐसे बच्चों के मतलब उन नंबर ऑफ स्टूडेंट्स निकालो जो कोई गेम नहीं खेल रहे, do not play any game. मैं वो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स निकाल दूंगी जो कोई ना कोई गेम ज़रूर खेल रहे हैं। फिर टोटल स्टूडेंट्स में से मैं उन स्टूडेंट नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को माइनस कर दूंगी जो कोई गेम खेल रहे हैं, मेरे पास वो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आ जाएंगे जो कोई भी गेम नहीं खेल रहे। क्लियर है ये चीज़? तो मैं सबसे पहले निकालने वाली हूँ N of A union B union C जो कोई ना कोई गेम बच्चे जरूर खेल रहे हैं। तो आपके पास क्या है इसका formula, N of A plus N of B plus N of C. इसको नोट करके अच्छे से लर्न कर लो। N of A intersection B अगर समझ लिया तो फिर रट्टा लगाने की जरूरत नहीं है। Minus N of C intersection A, इसका प्रूफ आपके एग्जाम में नहीं आता, ये एज सच करना है। Plus N of A intersection B intersection C. Clear है ये चीज? अब एन ऑफ ए करूंगी, that will be N of A कितना था आपके पास, देखो पुट करते हैं 224, एन ऑफ बी है 240 और प्लस एन ऑफ सी आपके पास है 336, ठीक है। Minus N of A intersection B, that is आपके पास है ए इंटरसेक्शन बी 40, ठीक है, 40 कर देते हैं। Minus N of B intersection C वो कितना है 64 कर देते हैं, और minus N of C intersection A वो आपके पास कितना है that is 80, वो मैं 80 कर देती हूँ। Plus N of A intersection B intersection C है वो है आपके पास 24, मैं नोट कर दिया। जस्ट फॉर्मूला में सारी वैल्यूज डाली है मैंने और कुछ भी नहीं किया। सिंपली आप इसको सॉल्व करोगे, you will get answer 640। आप कैलकुलेट कर सकते हो, आपको कैलकुलेटर अलाउड है एग्जाम में, मैंने भी जस्ट कैलकुलेट करके देखा है 640 ही इसका आंसर। क्लियर है ये चीज़? तो आपको इन दोनों को तीनों को ऐड करोगे, ये माइनस माइनस प्लस होगा, मीन्स प्रॉपर जैसे आपको कैलकुलेटर से करना है जैसे आप कर सकते हो, कॉलेजेस में अलाउड होते हैं कैलकुलेटर एग्जाम में, तो आप कर सकते हो। ये N of A union B union C will come, क्या आएगा ये will be 640, ठीक है। पर ये तो वो बच्चे हो ना जो कोई ना कोई गेम जरूर खेल रहे हैं, है ना, कोई ना कोई गेम जरूर खेल रहे हैं, बट उसने पूछा क्या है कि वो कोई भी गेम नहीं खेलते, तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट 880 है, मैं उसमें से माइनस कर रही हूँ 640 कि जो बच्चे कोई ना कोई गेम खेल रहे हैं, टोटल में से वो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स माइनस कर रही हूँ जो कोई ना कोई गेम खेल रहे हैं, तो ये आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, that will be 0 and that will be 4 and this is 2, तो 240 आपका आंसर आ जाएगा। मीन्स 240 स्टूडेंट्स 880 में से ऐसे हैं जो कोई गेम नहीं खेल रहे।
क्लियर है ये चीज़? बस सिंपल से सेट फॉर्मेशन में लाओ, सेट के बाद उसे फॉर्मूला में डालो, फॉर्मूला के बाद कैलकुलेट कर सकते हो कैलकुलेटर से आप, दैट विल बी 640, बहुत ईजिली कर सकते हो आप ये चीज़, ठीक है। फिर आपके पास जितने टोटल स्टूडेंट हैं उसमें से वो नंबर माइनस कर दो जो को-, सारी गेम्स खेल रहे हैं, आपके पास वो नंबर आ जाएंगे जो कोई भी गेम नहीं खेल रहा। क्लियर है ये चीज़? आई होप आपको ये क्वेश्चन क्लियर है। ये बहुत ईजी है, बहुत ईजिली आप कर सकते हो। चलें आगे, चलिए नेक्स्ट देखो। In a group of athletic teams in college, कहता है कोई ग्रुप है उसमें 21 किस में है, बास्केटबॉल में, 26 किसके, किस में है, हॉकी में, एंड 29 किस में, फुटबॉल में। बास्केटबॉल का सेट ए, हॉकी का सेट बी एंड फुटबॉल का सेट सी। एन ऑफ ए कितना है, 21, एन ऑफ बी कितना है, 26 एंड एन ऑफ सी कितना है, 29। क्लियर है ये चीज़? If 14 play hockey and basketball, 14 ऐसे हैं जो हॉकी भी खेलते हैं और बास्केटबॉल, हॉकी में कितना है हमारे पास, देखो सेट बी और बास्केटबॉल में ए। आप ए इंटरसेक्शन बी लिखो या बी इंटरसेक्शन ए, ए की बात होती है। मैं सीरियल ऑर्डर में लिखने की, मतलब लिखने के लिए मैं ए इंटरसेक्शन बी लिख रही हूँ, ठीक है। कितने हैं ये, 14 है। फिर देखो 12 play football and basketball, football वाले कौन से हैं, सी और ए है basketball, means N of A intersection C मेरे पास कितना आया यहाँ पे, 12 आ गया। क्लियर है ये चीज? मतलब क्वेश्चन से अपने सेट्स की फॉर्मेशन निकाल लो। फिर आगे देखो 15 ऐसे हैं जो हॉकी एंड फुटबॉल दोनों खेल रहे हैं। हॉकी के लिए कौन सा सेट है, हॉकी के लिए है बी एंड फुटबॉल के लिए कौन सा है मेरे पास, सी। तो N of B intersection C मेरा कितना आ गया, 15 आ गया। क्लियर है ये चीज? अब 8 play all the 3 games, 8 ऐसे हैं जो सारी गेम्स खेल रहे हैं, मतलब A intersection B intersection C कितना आया, 8। हाँ जी, ये तो हमें क्वेश्चन में जो दिया था हमने उसको सेट्स में रिप्रेजेंट कर दिया कि इतने एलिमेंट्स हैं एक सेट में। अब निकालना क्या है, how many players are there in all, कि टोटल हमारे पास प्लेयर कितने हैं, मतलब मुझे N of A union B union C निकालना है कि A set B set C set सारे कितने प्लेयर्स हैं टोटल, ये निकालना है। उसका फॉर्मूला क्या होता है, N of A plus N of B plus N of C, ठीक है ना। उसके बाद क्या आएगा, minus N of A intersection B minus N of B intersection C minus N of C intersection A and last में plus N of A intersection B intersection C. यहाँ पे इसकी वैल्यूज डालो जो हमने यहाँ पे क्वेश्चन से निकाली हैं और एट दी एंड आप इसको पुट करके ये आंसर निकालोगे, दैट विल बी 43। ये कैलकुलेशंस मैं नहीं करूंगी, ये सिंपल प्लस माइनस है, इसलिए लास्ट क्वेश्चन में भी आपके लिए रखा है मैंने, ठीक है। सिंपल सेट्स से मैं मतलब, अ, स्टेटमेंट से आपको सेट्स में कन्वर्ट करना दिखा रही हूँ, फिर उसमें फॉर्मूला लगाना सिखा रही हूँ और ये कैलकुलेशन प्लस माइनस ये आपका होमवर्क है, आपको करनी है। आंसर 43 आएगा, ठीक है। मतलब ऐसे लोग जो कोई ना कोई गेम जरूर खेल रहे हैं, दैट इज 40, कितने थे, 43 थे, हाँ जी बिल्कुल 43 है।
क्लियर है ये चीज? क्वेश्चन से पहले सेट्स फॉर्म में जाओ। फिर how many play football only, अगर आपके पास फुटबॉल ओनली मतलब आपके पास थ्री सेट्स वालों में अगर ओनली वाला क्वेश्चन आए तो हम उसे Venn डायग्राम के थ्रू करेंगे। जहां पे आपको थ्री सेट्स दे रखे हो और पूछा हो football only, cricket only, basketball only, वहां हम Venn डायग्राम से चलेंगे। इसको ध्यान से समझना, बहुत इंटरेस्टिंग है अगर एक बारी में समझ आ गया। ठीक है, हमारे पास कितने सेट्स हैं? थ्री, तो हम थ्री सेट्स बना लेते हैं, एक दो और ये हमारे पास थर्ड आ गया। ये सेट ए है, ये सेट बी है, ये सेट सी है। Venn डायग्राम इसी क्वेश्चन के लिए समझाए गए थे, इसको ध्यान से समझना। अगर आपके पास कोई भी थ्री सेट्स वालों में ओनली का क्वेश्चन आ गया जिसमें ओनली लिखा है तो आप Venn डायग्राम के थ्रू ही उसमें जाओगे। ठीक है, अब ध्यान से समझना। अच्छा, वहां पे ओनली आता था ना, मैं ये फॉर्मूला लगा लेती, जैसे N of A minus B है तो मैं क्या करती थी, एन ऑफ ए में से N of A intersection B minus करती थी, है ना। ये हम टू वाले में करते थे। थ्री वाले में हम किसके थ्रू आंसर निकालेंगे ओनली वाले क्वेश्चन का, Venn डायग्राम के थ्रू। ठीक है, देखो ध्यान से कैसे। अब आपके पास ये सबसे पहले आपने सबसे पहले ध्यान से समझ लो, सबसे पहले ये देखना है तीनों की इंटरसेक्शन क्या है। तीनों की इंटरसेक्शन आपके पास एट थी, eight play all the three games, तो सेंटर में आप एट लिख दोगे जहां पे ये तीनों सेट्स इकट्ठे आ रहे हैं। क्लियर है ना ये चीज? देखो यहाँ पे तीनों सर्कल आ रहे हैं, ये वाला सर्कल भी आ रहा है, ये वाला सर्कल भी आ रहा है, ये वाला सर्कल भी, मींस बिल्कुल सेंटर वाला पॉइंट जहां पे तीनों के तीनों सर्कल इंटरसेक्ट कर रहे हैं, वहां पे आप एट लिख दोगे। क्लियर है ये चीज? तो मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया, एट। पहले यहीं से स्टार्ट करना है सर्कल बनाना। फिर आप देखो N of A intersection C कितना है, ए ये था हमारे पास, बी हमारे पास ये था एंड सी ये था। ए इंटरसेक्शन सी का मतलब बास्केटबॉल और फुटबॉल जो इकट्ठे खेल रहे हैं, दैट इज बास्केटबॉल फुटबॉल कितने हैं वो ट्वेल्व है। ठीक है, ए इंटरसेक्शन सी हमारे पास कितनी थी, ट्वेल्व थी। अब यहाँ पे ट्वेल्व नहीं आएगा, ये एट ऑलरेडी आ चुका है। देखो ए इंटरसेक्शन सी ये वाला पोर्शन है, है ना, देखो ए इंटरसेक्शन सी ये वाला पोर्शन है, एट ऑलरेडी आ चुका है, टोटल चाहिए ट्वेल्व, बचे हुए फोर लिखेंगे हम यहाँ पे। क्लियर हो रही है मेरी बात? बचे हुए फोर लिखेंगे हम यहाँ पे। Venn diagram most most important है। ठीक है, आगे देखो, अब N of A intersection C निकाल लिया, अब N of A intersection B निकालेंगे। देखो ये रहा ए इंटरसेक्शन बी, जहां पे ए और बी आ रहे हैं। अब ए और बी क्या है, ए और बी का मतलब बास्केटबॉल और हॉकी की बात होनी है, और बास्केटबॉल और हॉकी में है फोर्टीन, क्योंकि N of A intersection B कितना दे रखा है हमें, फोर्टीन दे रखा है। ठीक है, अब एट तो यहाँ पे आ गया, फोर्टीन नहीं, एट ऑलरेडी लिख चुके हैं, तो कितने हो गए यहाँ पे, सिक्स होंगे यहाँ पे, है ना, एट प्लस सिक्स फोर्टीन। तो जितने बचे हुए हैं वो हम ए इंटरसेक्शन सी में यहाँ पे लिख देंगे। इसलिए कहा था मैंने सबसे पहले तीनों सेट की इंटरसेक्शन सेंटर में लिखनी है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। गवर्नमेंट के जो आप एग्जाम्स देते हो वहां पे भी क्वेश्चन आता है, ये इंपॉर्टेंट टाइप है।
ठीक है। नेक्स्ट देखो, ये तो हो गया क्लियर। अब ये तो हो गया हमारे पास ये, अब बचा बी इंटरसेक्शन सी, ये रहा बी इंटरसेक्शन सी, जहां पे बी और सी सर्कल के पार्ट्स मैच कर रहे हैं। बी और सी क्या है, बी और सी का मतलब है हॉकी एंड फुटबॉल। हॉकी का है हमारे पास, ये रहा hockey and football, that is 15। N of B intersection C कितना है, 15 है। ये आपके पास ऑलरेडी 8 आ चुका है, तो बचा क्या, 7, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, 7 आ जाएगा। क्लियर है ये चीज। तो आपने पहले सबसे सेंटर वाली इंटरसेक्शन, फिर दो दो सेट्स की इंटरसेक्शन। अब ध्यान से देखना, ये पूरा सेट क्या है, ए है, ये पूरा सेट क्या है, ए। अब ए सेट में ध्यान से देखो, ए सेट में कितने एलिमेंट्स थे, ए सेट में है 21। ये देखो 21 होने चाहिए, 6 और 8 14, 14 और 4 18, 18 ऑलरेडी आ चुके हैं, बचे कितने, 3। तो सिर्फ यहाँ पे 3 आएगा क्योंकि इनका सम 21 ही बन रहा है और ए में 21 एलिमेंट्स हैं। इन सबको ऐड करना है, जितना नंबर बचा वो यहाँ लिखना है। इसको ध्यान से समझना, नहीं समझ आ रहा है इस पोर्शन को रिपीट करके देखना, ये इंपॉर्टेंट है, आराम से समझ आएगा, एक दो बार में आ जाएगा बिल्कुल, ठीक है, है इंटरेस्टिंग। नेक्स्ट देखो बी में क्या है, बी में नंबर ऑफ एलिमेंट्स है 26, तो यहाँ पे देखो 6, ये देखो ये बी पूरा है, बी को पूरे को देखो, इसमें 3 नंबर ऑलरेडी आ रहे हैं, 6 7 8 है ना, 6 और 7 इज 13, 13 और 8 इज 21। अब है कितने बी सेट में, 26, 21 ऑलरेडी प्रेजेंट है, तो कितने आएंगे, 5। क्लियर है ना ये चीज, ऐसे ध्यान से देखना। अब सी देखो, ये रहा सी पूरा है ना सी, इसमें कौन से कौन से नंबर है, 8 4 12, ठीक है, 12 और 7 कितना हो गया आपके पास, 19। सी में है कितने, 29 है ना, 19 ऑलरेडी आ चुके, बचे कितने, 10, तो 10 यहां पर आ गए, ठीक है। मतलब A only, B only, C only यहीं से निकल गई। ये जो नंबर 3 है ये ए ओनली है, ये जो नंबर 5 है ये बी ओनली है, और ये नंबर जो 10 है that is C only. Clear है ये चीज। तो अब हमें क्या निकालना था, फुटबॉल ओनली। फुटबॉल क्या है, मतलब फुटबॉल का मतलब है सी ओनली। सी ओनली में कितना आया, 10, तो इस सेकेंड पार्ट का आंसर 10 है। मेरी बात क्लियर हुई? ऐसे Venn डायग्राम से आप 3 सेट्स वाले में ओनली वाले को सॉल्व कर सकते हो। मैंने अपनी तरफ से बहुत आराम से समझाया है, फिर भी कोई दिक्कत आ रही है इसको रिपीट करके ज़रूर देखना। ये सिर्फ आपकी BBA BCA में नहीं, अगर आप कोई गवर्नमेंट एग्जाम गवर्नमेंट जॉब के लिए आगे मैथ्स करोगे वहाँ भी आपको काम आएगा, ठीक है। अब लेवल बढ़ गया है मैथ्स का, ठीक है, पहले बहुत बेसिक आता था, अब ऐसा नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये तो हो गया। चलिए लास्ट क्वेश्चन इस चैप्टर का, इस क्लास का, बहुत इजी है। A survey shows that 63% of Indians like cheese. 63% को चीज पसंद है, 76% लाइक एप्पल्स, 26% को एप्पल्स पसंद है। X percent like both cheese and apples, X percent ऐसे हैं जिन्हें चीज भी पसंद है और एप्पल भी। Find the value of X, हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। अब देखो चीज को नेम दे दो ए और एप्पल्स को नेम दे दो बी, ठीक है। N of A is 63, N of B is 76। मैं परसेंट नहीं लिख रही, बता रही हूँ। अब देखो परसेंट है, अगर कोई कहता है 63% है, कभी आपसे किसी ने पूछा कि 63% कितने में से है, है ना? जैसे आप कहते हो मेरे इतने मार्क्स हैं, मतलब ट्वे-, अ, 200 है या 300 है। अभी तक तो आपके सिर्फ 100 मार्क्स के पेपर होते थे, है ना? कॉलेज में आके 40 का भी होगा, 80 का भी होगा, तो आपको पूछते हैं ना कितने में से मार्क्स हैं। लेकिन अगर आप किसी को ये बोलते हो कि हाँ मेरे 85% मार्क्स हैं या 65% मार्क्स हैं, क्या कभी किसी ने पूछा कि कितने में से 65% मार्क्स हैं? नहीं पूछा ना, क्योंकि ऑब्वियस है कि वो 100% में से होगा। मतलब N of A union B मेरे पास कितना होगा, 100। मैंने परसेंटेज को क्या किया, अभी नंबर्स में लिया, अभी मैं परसेंटेज नहीं लिख रही, अभी मैं सिंपल सॉल्व करूंगी, बाद में आंसर को परसेंटेज दे दूंगी, ठीक है। तो N of A 63, N of B 76, A union B 100। समझ आ गया ना कैसे, क्योंकि परसेंटेज है तो टोटल 100 ही होगा आपके पास। आगे देखो X percent Indians like both cheese and apple, मतलब N of A intersection B कितना है, एक्स है, आपको एक्स निकालना है, मतलब basically N of A intersection B निकालना है। यहाँ पे फिर से दो सेट्स की बात हो रही है, तो N of A union B is equals to N of A plus N of B minus N of A intersection B. Clear है ये चीज? तो एन ऑफ ए कितना है 63, N of B 76, intersection X, और ये यहाँ पे आपके पास कितना है 100, ठीक है। तो ये क्या बन गया, 100 is equals to 63 plus 76 minus x, तो ये बनेगा 100 इज इक्वल्स टू 6 और 3 9, 6 और 7 आपके पास बनेगा 13, दैट माइनस एक्स, ठीक है। तो ये बनेगा 100 minus 139 minus x minus 39 equal to minus x. जब माइनस होता है साइन हमेशा बड़े नंबर का आता है, 139 बड़ा नंबर है, इसका माइनस आएगा, ठीक है। माइनस से माइनस कैंसिल, एक्स की वैल्यू क्या आ चुकी है 39, मीन्स 39% लोग ऐसे हैं जिन्हें चीज़ और एप्पल दोनों पसंद है। इजी है ना ये क्वेश्चन? आई होप आपको क्लियर है set theory चैप्टर।